हेलो एवरीवन, लाइव तो मैं आ गया हूँ जी, फटाफट से शेयर कर देता हूँ। बच्चा एक दो मिनट के भी सब्र नहीं कर रहे हो आप लोग। हाँ कोई नहीं, लो लिंक नहीं आया, अब आ गया ना लिंक, कर लो अब, करो एंजॉय। फटाफट से इधर उधर शेयर कर देता हूँ मैं भी, क्योंकि मोबाइल से स्टार्ट होगा। देखो सर फॉर टुडेज क्लास, मतलब बच्चा इतनी देर में क्वेश्चन मार्क क्वेश्चन मार्क भेजना स्टार्ट कर देता है, मुझे तो समझ में नहीं आता। Good evening everyone, good evening. अरे वाह भाई, नोटिफिकेशन भी आ गई। देखो जब हमारे चैनल पे कुछ थोड़ी देर पहले तक ट्रैफिक ना हो, कुछ मतलब ना ऑनेस्टली मैंने आज एक चीज ऑब्जर्व की, आज मैंने फोर ओ क्लॉक जी आई जी एल स्टार्ट किया तो उसकी नोटिफिकेशन भी गई। आज मैं अभी मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, अभी ना संजीव सर का लाइव खत्म हो चुका था, विवेक सर का स्ट्रीमिंग नहीं चल रहा था, तो देखो नोटिफिकेशन आ गई, फटाफट से नोटिफिकेशन आई उसी टाइम। तो ये चीज़ मैंने देखा कि अगर चैनल बिजी नहीं है ना तो नोटिफिकेशन फटाफट से जाती है। एक मिनट में टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूँ जी। आज का दिन अच्छा है। अच्छा, good evening, good evening everyone. ऐसा क्या हो गया रिमझिम, आज आपको भूख नहीं लगी? अच्छा क्यों, ऐसा क्या हो गया जी? Madhu Chauhan G I G L sir notification what, मतलब आप तो जी आई जी एल नहीं ले रहे हो तो आपको क्या करना है नोटिफिकेशन का? मधु चौहान जी आई, आपको नोटिफिकेशन का क्या करना है जी? Aditya Sahu hello, hello everyone, hello. अब हर्षिता ये तो मुझे नहीं पता विवेक सर क्यों नहीं आए। अविनाश शर्मा मुझे नहीं पता जी, अविनाश जी एक बार विवेक सर ही बता पाएंगे चीज़ तो। देखो कहाँ कर बैठी, खा कर बैठी हूँ आज, तो दिन अच्छा इसलिए आज। हिमांशी गोयल सर विवेक सर की क्लास नहीं होगी आज। देखो यार प्लीज़, मतलब मुझे क्या पता विवेक सर की क्लास, उन्होंने तो कोई स्टेटस डाल रखा है, कोई, कोई टेक्निकल इशू हुआ है इसलिए। सर एक डाउट है जो आपने, अ, दिव्या तनेजा, एक डाउट है जो आपने लास्ट क्लास में 134 सबसेक्शन 8 का फाइन बताया है, वो फाइन लिख, लिखना है या पेनल्टी? Because देखो जो मेरे अमेंडेड notes में है।
अमेंडमेंट आएंगी because नवंबर 2020 तक की अमेंडमेंट आएंगी, सो प्लीज गाइड। नहीं, आपको लेटेस्ट वाला लिखना है। आईसीएसआई ने अपना लेटेस्ट मॉड्यूल दिया था, जो सप्लीमेंट दिया था, आपको लेटेस्ट वाला जो मैंने लेक्चर में बताया वो लिखना है, जो मैंने लेक्चर्स में बताया वो लिखना है आपको, ठीक है। हर्षिता सर का माइक ठीक होने गया है, अच्छा सर का माइक खराब था, ठीक है जी। चलो फटाफट से जुड़ गए हैं बच्चे, और मैंने शेयर भी कर दिया नोटिफिकेशन। तो मुझे लगता है देखो बहुत जल्दी मैं आपको बता रहा हूँ कि जब मैं अपनी वीडियोस को हटाना स्टार्ट कर रहा हूँ तो अब आप लोग बाद में मुझे जैसे फोरम वाले में बार बार बच्चा बोल रहा है, मेरे पास इतने बच्चे का मैसेज आ चुका है कि सर वो वीडियो दोबारा दिखा दो, वो वीडियो मिल नहीं रही है। क्यों भाई? मतलब मैं डेली की डेली बोलता हूँ तो आप लोगों को ऐसा लगता है कि सर हटाएंगे तो है नहीं, अपना कोई बात नहीं, अपना लीनियंसी दिखाओ और अपना कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और जब चाहो जब अपना देख लेंगे वीडियो, अपना टाइम टेबल बनाया है और सर का टाइम टेबल कुछ है नहीं। लो जी, मैंने अपने एंड पे बस दो ग्रुप और रहते हैं, दो ग्रुप्स में और शेयर करना है, क्योंकि बच्चा अभी भी बोल रहा है कि सर नोटिफिकेशन नहीं आई, मैसेज आ रहा है देखो मेरे सामने। Just give me single minute more. अच्छा notes मिल गए, ओके। आज notes डिस्क्रिप्शन में है जी, notes एक बार ना फटाफट डिस्क्रिप्शन में से ले लो, notes डिस्क्रिप्शन में से ले लो। हाय जी हाय, कैसे हो? <clears throat> रूबी राय क्वेश्चन मार्क, क्या करना है हमें रूबी राय का? क्वेश्चन मार्क क्यों भेज रहे हो जी ऐसे? सर रिपोर्टिंग की क्लास कब होगी? राजीव वर्मा, रिपोर्टिंग क्लास मैंने इसलिए नहीं ली क्योंकि लास्ट मैंने मतलब कल शाम को पांच बजे मैंने रिपोर्टिंग इसका आपका एक चैप्टर की क्लास लगा दी, ठीक है। अब एक चैप्टर की मैंने जो क्लास लगा दी, अब बच्चा उसमें एक चैप्टर तो चल रहा है तुम्हारा सिक्स्थ, एक कुछ और चल रहा है, कभी कुछ और चल रहा है। अब मेरे को जितने प्रीमियर लगाने थे ना मैं लगा चुका हूं। मैं आपको एक चीज बता दूं, जितने भी मुझे प्रीमियर लगाने थे मैं लगा चुका हूं। अब बात आएगी सारी की सारी लाइव क्लासेस की। मैंने जितने भी चैप्टर्स के, जितने भी सब्जेक्ट के प्रीमियर लगाने थे ना मैंने लगा दिए हैं। तो अब मतलब मैं अपने पार्ट पे बोल सकता हूं कि अब जितनी भी क्लासेस है लाइव हैं, ठीक है। एक सेकेंड यार, एक सेकेंड, notes शेयर करना है बस, लास्ट notes शेयर हो जाएं, डन। लास्ट व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करना रह गया, ये मैं कर देता हूँ, उसमें तो दो मिनट का काम है, ये मैंने कर दिया। चलो अजीत, मतलब यार सीरियसली मतलब मुझे समझ में नहीं आता यार, ऐसे मतलब यार ऐसी लैंग्वेज आप यूज करते हो, प्रोफेशनल के बच्चे हो, मतलब सच में यार पता नहीं यार ये आपका वे है या क्या है। मैं फालतू बातें यार अगर आपको लगती है तो आप क्यों आते हो क्लास लेने के लिए भाई? अगर आपको ये चीज़ें फालतू लगती हैं तो आप मत आया करो ना क्लास लेने के लिए। मतलब teacher is not like a remote कि जब आप चाहो और टीवी सीरियल का बटन है मैंने दबा दिया और वो स्टार्ट हो जाए और जब चाहे तो उसको बंद कर दिया। मत आओ लेने के लिए, कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं। आपको फालतू लगती है बातें मत आया करो।
अगर अपने आपके, आपके अंदर इतना पेशेंस नहीं है, कोई बात नहीं, अब मैं आपके लिए नहीं बनाऊं, कोई दिक्कत नहीं, आप जा सकते हो, डिसलाइक करो और जाओ, ठीक है। So it is advisable, please मेरी क्लास में तो आप टेक्स्ट मत करना अगर आपको इस टाइप की लैंग्वेज यूज करना है तो यार, ठीक है। उम्मीद है आप समझ गए होंगे बहुत अच्छे से। कोई मैं आपसे पेमेंट नहीं ले रहा हूं जो आप मेरे को इस तरीके की लैंग्वेज यूज कर रहे हो, फालतू बातें एंड ऑल, ठीक। अगर मैंने चार्ज किया है और मैं आपका टाइम वेस्ट कर रहा हूं, सो ये आपको डिजर्व करता है कि आप ऐसी लैंग्वेज लिखो मुझे। एल्स सीखो जो आपको सिखाए कुछ। हाँ, अब जितने मुझे प्रीमियर लगाने थे मेरे सारे कंप्लीट हो चुके हैं GOVERNANCE के। अब जो मेरे को क्लासेस लेनी है वो सारी लाइव होंगी। रिपोर्टिंग नहीं आज, मतलब मैं कितने घंटे पढ़ाऊं राजीव, और कितनी बार एक ही चीज बोलूं? आपने शायद मेरा ऑडियो नहीं सुना होगा, मैंने उस ऑडियो में भी एक ही बात बोली है कि आज मैं ये करवा रहा हूं, उसके बाद मैं चैप्टर नंबर टेन करवाऊंगा कंप्लायंसेस वाला। अप्रोक्सीमेटली 1.5 टू 2 आवर्स की क्लास होगी दिव्या, बस। अब मुझे नहीं पता, देखो ओल्ड सिलेबस वाला बच्चा देख सकता है कि उनके सिलेबस में है कि नहीं है, मैंने चेक नहीं किया, एक बार आप लोग देख सकते हो कि आपके सिलेबस में है कि नहीं है। ये मेरे notes कहाँ गए, एक मिनट रुको यार, ये आज ही क्लास के notes मैंने अपने पेन ड्राइव में डाले तो थे सही, ये रहे ना, हम्म ठीक है। तो ओल्ड वाला बच्चा एक बार जाके देख लो। चलो, पता है मैं जो भी कर रहा हूं नहीं कर रहा हूं, मतलब ठीक है वो चीज़ सब ठीक है, बट ऑनेस्टली देखो रिक्वेस्ट कर रहा हूं, जो भी बच्चा है, मैंने अगर आपकी दो मिनट तीन मिनट या बच्चा जुड़ने में लगा ली है आप लोगों ने, तो ऑनेस्टली मतलब मूड खराब कर देते हैं। कोई भी चीज़ है ना इंसान, मतलब आप नहीं सोचते हो कि वो किस स्टेज में आके आपको पढ़ा रहा है, दिन में कितने घंटे मेहनत कर रहा है और आप लोगों के लिए खड़ा है यहाँ पे आके, और फ्री ऑफ कॉस्ट सबसे बड़ी बात है। और फिर उसके बाद है ना जब बच्चा इस टाइप की लैंग्वेज यूज करता है ना, मतलब ऑनेस्टली यार मेरे को मेरा मूड ऑफ हो गया सच बताऊं ना, ऐसी बातें सुन के। ऑनेस्टली बोल रहा हूं मैं, मतलब एक होता है ना क्यूरियोसिटी, एक एक्साइटमेंट, मतलब ऑनेस्टली बोल रहा हूं सच्ची में आज मैं क्लास नहीं लेने वाला था। मेरे फादर की तबीयत बहुत खराब है, बहुत खराब है, मैं क्लास नहीं लेने वाला था और मेरा ना बिल्कुल दिल अंदर से नहीं था, मेरे को ये था कि मैं उनके पास जाके बैठ जाऊं। फिर मेरे माइंड में बार बार आया कि नहीं यार ले लो कोई बात नहीं। अब उनको ड्यू टू मतलब आज जैसे गर्मी थी और आज एकदम से बारिश का मौसम चेंज हुआ, उनकी हेल्थ मतलब अबाउट सिक्सटी है तो वो बीमार रहते हैं जनरली। तो मेरा इतना दिल था कि यार चलो मैं पूरे जोश के मैंने notes बनाए हैं, मेहनत करके notes किए हैं, तो मैं बच्चों को पढ़ा दूं सर, चाहे मैं थोड़ा सा पढ़ा के जाऊं मैं पढ़ा दूं। मतलब ऐसे बच्चों से ना मैं दिल से बोल रहा हूं यार, भगवान है ना हर चीज देख रहा है भाई। अगर आप जेन्युइन स्टूडेंट ही हो जीत, ऑनेस्टली अगर आप जेन्युइन स्टूडेंट हो तो आपके साथ कभी फ्यूचर में ऐसा होगा, भगवान करे तो आपको पता चलेगा। जब आप कभी जिंदगी में कभी सीएस बने और बन पाए और उसके बाद आपके साथ आपका ट्रेनी वगैरह कुछ ऐसा करे या कोई और ऐसा करे, आपकी मेहनत करने के दिन रात 17 आवर्स 15 आवर्स मेहनत करने के बाद फ्री ऑफ कॉस्ट करने के बाद अगर कोई आपको इस टाइप की बात बोलेगा ना, मतलब दिल दुखता है। मेरा दिल दुखा, मैं बोल रहा हूं और मैं बोले बिना नहीं रहूंगा। आप डिसलाइक कर सकते हो, आप औरों को भी बोल के करवा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, आप जा सकते हो। चलो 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 जी चलो। देखो ये मैंने जो लास्ट क्लास ली थी बोर्ड डिस्क्लोजर्स की, बोर्ड रिपोर्ट की, कंटेंट की, मेरे को लगा कि ना मैं उस पर एक मेहनत कर लूं और मेरी फैमिली का बच्चा जो परेशान है ना, सर दो घंटे की है, हम उसको रिवाइज कैसे करें, ऑल दो जान लगा दी थी उस क्लास में मैंने। तो कोई भी चीज को स्टार्ट करने से पहले एज यूजुअल जय श्री गणेश, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इस क्लास को मैं टाइटल दूंगा सर क्लास नंबर टू का। क्लास नंबर वन का टाइटल मैंने ऑलरेडी प्रीमियर लगाया था, तो कभी भी अब मैं बोलूं तो सर क्लास नंबर टू मान के चलना इसको, क्योंकि पॉलिसी के बारे में बच्चा मेरे को बोल रहा है सर उससे पहले की दो क्लास भी डाल दो, ठीक है, thanks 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 Kishore Motwani, we appreciate. मतलब ऑनेस्टली मेरे को ना बहुत अच्छे लगते हैं सारे बच्चे यार, दिल से मैं चाहता हूं पढ़ाना आना। और बेसिकली जब मैं बात करूं ऐसी चीज जहां बच्चा परेशान हो, मतलब मैं ऐसी चीज बोलने वाला था कि यार आप लोगों का जिसका फोरम का निकल गया है, इतनी सारी बातें करनी थी कि यार आप लोग परेशान हो, लीव यार छोड़ो। क्लास नंबर टू आज, मतलब अब मैं इसको क्लास नंबर टू बोल के चलूंगा। क्लास नंबर वन मैंने बोर्ड रिपोर्ट की जो आप लोगों की डाली, उसमें ना मैंने स्टार्टिंग में पॉलिसी के बारे में कुछ पांच मिनट, पॉलिसी के बारे में ना पांच से दस मिनट मैंने आपको इंट्रोडक्शन दे दिया था। देखो it is a pure theoretical, और इतना ही मैं आपको रिवीजन में बताता उसमें इतना ही मैं रिवीजन में बताता, पांच से दस मिनट का मैंने इंट्रोडक्शन दे दिया। देन एक पूरी की पूरी क्लास अप्रोक्सीमेटली टू आवर्स की क्लास सर मैंने एक घंटा पचपन मिनट की क्लास मैंने board report as per companies act, as per as per हमारे कंपनीज एक्ट में रूल्स मैंने आपको दे दी, ठीक है। तो वो क्लास नंबर वन हमारी हो गई। आज सर उस चैप्टर के अंदर ना एक सेकंड पर्सपेक्टिव बचा था, वेट फॉर अ वाइल, मैं यहां अपने कुछ notes ओपन कर लूं जिसपे मैं कुछ लिखूं।
ठीक है, चलो स्टार्ट करें। सो, इस चैप्टर को मैं, चैप्टर नंबर सिक्स को मैं, मैंने वहां भी आपको बोला था, यहां भी मैं बोल रहा हूं सर, दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूं। First one is policy. Policy का हमारा मैं मान के चलता हूं सर, क्लास नंबर वन के अंदर पॉलिसी हमारा कंप्लीट हुआ। फिर सेकंड पार्ट है सर DISCLOSURE, जैसे कि चैप्टर का नाम भी है accounting policy and DISCLOSURE। Sir DISCLOSURE में भी मैं दो पार्ट में डिवाइड करता हूं, DISCLOSURE अंडर कंपनीज एक्ट, और कंपनीज एक्ट का भी ना बस एक ही DISCLOSURE हमारे सिलेबस में दिया है, बोर्ड रिपोर्ट अंडर सेक्शन। अब अच्छा ना, बोर्ड रिपोर्ट भी हमारा दो तरीके से दिया है, सेक्शंस के अंदर कंपनीज एक्ट में और रूल्स के अंदर। सर ये ऑलरेडी हमने कवर कर लिया है क्लास नंबर वन में, ठीक है। अब बच्चा बोलता है सर इसके notes, बच्चों ने मेरे को बोला, मैंने बैठ के उसके लिए आप लोगों के लिए मतलब लिटरली अपने two, two point five hours devote किए कि सर कैसे एक पेज में समअप कर दूं। ये मेरे वो notes हैं अंडर कंपनीज एक्ट और under rules made companies act. तो ये कोशिश की है, मतलब इसमें सारा कवर नहीं होगा तो प्लीज आप लोग कर लेना। हाउ द जोश, हाय सर, चलो मेरा मूड अब ओके है। तो क्लास नंबर वन आप लोग क्या करना, उसके अंदर मैंने जो किया सर notes मैंने यहां आपके दे दिए, उसको रेफर कर लो। अब sir under SEBI regulations, under SEBI regulations, SEBI में सर चार रेगुलेशन हमारे सिलेबस में है, फोर रेगुलेशन, ठीक है। कोई बात नहीं रूबी, अभी आपका कुछ भी नहीं निकला है, कुछ भी नहीं निकला, ठीक है। तो पहली रेगुलेशन है सर हमारे सिलेबस में आईसीडीआर रेगुलेशन। सेकंड रेगुलेशन है जी SAST regulation, SEBI take over regulations. Third regulation है सर हमारे सिलेबस में एलओडीआर रेगुलेशन। फोर्थ और लास्ट रेगुलेशन है इनसाइडर ट्रेडिंग।
इनसाइडर ट्रेडिंग में अभी ना एक लेटेस्ट रेगुलेशन अमेंडमेंट आई है, अमेंडमेंट आई है जी रेगुलेशन नंबर नाइन ए और रेगुलेशन नंबर नाइन न्यूली इंसर्ट हुई है, regulation number nine and nine A newly insert हुई है, ठीक है। ना-, नाइन रेगुलेशन नंबर और नाइन ए आपकी अभी लेटेस्ट अमेंडमेंट आई है। एग्जाम में मुझे लगता है आ सकती है, आ सकती है एग्जाम में। डन। मेरे notes में ई बुक के अंदर अवेलेबल है, आज वाले notes में नहीं है सर। मैं बना रहा था, मैं मतलब जितना मेरे को टाइम लग रहा था जेआईजीएल के भी बना रहा था, डिस्प्यूट के भी बनाने थे, इसके भी बनाने थे, जितना मेरे से हो पाया मैंने वहीं तक बनाया सर। मैंने कोशिश की पूरा आईसीडीआर पूरा कर दिया, बोर्ड रिपोर्ट के पूरे बना दिए, और, अ, उसके बाद एस ए एस टी के पूरे बना दिए, ठीक है ना जी। और एल ओ डी आर का भी कुछ रेगुलेशन फोर का मैंने बना दिया आपका, बट उसके बाद मेरे को टाइम नहीं लग पाया, तो एक्सट्रीमली सॉरी। अगर मुझे टाइम लगता है तो मैं डेफिनेटली बनाऊंगा, अगर मुझे लगता है एल्स मैं कोशिश करूंगा अपनी रेगुलर ई बुक में से पूरा कर दूं। समझ में आ रहा है जी? चलो जी, अब ये मेरी आज की क्लास है, क्लास नंबर टू में टारगेट है मेरा ये सेबी वाला पोर्शन पूरा करना, क्लास नंबर टू सेबी वाला पोर्शन पूरा करना। डन। चलो जी, अब इधर ध्यान देगा बच्चा। सर ये वाला चार्ट मैं नहीं करवा रहा हूं अभी, क्योंकि ये वाला हमारा पोर्शन हो चुका है पूरा। चलो सर, पहली रेगुलेशन जो हमारी है, एक बार मैं बुक भी ओपन कर लेता हूं, इधर ध्यान दो। तो सर आज की क्लास नंबर टू हमारी होगी, ठीक है। कल कॉर्पोरेट डिस्प्यूट सुबह ग्यारह बजे राइट आ जाना, क्योंकि फिर मेरा ना आईसीएसआई का वेबिनार है। कोई दिक्कत नहीं है सन्नी, नेहा, आप कुछ भी लेट नहीं हो। आईसीएसआई मेरा वेबिनार है, जिस बच्चे को ज्वाइन करना वो कर लेना। मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा जूम ऐप का, जूम मीटिंग का। तो कल मेरी ग्यारह से मतलब कोशिश रहेगी दो बजे तक मैं क्लास पूरी करूं। कल फ्रॉड वाला और साइरस मिस्त्री वाला पूरा चैप्टर हो जाएगा, साइरस मिस्त्री वाला पूरा केस और फ्रॉड वाला पूरा चैप्टर कोशिश रहेगी पूरा करने की। और अगर वेबिनार वगैरह के बाद अगर मुझे टाइम लगता है तो मैं आप लोगों के लिए रात को भी जरूर आऊंगा। अभी तक मेरा पूरा प्लान है रात को भी आने का, ठीक है। चलो तो क्लास नंबर टू आज सर चार पार्ट में डिवाइड करते हैं इसको। फर्स्ट पार्ट आईसीडीआर सब बच्चों का पड़ा हुआ है सर फंडिंग के अंदर। Second part S A S T take over regulation sir C R के पेपर के अंदर पढ़ा होगा आपने, कोई लेट नहीं हुआ है। थर्ड पार्ट सर हमने पढ़ा है सर एलओडीआर फंडिंग पेपर के अंदर, और थोड़ा सा आपको, अ, चैप्टर नंबर फाइव में, चैप्टर नंबर थ्री में भी टच देखने के लिए मिल जाएगा, बट यस ये वाले पोर्शन का नहीं मिलेगा। इधर ध्यान देगा बच्चा। सर फोर्थ आपका इनसाइडर ट्रेडिंग, ये आपने फाइनल में मुझे नहीं लगता कहीं और पढ़ा हो, अगर अमेंडमेंट आगे कहीं ऐड हो गया तो मुझे पता नहीं, एल्स ये आपने सर सिक्योरिटी लॉ में ही पढ़ा होगा एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम में, old syllabus new syllabus both. चलो जी, तो इनका ईयर चेंज हो गया दो हज़ार आठ, दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह, दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार पंद्रह, अर्लियर इट वाज टू थाउजेंड नाइन ना आई गेस। चलो।
चलो जी चलो, अब इसको ना इतना सारा पढ़ना, ऑल्दो मैंने सारा कवर किया है, मैंने अपने notes में ना सिंपल वे में सारा का सारा कवर कर लिया। मैं बता दूंगा बैच एंड में, मैं बता दूंगा, मतलब इस क्लास एंड में बता दूंगा। सर इससे पहले और चैप्टर्स आपने करवाए होंगे, वो प्लेलिस्ट में है क्या? डेफिनेटली वो सारे प्लेलिस्ट में है। आप अगर आपको नहीं मिलते तो आप मेरे नंबर पे कांटेक्ट कर लेना। ये क्या हुआ इसमें, एक मिनट मुझे फाइल दोबारा ओपन करनी पड़ेगी। भाई आप बच्चे इतने परेशान हो यार, मुझे परेशान करके कुछ नहीं मिलता। मैंने लास्ट क्लास में भी बोला था और मैं आज भी बोल रहा हूं। देखो वो क्लास पे मेरा लोगो लगा है एलजी का, मेरा लोगो लगा था उस क्लास पे, और वो क्लास मेरी रेगुलर क्लास थी, ठीक है जी। आप बोलोगे सर और क्लासेस पे भी तो लगा है, नहीं, स्पेसिफिकली मेरे को रेगुलर क्लासेस और जिसमें सॉफ्टवेयर मेरा पुराना है, बात समझना, मेरा पर्सपेक्टिव देखो प्लीज, मेरे को एक मिनट दो, मैं अपना पर्सपेक्टिव समझाऊंगा क्यों हटाई गई है वो क्लास। देखो मैं, मेरा ब्रांड था लर्नर्स गाइड, मैं उसको नहीं प्रमोट करूंगा क्योंकि अब हमारा ब्रांड है VGSTUDYHUB, बात आ रही है समझ में। तो वो पुराना ब्रांड था जो मैं अपने नाम से चलाता था, अब हमारा कंबाइंड ब्रांड है विवेक गाबा सर वाला, सबका, संजीव सप्रा सर का और हमारा। प्लस सर वो रेगुलर क्लास है और वो क्लास ओल्ड है, वो क्लास सर 2019 की है, उसके अंदर उसके बाद कुछ डिलीशन हुआ है, एडिशन नहीं हुआ, कुछ कमेटीज डिलीट हो गई हैं, फोरम एडिशन नहीं हुआ। प्लस सर उसके अंदर ना वॉइस इशू था, समझना बात, उसके अंदर वॉइस इशू था। प्लस सर वो एलजी का एडवर्टीजमेंट उसके अंदर हो रहा है सर, उसकी ना थोड़ी सी क्वालिटी उस क्लास की सॉफ्टवेयर की क्वालिटी डाउन थी। अब कोई भी नया बच्चा अगर चैनल पे आता है और नया बच्चा अगर उसको देखता है तो उसको लगेगा सर का ये, ये क्वालिटी लेवल है सॉफ्टवेयर का। अगर किसी को फ्यूचर में परचेज करना हुआ या किसी इंसान को, बच्चे को देखना हुआ तो क्वालिटी लेवल उस क्लास का थोड़ा सा इतना अच्छा नहीं था। प्लस सर उसमें मैं अपनी एडवर्टीजमेंट कर रहा था अपने ब्रांड की, जो कि हमारा एग्रीमेंट है उसको ब्रीच कर रही है वो कंडीशन, उसको टर्म्स एंड कंडीशन। तभी मैं बोल रहा हूं सर, जो भी मेरे रिकॉर्डेड लेक्चर है ना, जो भी मेरे रेगुलर क्लास वाले एलजी के लोगों वाले लेक्चर्स हैं, सारे आने वाले इस एक वीक के अंदर अंदर रिमूव मैं कर दूंगा, ऑलमोस्ट वन वीक के अंदर कर दूंगा। पहले से प्रायर इंटीमेशन दे रहा हूं, देखना स्टार्ट कर दो। तो ये एक वजह थी वो हटने की। तो वो थोड़ा सा ना आपस में मिसअंडरस्टैंडिंग ना हो हमारी टीम में, तो इसलिए वो गलत है, मैंने उसको रिमूव किया। और पहले से एडवांस में सब बच्चों को ऑडियो नोट भी भेजा, बट आप लोगों को लगा कि सर मैं तो ऐसा ही है, मैं हटाऊंगा ही नहीं उस चीज को, मैं तो हटाऊंगा ही नहीं, मैं तो हर क्लास में बोल ही देता हूं, तो इसलिए मेरे एंड पे आके समझो प्रॉब्लम है। बट आप सारा बच्चा इतना रिक्वेस्ट कर रहा हूं, आज मैं अनाउंसमेंट कर रहा हूं, आप चाहे ग्रुप में मैसेज करो चाहे कुछ भी करो, मैं कहीं पर एडवर्टीजमेंट नहीं करूंगा उस चीज की। बस यहां क्लास में कर रहा हूं, जो लाइव आया है वो सुनेगा, जो नहीं सुन रहा वो नहीं सुनेगा। इस संडे नहीं, संडे वाले दिन ना मैं अवेलेबल नहीं हुआ तो मैं रिमूव नहीं कर पाऊंगा उसको। मैं इस संडे, इस कमिंग संडे बोल रहा हूं।
संडे शाम को 5 बजे इवनिंग में 5 पीएम पर वो क्लास में अगेन अपलोड कर दूंगा, अगेन अपलोड कर दूंगा। अब जिस बच्चे को भी दिक्कत है ना, बोल देना, आप लोग खुद ग्रुप में बोल देना, मैं नहीं बोलने वाला हूं। सर आप विवेक सर, संजीव सर बहुत एफर्ट कर रहे हो ताकि हम पास हो जाए, डेफिनेटली बस मेरा यही है। सर आरसीडी तो रहेगा ना, कहां रहेगा? हाँ अभी तक तो रहेगा। आप एक बार टेलीग्राम चैनल ज्वाइन देखो, विवेक सर का भी देखो, मेरे वाला भी देखो, व्हाट्सएप ग्रुप भी देखो, मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी देखो, सारे ग्रुप्स में मैंने भेज रखा। अगर आपने नहीं सुना हो तो मैं, और इसीलिए मैंने ग्रुप में बोला कोई भी टैक्स का डिस्कशन नहीं करेगा, कि जिस बच्चे को मिलना होगा रेलेवेंट चीज होगी वो नहीं मिल रही थी, और आप लोगों ने माना भी उसको। चैप्टर नंबर 11 की क्लास है कॉर्पोरेट फोरम की, कॉर्पोरेट फोरम की, ठीक है। तो मैं इस संडे 5 बजे 2 घंटे की क्लास है, सारे बैठ जाना। जिसको नहीं पता आप लोगों की ड्यूटी है ग्रुप में डालना, मैं कहीं एडवर्टाइजमेंट नहीं करूंगा उस चीज की, पहले बोल रहा हूं। और जैसे ही क्लास खत्म होगी विद इन 10 मिनट वो क्लास मैं फिर से उसको रिमूव कर दूंगा। एक्चुअली मैंने रिमूव कर दी थी, मैंने प्राइवेट नहीं की थी, तो दोबारा से अपलोड करूंगा और उसको विद इन 10 मिनट में रिमूव कर दूंगा। अब आप लोग शेयर कर लेना, आप लोग बता देना जहां भी बताना है, ठीक है जी। अब खुश सारा बच्चा, बस अब मैं अपनी शांति से ना, अपने दिल से, मैं भी, मैं भी गिल्ट फील कर रहा था कि यार ये क्या कर रहा हूं मैं, लेकिन मैं क्या करूं भाई, मैं बाहर हूं। चलो आज के लेक्चर को मैं स्टार्ट करता हूं फटाफट से। चलो जी सर, आईसीडीआर जो कि हमारा पहला है सेबी के अंदर, आईसीडीआर में क्या DISCLOSURE हो सकता है हमारा, इधर ध्यान दो सारा बच्चा। सेबी आईसीडीआर रेगुलेशन 2018 में सर पहला पॉइंट देखो, बात ध्यान रखना, आईसीडीआर जो हमारा बना है, आईसीडीआर मेनली सर वो बस इश्यू से रिलेटेड है। देखो नाम ही आईसीडीआर की फुल फॉर्म क्या है, कोई बच्चा मुझे बताएगा सर सेबी आईसीडीआर? देखो देख ही लोगों, आप फिर लिखोगे मैं पढ़ूंगा, उसमें टाइम लग जाएगा। अब ये क्यों, ये क्यों, मतलब ठीक है, wait for a while, just give me यार। इधर ध्यान दो sir, ICDR issue of capital and DISCLOSURE requirement. देखो रेगुलेशन का नाम इटसेल्फ डिस्क्राइब करता है। मुझे मैसेज कर लो गाइस, ऐड नहीं कर सकते मयंक, आप मुझे मैसेज कर लो, मैं आप अभी मत करना, अभी तो मैं क्लास में हूं, मैं बाद में आपको ऐड कर दूंगा अपना नाम डाल के। जिस बच्चे को भी ऐड होना है मैं ऐड कर दूंगा। राजीव अगर आप भी नहीं हो तो आप ऐड हो जाना। चलो जी, तो सर कैपि इशू करना कैपिटल कैसे करना सब बच्चों को पता होगा। सर यहां हम इक्विटी शेयर्स इशू करते हैं, यहां हम डेट इंस्ट्रूमेंट इशू करते हैं, करते हैं ना sir. Equity, equity shares, debt instruments हम यहां इशू करते हैं, convertible debt instrument, convertible bond, convertible debt debentures करते हैं जी।
सर नॉन कन्वर्टेबल कहां करते हैं, उसके लिए आपने फंडिंग में एक रेगुलेशन पढ़ी होगी, SEBI ILDS regulation, issue and listing of debt security regulation. अब ईयर मुझे याद नहीं है उसका, I guess 2003 होगा या 2002 होगा, वो देख लेना, तो वो आपने पढ़ा होगा। लेकिन कन्वर्टेबल और इक्विटी शेयर्स के लिए इशू के लिए ये आई। दूसरा सर DISCLOSURE, अब इशू के टाइम पे आपको क्या-क्या चीजों का DISCLOSURE देना है, ध्यान से सुनना। जब तक आपका इशू ओपन है आपको किन किन चीजों का DISCLOSURE देना है, कहां कहां अपने आपको DISCLOSURE देना है, कैसे कैसे आपको DISCLOSURE देना है, सब कुछ हम यहां पढ़ने वाले हैं। यहां मैं आपको कोई आईसीडीआर की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया नहीं पढ़ाने वाला हूं, ना ही हमारे सिलेबस का पार्ट है। तो बस जो टू द पॉइंट पूछा गया है, टू द पॉइंट आंसर हम लोग लेने वाले हैं, ठीक है जी। इधर ध्यान देगा बच्चा। सर DISCLOSURE इन द, कहां DISCLOSURE करना है, पहली बात तो सब बच्चों को पता है इशू कैसे करते हैं सर, ऑफर डॉक्यूमेंट बोलते हैं, यानी प्रोस्पेक्टस अगर फिक्स्ड, फिक्स्ड प्राइस इशू है, अगर बुक बिल्ड इशू है तो रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस या सेल्फ प्रोस्पेक्टस भी आपने कॉन्सेप्ट सुना होगा, व्हाटएवर। यहां हम इतनी डिटेल में नहीं जा रहे, बस इतना समझ लो सर प्रोस्पेक्टस के अंदर हम लोग क्या करेंगे सर, प्रोस्पेक्टस या ड्राफ्ट प्रोस्पेक्टस के अंदर, ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट के अंदर बोल लीजिए, हमें जो भी डिस्क्लोजर्स देने हैं वो क्या-क्या DISCLOSURE देने हैं मैं आपको पढ़ा रहा हूं। रेगुलेशन नंबर 24 बोलते हैं सर, जब हम कोई भी इशू लाएंगे ना, कोई भी पब्लिक इशू लेके आना है, आईपीओ लेके आना है, अ, sir please add me also, आप मुझे मैसेज कर देना, देन मैं कर दूंगा। प्लीज अब ये डिस्कशन मत करो, अब काम की बातें करते हैं, ठीक है। तो सर हम क्या बोल रहे हैं, अगर हमें कोई भी इशू लेके आना है तो इशू लाने से पहले, चाहे वो फर्स्ट टाइम इशू आईपीओ ला रहे हैं, चाहे वो फर्दर इशू लेके आ रहे हैं, चाहे वो हम उसके बाद कुछ भी लेके आ रहे हैं, कोई भी इशू लेके आ रहे हैं, हमारा कंपनी का यानी इशूअर कंपनी का यह फर्ज बनता है क्या आप क्या करोगे, प्रोस्पेक्टस इशू। और प्रोस्पेक्टस इशू करने से पहले ड्राफ्ट प्रोस्पेक्टस आप SEBI को भेजोगे, जो एक बोलोगे सर ये ये मटेरियल इंफॉर्मेशन है जो हम आपको भेज रहे हैं, वो टाइमली भेजेंगे सर, एक्यूरेट इंफॉर्मेशन है। और किसके थ्रू भेजेगी इश्यूअर कंपनी, खुद से नहीं भेजेगी कंपनी, कंपनी को एक इंटरमीडिएरी मर्चेंट बैंकर जिसका नाम हम लीड मैनेजर देंगे, क्या नाम देंगे, लीड मैनेजर के थ्रू हम लोग इसको भेजेंगे। तो सारी मटेरियल डिस्क्लोजर्स, सारे material, all material disclosures, material का मतलब है जो सिग्निफिकेंट है, जो जरूरी है इशू के टाइम के लिए, वो सारे के सारे ट्रू होने चाहिए, एडुक्वेट होने चाहिए। सर मैंने ना एक लाइन खाई है, एक लाइन स्किप की है, क्या लाइन है वो सर? जरूरी का मतलब जिन, जिनके बेस पे जो इन्वेस्टर्स है ना, जो शेयर होल्डर्स है ना, वो इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले पाए। जो इन्वेस्टर्स है ना, वो पढ़ा लिखा प्रूडेंट इन्फॉर्म्ड डिसीजन ले, ले पाए कि यहां पैसा लगाना है कि नहीं लगाना। Zomato is the best example. अभी जोमेटो का आईपीओ चल रहा है, बहुत सारा बच्चा लगा रहा है, मेरे को भेज रहा है, पूछ भी रहा है कि सर सही है कि नहीं है। मैं बस उसको सीधा साधा एक एग्जांपल, एक बात बोलता हूं कि भाई देखो आप अपने रिस्क पे लगाओ, ये मैं अगर मैं कल को बोल दूंगा ठीक है और जोमेटो नहीं, नहीं उसका हो पाए इतना जो ग्रोथ के हिसाब से आप लोगों ने सोच के लगाया हो, या आप जितना पैसा लगा रहे हो मुझे क्या पता प्रोराटा बेसिस पे आपका आएगा नहीं आएगा, कितने टाइम ओवर सब्सक्राइब्ड जाने वाला है, हमें नहीं पता ना इस बात का, किसी को भी नहीं पता। तो कभी भी किसी को रिकमेंड मत करना अनलेस अनटिल आपने कुछ भी, मतलब कहने का मतलब किसी को रिकमेंड मत करना, क्योंकि आपकी वजह से अगर किसी को लॉस हो गया तो दिक्कत हो जाएगी। अब इधर बोल रहे हैं सर मटेरियल इंफॉर्मेशन देंगे, इन्वेस्टर्स को देंगे, सो that उसके बेस पे वो इन्फॉर्म डिसीजन ले पाए। और वो सारी इंफॉर्मेशन जो भी आप offer document, draft offer document में दोगे ना, रेगुलेशन 24 बोलती है वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन ट्रू होगी, करेक्ट होगी, एडुकेट होगी उनको डिसीजन लेने में। आगे बढ़ते हैं सर, रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस सब बच्चों को पता होगा मेरी फैमिली के, बुक बिल्ड इशू में हम यूज करेंगे। अब बुक बिल्ड इशू क्या होती है ये मैं आप लोगों को डील नहीं करने वाला हूं। बुक बिल्ड इशू सब बच्चों को पता होगा सर, फाइनल के बच्चे हो। प्रोस्पेक्टस हम कहां यूज करते हैं, फिक्स्ड, फिक्स्ड इशू के टाइम पे। सर जो भी हम इसके लिए यूज करेंगे ना, अब ये क्या बोला गया सर, इसके अंदर हम शेल कंटेंट DISCLOSURE, सर इसके अंदर मटेरियल इंफॉर्मेशन तो देंगे ही देंगे, प्लस में साथ में ये इंफॉर्मेशन भी देंगे जो as per companies act section 26 में, अ, कंपनीज एक्ट बोलता है, क्योंकि सर कंपनीज एक्ट भी तो बोलता है ना, सेक्शन 23 टू सेक्शन 41 पब्लिक इशू को बोलता है, section 23 to section 41 of companies act भी सर पब्लिक इशू को डील करता है। 42 क्यों नहीं करता सर? I guess 40 तक करता है, 41 आपका दूसरा जाता है ना वो जीडीआर वगैरह इशू करने वाला, तो 40 तक बेसिकली करता है। तो देखते रहना, मतलब प्राइवेट प्लेसमेंट है 42, तो प्राइवेट प्लेसमेंट 40 तक, 41 तक करता है प्राइवेट प्लेसमेंट, ठीक है। तो चलो वो तो सेक्शंस में तो आप देख लेना, आप माहिर हो, क्योंकि मैं कंपनी के टच से थोड़ा सा काफी टाइम से दूर हूं, तो सेक्शन ऊपर नीचे हो सकते हैं, 4-5 साल हो गए टच में दूर हुए। तो सेक्शन 26 के अंदर जो डिस्क्लोजर्स बताए गए हैं एडवर्टीजमेंट को लेके, जो प्रोस्पेक्टस को लेके, वो सारे नॉर्म्स, ऑल्दो पहले ना लिस्ट बहुत बड़ी होती थी, अब वो लिस्ट छोटी कर दी एमसीए ने, पहले बहुत ज्यादा चीजें थी, अब वो घटा के कम कर दी है। फिर बोला गया सर वो DISCLOSURE तो part A of the schedule 6 में बताए गए हैं, मेनली वो DISCLOSURE वो वाले काटे गए हैं जो SEBI के अंदर बताए गए। मैं आपको बता दूं, बस एडिशनल वाले छोड़ दिए जो SEBI के शेड्यूल 6 के पार्ट ए के अंदर है ना, जो रिपीटेशन हो रही थी ना, एमसीए ने उठा के वो काट दिया, एमसीए ने उठा के वो डिलीट कर दिया, और जो सेम था ना वो वाला रख दिया SEBI में और वहां से डिलीट कर दिया कि रिपीटेशन ना हो, Drafting अच्छी करने की कोशिश की है, प्रिसाइजनेस कंसाइजनेस लाने की, ठीक है जी। तो दूसरा DISCLOSURE क्या कर दिया सर, ये वाला। तीसरी बात सर, लीड मैनेजर जो हमने अपॉइंट किया था ना, लीड मैनेजर सारे बच्चों को पता है ना जी सर, जो लीड मैनेजर अपॉइंट किया था ना, मर्चेंट बैंकर एक तरह से लीड मैनेजर होगा, को लीड मैनेजर, लीड मैनेजर एक भी हो सकता है, एक से ज्यादा भी हो सकते हैं सर। वो क्या करेगा, अपना पूरा ड्यू डिलिजेंस एक्सरसाइज करेगा। ड्यू डिलिजेंस का मतलब होता है बेस्ट एफर्ट, अपनी पूरी देख रेख बेस्ट एफर्ट लगाएगा सर कि हम पूरे के लोगों को कंप्लायंस करें, जो भी SEBI REGULATIONS है उनको कंप्लायंस करें, और कुछ भी, हाँ वो कुछ भी, कुछ भी ऐसा ना लिखे इसके अंदर जो क्या हो, अ, गलत हो। तो एश्योरेंस देगा सर, अपनी पूरी एक्सरसाइज करेगा ड्यू डिलिजेंस और सेटिस्फाई करेगा टू इटसेल्फ बोल लो या देमसेल्फ बोल लो, व्हाटएवर, वो आपके ना लो मेकर ने देमसेल्फ वर्ड यूज किया होगा और मैंने इटसेल्फ वर्ड यूज कर दिया। और क्या बोला गया, about all aspects of the issue, जितने भी इशू से रिलेटेड एस्पेक्ट्स है ना, चाहे वो एडवर्टीजमेंट है, चाहे वो जो भी हमने इसमें अमाउंट दिया, जो भी इंफॉर्मेशन दिए, फाइनेंशियल्स दिए, जो भी हमने इसमें ऑडिटेड बैलेंस शीट दी है, जो भी ग्राउंड हमने रखे हैं ना जी, वो सारे के सारे क्या है, ऑथेंटिक हैं। और जो भी मैं DISCLOSURE दे रहा हूं ना सर, जो भी मैं क्या, जो भी कंपनी DISCLOSURE दे रही है ना, वो एडुक्वेट है, वेरासिटी का मतलब ऑथेंटिक है और सब कुछ सही दिया गया है जिसके बेस पे आप डिसीजन ले सकते हो। हम इस चीज को इंश्योर कर रहे हैं, इसके लिए मैं आपको ड्यू डिलीजेंस सर्टिफिकेट दे रहा हूं। और एक बात बता दूं, ये ड्यू डिलीजेंस सर्टिफिकेट कौन से फॉर्म में जाता है, एक मिनट रुक जाओ, अ, मेरे को एग्जैक्टली याद नहीं है, just give me a single minute. ये है ना form A of schedule 5, form A of schedule 5। अब इधर ध्यान देंगे सर, इसके अंदर अपना सर्टिफिकेट भी डाल देंगे, ड्यू डिलीजेंस सर्टिफिकेट। आगे बढ़ेंगे सर, लीड मैनेजर और क्या बोलता है सर, शैल कॉल अपॉन, बुला सकता है, किसको बुलाएगा, बोलेगा क्या कंप्लीट करने के लिए बोलेगा, shall call upon directors, issuers, promoters, और अगर वो ऑफर फॉर सेल है, सब बच्चों को पता है मेरी फैमिली के सेक्शन 28 में ऑफर फॉर सेल बोला गया, सेक्शन 25 में भी बोला गया। अब डिफरेंस आप लोग देखते रहना, आप माहिर हो कंपनी लोग। सर सेक्शन 28, 25, बट यहां बात की गई 28 की mainly. Sir offer for sale जिन्होंने किया तो selling share holders, promoter, issuer और वर्ड लगा लेना, इन सबको और या एंड, मतलब इन सबको बोलेगा सर जो भी आप लोगों की इंफॉर्मेशन, जो भी आप लोगों की ऑब्लिगेशन थी ना sir, to fulfil their obligation, please उस ऑब्लिगेशन को फुलफिल कर लीजिए। और वो चीज कहां, जो अभी आपने ऑफर डॉक्यूमेंट या ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट में बोला था ना, हम ये काम कर लेंगे, हम ऐसा कर लेंगे, हम ऐसा कर लेंगे, सब कुछ ऑब्लिगेशंस पूरी कर लो जो भी REGULATIONS में लिखी थी और जो भी आपने ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट या ऑफर डॉक्यूमेंट में लिखा था, वो सारी ऑब्लिगेशंस आप पूरी कर लोगे। ठीक है जी, बात समझ में आ गई। मैंने बहुत सिंप्लीफाइड तरीके से notes बनाने की कोशिश की कि लास्ट मोमेंट पे आप खड़े हो गए ना एग्जाम के बाहर, आप मेरा पूरा Drafting, पूरा GOVERNANCE, पूरा आरसीडी मेरे notes से ना उठा के ऐसे पढ़ लोगे तो कॉन्फिडेंस आ जाएगा। सर ने बताया था, मैं एश्योरेंस दे रहा हूं। ये बहुत मेहनत की है, बहुत मेहनत सोच सोच के कहां से क्या कनेक्टिविटी करूं कि आपके माइंड में सेट हो जाए। अच्छा, अगर बीच में वीडियो रुक जाती है, बीच में वीडियो अगर आपको बफरिंग करती है तो शोर मत मचाना। बाहर बारिश का मौसम है, बारिश की वजह से रेनी सीजन है, वाईफाई डिफॉल्ट कर सकता है। अगर ऐसा होता है, मैं आपकी क्लास कोशिश करूंगा दोबारा, फिर भी नहीं होता है, मैं अपनी कंटिन्यूटी में क्लास रिकॉर्ड करूंगा और रात को ही अपलोड कर दूंगा। मैं कंटिन्यूटी में क्लास रिकॉर्ड करूंगा और रात को ही पूरी अपलोड कर दूंगा, टेंशन मत लेना, रात को करके सोऊंगा, ठीक है। अगर ऐसा होता है तो पहली बात तो जैसे आज जीआईजीएल में हो चुका है तभी मैं आपको दोबारा बोल रहा हूं। लीड मैनेजर इंश्योर करेगा, किस चीज को इंश्योर करेगा, that all information जो भी कंटेंट है ना सर ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट में या ऑफर डॉक्यूमेंट में, ओडी का मतलब ऑफर डॉक्यूमेंट में, नोट, और सर जो भी पर्टिकुलर्स उसमें डाले गए हैं, देखो जो भी इंफॉर्मेशन डाली गई है पहली बात, दूसरी क्या इंश्योर करेगा सर, जो भी उसमें पर्टिकुलर डाले गए ना related to audited financial statement के जो भी डाले गए हैं या जो भी इंफॉर्मेशन डाली गई है सर किसके अंदर डाली गई है, ऑफर डॉक्यूमेंट या ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट में, वो 6 महीने से ज्यादा पुरानी नहीं है, पिछले 6 महीने तक की है। अगर उससे ज्यादा पुरानी है तो आपको दोबारा से अपने अकाउंट्स को ऑडिट करवाना पड़ेगा, लेटेस्ट इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी सर। मैक्सिमम 6 महीने, कब से 6 महीने?
इश्यू ओपनिंग डेट से। जब आप इश्यू ओपनिंग डेट करोगे ना, उससे पिछले छह महीने। Thanks Nikita Sharma, thanks. तो ये समझ में आया? मुझे एक बार कंसेंट दे दो सर, ये रेगुलेशन नंबर 24 समझ में आ गई कि आप क्या बताना चाहते हो सर, क्या इंपॉर्टेंट DISCLOSURE देना है, सारे बच्चों को समझ में आ गया। मुझे आंसर करो फटाफट से, मुझे आंसर करो। हाँ समझ में आ गया, क्योंकि ऐसा ना हो ना कि मैं भाग रहा हूं आगे, मैं 10 मिनट ज्यादा लगा दूंगा आपकी, यहां लगा जाओ, ये फील्ड है आपकी, यहां प्रैक्टिस कर लो, क्योंकि एग्जाम में अगर कोई भी लैकुना रह गया ना, कहीं कमी रह गई तो वहां स्कोप नहीं बचेगा, यहां मैं टाइम लगा दूंगा। चलो जी, अब देखो बोला गया है, देखो लो में करने, एक तो मैं आपको बता दूं, शायद आप लोग अपडेट हो या ना हो, पहले ना हर जगह, पहले हर जगह एलओडीआर, सॉरी आईसीडीआर के अंदर यहां पे वर्ड रजिस्टरिंग, रजिस्टरिंग और फाइलिंग था, रजिस्टर करवाना या फाइल करना। क्या मैं बोल रहा हूं सर, जहां भी वर्ड फाइलिंग था, रजिस्टरिंग और फाइलिंग है। क्या बोल रहा हूं मैं भी आपको, एक सेकंड, अगर कहीं पे लिखा है, मैंने, मैंने ऑल्दो अपडेट कर दिया अपनी बुक पूरी की पूरी, देखो मैंने अपडेट कर दिया, मैंने डिलीट कर दिया वो सारी चीजें, अगर कहीं पे होगी रजिस्टरिंग वर्ड मैंने काट के मैंने अपनी बुक अपडेट कर, देखो एक जगह आएगा, रुको, देखो ये यहां वर्ड है ना, जैसे रजिस्टरिंग लिखा है, ऑल्दो मैंने ठीक कर दिया, एक जगह गलती थी, मैंने उसको रखा कि मैं क्लास में काट के ठीक करूंगा। देखो वर्ड लिखा है आफ्टर रजिस्टरिंग, अब जहां भी वर्ड रजिस्टरिंग है ना, वहां हर जगह वर्ड क्या कर दिया है, या जहां पे भी रजिस्टरिंग और फाइलिंग लिखा था, दोनों वर्ड लिखे थे और लगा के, तो लो मेकर ने वहां से रजिस्टरिंग वर्ड डिलीट कर दिया है। अपने फंडिंग वाले टीचर से पूछ लेना सर ऐसा क्यों किया है, क्योंकि बहुत लंबा लॉजिक है, मैं यहां नहीं बता पाऊंगा उस चीज को, ठीक है। रजिस्टरिंग वर्ड को डिलीट करके कहीं पे भी एग्जाम में आपको रजिस्टरिंग वर्ड नहीं लिखना, एग्जाम में क्या वर्ड लिखना है जी, फाइलिंग। समझ में आ गया मेरी फैमिली के बच्चों को? आगे बढ़ते हैं जी। सर अब हुआ क्या, आईपीओ लाने से पहले आप फाइल करोगे, अब रजिस्टर वर्ड नहीं है, आप फाइल करोगे ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट और ऑफर डॉक्यूमेंट। तो जिस भी बुक में आज भी रजिस्टरिंग लिखा हो, आपके पास पुरानी बुक हो, तो हर जगह इस चैप्टर में आईसीडीआर में जहां भी रजिस्टरिंग वर्ड है वहां फाइलिंग कर लेना। वो लेटेस्ट अमेंडमेंट थी, लेटेस्ट का मतलब जून में भी आनी थी तो अगस्त में तो आएगी आएगी। Prior to making an IPO, sir IPO लाने से पहले ये ड्यूटी बनती है किसके सर, इशूअर की। और इशूअर खुद से तो नहीं करेगा कंपनी, किसी एक्सपर्ट को लेगा। अब एक्सपर्ट कौन है जी, वो लीड मैनेजर, उसी के कंधों पे सारा भार सौंपा जाएगा कंपनी के इशू को लाने का। जैसे कंपनी को बनाने का प्रमोटर पे सौंपा जाता है ना, तो मान लो कंपनी के पास पैसा लाने का उसके घर के जो मेल मोस्ट मेल मेंबर होगा ना, एक तरह से वो बन जाएगा ये। मान लो सारा कमा के लाने का हक उसका। मैं किसी गर्ल को टारगेट नहीं कर रहा हूं, किसी आज के दिन तो लेडी मैं बोल सकता हूं जेंट्स से भी ज्यादा अर्न करती है, सब बराबर हैं, कोई इनइक्वालिटी किसी के बीच में नहीं है और सब बराबर है। इवन आप जेंट्स से ज्यादा फोकस करके काम कर सकते हो। मैं अब किसी जेंट्स को या किसी मेल पर्सन को डिफीट नहीं कर रहा हूं, तो प्लीज सब बराबर हैं। तो बोला गया जैसे मान के चलो करता है ये एक कंपनी का, जब कंपनी को इश्यू करने हैं शेयर्स, मान के चलो।
अब इसकी ना तीन कॉपी कंपनी को आईपीओ लाने से पहले, बहुत ध्यान से सुनना, थ्री कॉपीज किसकी, ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट की तीन कॉपी हमें किसको भेजनी है, सेबी को। और सिर्फ सेबी को मत भेजो जी, सेबी को भेजते ही है ना, ये तीनों कॉपी हम स्टॉक एक्सचेंज को भी भेज देंगे। क्या बोल दिया, सेबी को भी भेज दो, तीन कॉपी भेजनी है जी, सेबी को भेज दो। और सेबी को भेजते ही साथ साथ ना थोड़ी देर बाद ही तो उस हम क्या करते हैं, सेबी को ना मेल करते हैं, लेटर देते हैं और उसी टाइम में ना स्टॉक एक्सचेंज को भी दे देते हैं। अच्छा सर, आपने कहां से बोल दिया मेल करते हैं, लास्ट में लिखा है सॉफ्ट कॉपी भी देनी है। तो जो भी सेबी को हमने ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट या फाइनल ऑफर डॉक्यूमेंट देंगे ना, उनकी कॉपी भी सॉफ्ट में भी जाएगी और इसके ड्राफ्ट की तो तीन copy sir draft offer document की plus fees sir as per schedule four में जिस तरीके से ऑफर डॉक्यूमेंट का वे बताया गया है, एज पर शेड्यूल थ्री फीस जिस तरीके से बताई गई है, सेबी को हम भेज देंगे, सेबी को हम भेज देंगे। अब उसके बाद मैं बताऊंगा अगले रेगुलेशन में, यहां मैंने स्टार इसलिए लगा के छोड़ा है सर, अगले रेगुलेशन में बताऊंगा, अगले रेगुलेशन में बताऊंगा कि ये फिर आगे का फंक्शन क्या होगा। बताने को मैं बता देता हूं सर, ये अपनी साइट पे, अपनी वेबसाइट पे डाल देगा सेबी और 21 दिन के लिए कम से कम डालेगा, twenty one, 21 डेज के लिए डालेगा और पब्लिक कमेंट के लिए डालेगा, पब्लिक इसके ऊपर अपने कमेंट कर दो। और सर अगर सेबी को क्यों दे गए सर, फीस भी देगा शेड्यूल थ्री में, प्लस में सर सर्टिफिकेट भी देगा कंफर्म, ऐसा सर्टिफिकेट जो इसके और कंपनी के बीच में एग्रीमेंट हुआ था। लीड मैनेजर अपॉइंट कैसे हुआ भाई, आपकी अथॉरिटी क्या है, एक तरह से जो लेटर ऑफ जो एग्रीमेंट कंपनी के बीच में और मैनेजर के बीच में होता है ना, वो दे देगा। Certificate confirming the agreement between the issuer और द लीड मैनेजर, वो फीस, ऑफर डॉक्यूमेंट की तीन copy, soft copy, DD certificate, DD certificate का मतलब था ड्यू डिलीजेंस सर्टिफिकेट, हम किसको form way of the schedule five के अंदर वे बताएगा। अभी ऊपर कनेक्टिविटी करवाई थी ना रेगुलेशन 24 में, वही वाला है ये। प्लस सर अगर कंपनी, मैंने आपको पहले बताया था ना सर क्या इशू करना है, कन्वर्टिबल डेट इंस्ट्रूमेंट। मेरी फैमिली का कोई बच्चा क्या पता उनको याद हो या ना हो, फिर बाद में बोलेगा सर वहां कन्वर्टिबल कहां से आया, क्या पता कोई नालायक बच्चा बैठा हो आईसीडीआर याद ही ना हो। तो सर कन्वर्टिबल इंस्ट्रूमेंट भी आईसीडीआर डील करता है इशू का। तो बोला गया अगर कन्वर्टिबल इंस्ट्रूमेंट इशू करते हो तो जो ड्यू डिलीजेंस सर्टिफिकेट इशू किया जाएगा डिबेंचर ट्रस्टी फॉर्म बी के अंदर, यहां फॉर्म ए था, यहां फॉर्म बी के अंदर शेड्यूल फाइव सेम है, डिबेंचर ट्रस्टी से भी सर्टिफिकेट ले लेंगे सर, सारा कुछ प्रॉपरली चल रहा है कंपनी में। मुझे लगता है सर समझ में आया। देन सर मैंने यहां डाल दिया पॉइंट नंबर थ्री आएगा, मतलब सर जैसे इसको भेजा ना, also submit to along with किसको सबमिट कर देंगे सर, स्टॉक एक्सचेंज को। क्या क्या सबमिट कर देंगे जी सर, आप जितना करते हो वो कोई फैकल्टी नहीं करते, हैट्स ऑफ टू यू। मतलब मैं बोल रहा हूं सर, मैं अपना बेस्ट दे रहा हूं, मैं अपनी कोशिश कर रहा हूं, जो मैं अपने टाइम में से निकालूं, मैं अपना बेस्ट दे रहा हूं। अब अच्छा आपको लग रहा है नहीं लग रहा मुझे नहीं पता, बट मैं अपना दिल निकाल के दे रहा हूं, मैं अपना सब कुछ अपनी मेहनत दे रहा हूं सर। अब आप लोगों के ऊपर डिपेंड है वो।
अब देखो क्या होगा, अलोंग विद सर इसके साथ ना अगर हम स्टॉक एक्सचेंज को भेजेंगे तो एक एडिशनल चीज भेजनी है। अब एडिशनल चीज क्या भेजनी है सर? हमारे प्रोमोटर्स की डिटेल्स। अगर प्रोमोटर बॉडी कॉर्पोरेट है तो अलग बात होगी, अगर प्रोमोटर इंडिविजुअल है तो अलग बात होगी। सर प्रोमोटर अगर इंडिविजुअल है, पहले सुन लो, पैन नंबर सब बच्चों का होगा, मुझे लगता है सब बच्चों ने बनवा ही लिया होगा, बनवा लो नहीं है तो। बैंक अकाउंट नंबर, क्या पता आप प्रमोटर बनने वाले हो, सीएस बनते बहुत बड़ा प्रोजेक्ट आ जाए आपके हाथ में। पासपोर्ट नंबर, पासपोर्ट का नंबर, प्रोमोटर अगर इंडिविजुअल है। सर अगर प्रोमोटर कॉर्पोरेट बॉडी की फॉर्म में है, बन सकता है प्रोमोटर बॉडी कॉर्पोरेट की फॉर्म में। PAN number, CRN number, corporate registration number उसका, प्रोमोटर का, अपना नहीं प्रोमोटर का। कोई पता लगा बच्चा एग्जाम में बोले सर इशूअर का, प्रैक्टिकल लाइफ में कभी ट्रेनर को बोले सर इशूअर का, नहीं, प्रोमोटर का। Address of the ROC, sir जो भी आपका प्रोमोटर का रजिस्टर्ड है ना जिस आरओसी में, वो बताना है, और बैंक अकाउंट नंबर बताना है जी प्रोमोटर का। तो ये वहां ना एक डॉक्यूमेंट बढ़ जाएगा सीआरएन नंबर। तो ये सारी चीजें प्रमोटर अगर बॉडी कॉर्पोरेट की फॉर्म में है तो ये हम स्टॉक एक्सचेंज को साथ में फाइल कर देंगे। सर फिर फोर्थ पॉइंट बोलते हैं अजय राणा क्लासेस। <laughs> ये कौन है जी अजय राणा क्लासेस? आप क्लासेस लेते हो कोई बच्चों की? चलो, तो may specify changes within thirty days. और अगर आपने सेबी को क्यों भेजा है भाई, आप दादाजी हैं, सेबी हमारे दादाजी हैं, जो घर का कार्ड बनता है ना, शादी होने वाली है, आईपीओ होने वाला है, शादी है, बहुत सारे लोगों ने पैसे देके जाने हैं एनवलप, लड़की की शादी कर रहे हैं, बहुत सारे लोग आएंगे, वह खाना खाएंगे और पैसे देके जाएंगे ना, तो वही मान के चलो जो पैसे आने हैं ना, तो कार्ड प्रिंट होना है घर का, तो वो बोला गया कि क्या घर के बड़ों से अप्रूवल नहीं लेंगे सर, इस कार्ड में किन किन का नाम डलवाएं, क्या क्या टाइम फिक्स करें। तो वो कार्ड बना तो लिया, एक सॉफ्टवेयर में कार्ड बना लिया, उसका एक print out black and white page में निकाल के आप अपने घर के बड़ों को दादाजी के पास लेके जाओगे ना, दादाजी के पास लेके जाओगे, सर एक बार चेक कर लो दादाजी इसके अंदर क्या गलती है। तो यहां मैं सेबी को एक दादाजी या फादर मान के चल रहा हूं कि हर कंपनी का, हर लिस्टेड कंपनी का वो एक सर्वोपरि है। जैसे कॉन्स्टिट्यूशन हमारा संविधान है, हर एक लिस्टेड कंपनी का संविधान है सेबी, ठीक है ना जी। तो हर एक लिस्टेड कंपनी का संविधान है सेबी। तो उनके पास क्यों लेके जाते हैं सर? आप अपने इसके ऊपर अपने रिकमेंडेशन करो, ऑब्जर्वेशन करो, कोई हम बच्चों से गलती हो गई तो चेंज करवा दो सर, बाद में मत बोलना गलती कर दी, कभी बाद में भिनकते रहो सर, हजार दो हजार कार्ड प्रिंट हो जाएंगे, उसके बाद रोने से क्या फायदा होगा, पहले बता दो ना क्या गलती कर दी हमने। तो जो चेंजेस करने हैं, जो भी उसके अंदर आपको ऑल्ट्रेशन करवानी है, जो ऑब्जर्वेशन देनी है, अभी दे दो सर। आपको तीस दिन का टाइम दिया जा रहा है लो में, अगर आप तीस दिन तक चुप रहे ना, हाँ दे देंगे दे देंगे, तीस दिन तक चुप रहे, नालायक तो चुप रहो, मैं नालायक नहीं बोलेंगे सॉरी, मतलब तो चुप रहो आप, कोई बात नहीं, हम मान लेंगे कि ये सही है, बात ध्यान से। और सर जैसे ही आपके पास जाएगा सेबी के पास, तो अगली रेगुलेशन इसका आंसर देगी, इक्कीस दिन तक वो उसको देख सकता है, और अपने और भाईचारों से, भाई दादाजी के भी तो भाईचार होंगे ना, और, और जो भी लोगों को आना होगा, भाई बहुत सारे लोगों को बुलाना है शादी में, तो उनसे पूछेगा बताओ भाई तुम्हारे बच्चों का नाम, कहने का मतलब क्या है, पब्लिक से कमेंट लेगा, भाई आप भी अपने कमेंट दे दो, कुछ गलत लग रहा हो तो, और भाईचारों से कमेंट लेगा, गांव के लोगों से कमेंट लेगा, क्या करना चाहिए, लड़की की शादी यहीं करनी चाहिए वहां जाकर करनी चाहिए, तो सबसे पूछेगा। तो ये चीज समझ में आ गई। अब देखो क्या होगा, इसमें फिफ्थ पॉइंट मैंने डाला, मैंने डाला है, हो सकता है ऊपर नीचे आपकी रेगुलेशन में हो जाए। बहुत शानदार तरीके से ड्राफ्ट किया है ये notes, इतना जबरदस्त माइंड में सेट कर दूंगा इस क्लास के बाद ना कोई बच्चा मेरी फैमिली का ये नहीं बोलेगा सर अब मुझे तो आता ही नहीं है ये चैप्टर। ये चैप्टर आपके टिप्स पे, सेवन चैप्टर टिप्स पे, फिफ्थ चैप्टर टिप्स पे, पूरा GOVERNANCE आज के बाद डर खत्म है आपका। तो the issuer and the lead manager, sir जो इश्यूअर है और जो लीड मैनेजर है, कैरी आउट सच चेंजेस। अब जब SEBI ने 30 दिन के अंदर अंदर कोई चेंजेस बोल दिए तो ये ड्यूटी बनती है, शैल वर्ड है, शैल डिस्क्राइब करता है सर ड्यूटी, मैंडेटरी मतलब आपको करना ही करना है। सर कंपनी यानी इश्यूअर और जो मैनेजर है वो उनकी ड्यूटी बनती है, जो भी चेंजेस SEBI ने बताए ना, जो भी ऑब्जर्वेशन SEBI ने बताई, वो सारे के सारे चेंजेस कर ले, मेड, मेड आउट चेंजेस किसमें sir, in draft offer document. कहां करेगा sir, in draft offer document, draft offer document shall submit किसको करेंगे सर, SEBI को, शैल सबमिट टू SEBI. और सर साथ में क्या देंगे, और साथ में ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट में क्या करेंगे, अपडेटेड ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट, जो अपडेट कर दिया है ना, अब जो पहले कॉपी भेजी थी ना, बच्चा बोलेगा सर कितनी कॉपी, एज सच लो कुछ नहीं बोलता, मैं प्रैक्टिकल लाइफ में इसकी 3 कॉपी यूज करता हूं, तो 3 कॉपीज इसकी भी कर देंगे, एज सच लो साइलेंट है, कभी आप बोलो बाद में। फिर highlighting all the changes, plus sir जो भी आपने चेंज बोला था और जो भी हमने चेंज किया ना उसको हाईलाइट कर दो। लो जी ड्राफ्ट है ये भी एक तरह से ड्राफ्ट, अपडेटेड ड्राफ्ट, सर लो जी फाइनलाइज हो गया। क्यों जी, अभी तो पब्लिक कमेंट आने रहते हैं, क्या पता उससे पहले सभी बोल दे, लो जी हमने अपनी तरफ से फाइनल कर दिया, अब इधर ध्यान देंगे। फिर क्या होगा जी, पहला पॉइंट तो ये था, second point then file offer document. Sir अब मान लेंगे SEBI के पास भेज दिया, जो भी आपने गलती बताई थी फाइनल है, देन फाइनल ऑफर डॉक्यूमेंट किसको भेज देंगे, to the ROC appropriate authority. अब बोला गया है किसी और अथॉरिटी को भी भेजना है तो उनको भी भेज देंगे, इनकम टैक्स जिसको भी भेजना है अथॉरिटीज को उनको भेज देंगे। एल्स सर बाद में, then बाद में भेजेंगे सर इन लोगों को, पहले SEBI को फिर इनको। देन थर्ड पॉइंट क्या बोलता है, प्रोम्प्टली आफ्टर आरओसी, जैसे आप आरओसी को भेज दोगे, देखो एक बात ध्यान से, थोड़ी सी मिस्टेक हो गई मेरे से फ्लो में बोलने में, ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट SEBI को भेज दिया अपडेट करके, फिर आप फाइनल ऑफर डॉक्यूमेंट, ध्यान से सुनो, फाइनल ऑफर डॉक्यूमेंट आरओसी को भेज दोगे और जो भी और अथॉरिटी होगी उसको भेज दोगे। देन जैसे आपने फाइनल, देखो वर्ड है फाइल, ऑफर डॉक्यूमेंट वर्ड है, ऑफर डॉक्यूमेंट मतलब फाइनल ऑफर डॉक्यूमेंट की बात हो रही है। सर जैसे आपने आरओसी को भेजा ना, आरओसी को भेजते ही देन आफ्टर आरओसी उसकी कॉपी ऑफर डॉक्यूमेंट की हम SEBI को और स्टॉक एक्सचेंज को फाइल कर देंगे। देखो वहां तो अपडेट करके दिया था, देन इसकी कॉपी दे देंगे। वन नेशन वन टीचर वाली फीलिंग आ रही है आपको देखकर sir, your efforts for us very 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 useful, thanks Sonam, thanks. मतलब और मतलब मुझे पर्सनली ये लगता है कि वन नेशन वन टीचर बोलना, मतलब मुझे नहीं पता दुनिया में कौन कौन बैठा है, मेरे से भी बहुत ज्यादा मेहनत करने वाला बैठा होगा, but thanks to you people कि आप लोग मेरे को शेयर करते हो, आप हर ग्रुप में मेरे बारे में बोलते हो कि सर से ले लो, सर से रिवीजन लेक्चर्स ले लो, बहुत अच्छे चल रहे हैं, notes अच्छे चल रहे हैं, और आप तो मुझे पर्सनली भी रिकमेंड करते हो सोनम, मतलब मैं तो आपको पर्सनली भी बहुत टाइम से जानता हूं, तो मतलब आप लोगों की वजह से ही मैं हूं, हम लोग आप लोगों की वजह से ही हैं। अगर आप लोग हमसे मुंह मोड़ जाओगे या नाराज हो जाओगे तो मेरे पास कुछ भी नहीं होगा। You are the मतलब closest share, share holder of our, share holder नहीं बोलूंगा, स्टेक होल्डर हो आप हमारे, मतलब सबसे क्लोजेस्ट जिसको बोलते हैं ना हर्ट हो, तो वो बच्चे ही लोग हो आप लोग। मतलब आपको मैं कभी नहीं चाहूंगा नाराज करना, बट आज कोइंसिडेंटली ऐसा हुआ कि हर लेक्चर में ना इक्का दुक्का बच्चा ऐसा आ जाता है जो मूड ऑफ करता है, बट अब मैं बहुत खुश हूं, मैं अपने फुल जियो जान से पढ़ा रहा हूं आप लोगों को, ठीक है। और मैं इसी तरीके से पढ़ाता रहूंगा जब तक, जब तक है गले में जान। तो सेबी को और स्टॉक एक्सचेंज को भेज देंगे, ठीक है। तो ये मेरा वे फंडिंग पढ़ाने का होता था। पहले मैं फंडिंग में ऐसे खो जाता था, मतलब तीस तीस पैंतीस पैंतीस घंटे आईसीडीआर, चालीस चालीस घंटे एलओडीआर, ये मेरा वे होता था। बट ठीक है, मैंने वो सब्जेक्ट थोड़ा सा होल्ड पे डाल दिया है, तो बाद में कभी फ्यूचर में होगा तो देखेंगे, बट अभी मैं नहीं पढ़ाता हूं उसको। ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट और ऑफर डॉक्यूमेंट की सर सॉफ्ट कॉपी भी सेबी को देंगे, इसकी सॉफ्ट कॉपी भी सेबी को देंगे। समझ में आ रही है बात? तो सर इसकी सॉफ्ट कॉपी हम सेबी को देंगे, जो मैंने ऊपर आप लोगों को पहले बता दिया सर उसकी सॉफ्ट कॉपी भी जाएगी, वो सारा कुछ मैंने आपको बताया। डन ना? तो रेगुलेशन नंबर 25 भी क्लियर हुई मेरी फैमिली के बच्चों को। चलो जी सर, रेगुलेशन नंबर 26 आई, उसने क्या बोला? ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट है और जो ऑफर डॉक्यूमेंट है to be available to the public, sir वो पब्लिक को अवेलेबल कर देंगे। ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट है या जो ऑफर डॉक्यूमेंट है to be available to the public, sir file कर दिया फाइनल। अब मेरा क्वेश्चन आप लोगों से है, बच्चा आंसर देगा, सर हम पब्लिक को फाइल कब करते हैं जनरली? मतलब हम जैसे हमने आरओसी को दे दिया, सेबी को दे दिया, स्टॉक एक्सचेंज को दे दिया, जनरली कितने दिन का मिनिमम गैप रखते हैं, मिनिमम कितने दिन का गैप रखते हैं और मैक्सिमम कितने दिन का गैप रखते हैं? भाई मैं कंपनी लोगों के तरीके से नहीं पूछ रहा हूं, प्लीज जो है बस मैं टू द पॉइंट रहना चाहता हूं फिलहाल, इंटरप्रिटेशन करते हैं फंडिंग में। अभी मुझे बता दो मिनिमम कितने दिन का गैप रखें कि सर इतना आरओसी को मान लो, आज हमने मान लो फर्स्ट अगस्त है मान लो, और अब मुझे फाइल करना है सर आरओसी, आरओसी को कर दिया मैंने फर्स्ट को, स्टॉक एक्सचेंज को कर दिया और हमने सेबी को कर दिया। अब कितने दिन का मिनिमम गैप रखें और मैक्सिमम कितने दिन का गैप रखें सर जो हम ये final offer document public domain में लेके आए? फटाफट मुझे आंसर दो, चलो मुझे आंसर दो फटाफट से आंसर दो, बिना पढ़े आंसर दो, रिवीजन चल रही है नलायको कोई मैं यहां तुम्हें मतलब डिटेल वाला लेक्चर वाला फील जरूर आ रहा होगा, बट ये मेरा डिटेल नहीं है, डिटेल बहुत अलग होता है मेरा, बहुत अलग होता है मेरा डिटेल। तो एक आंसर आया मेरे पास फरीन जी का 21 डेज। मैंने पूछा है कितने दिन में पब्लिक को देंगे ऑफर डॉक्यूमेंट, कितने दिन में पब्लिक को देंगे?
No sorry two days. वाह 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 भाई, कहां पढ़ लिया है टू डेज? मैं मुझे मुझे एक बार ये बता दो, पब्लिक को देंगे मतलब पब्लिक को देंगे कितने दिन में देंगे? टू डेज, ठीक है। तो within two days public announcement कर देंगे हम। क्या देखो, चलो स्टार्टिंग से चलते हैं। सर SEBI यानी जो हमारा बोर्ड है, shall make public issue, public को। अब जो SEBI को हमने भेजा था ना वहां, मैंने बताया था कि मैं बाद में बताऊंगा, रेगुलेशन नंबर 26 आ गई। रुको रुको ध्यान से, रुको रुको, अब समझो समझो चीजों को। अब ऑल्दो मैंने क्वेश्चन कुछ और पूछा था और इंटेंशन कुछ और थी पूछने की, कोई बात नहीं सर, कंफ्यूजन हो गई, कोई दिक्कत नहीं है, इधर ध्यान दो। सर जो हमने SEBI को फाइल किया था ना ड्राफ्ट की तीन कॉपी, अब SEBI क्या करेगी उसको? SEBI पढ़ती रहेगी बैठ के। सर SEBI उस ड्राफ्ट ऑफर डॉक्यूमेंट को फॉर कमेंट के लिए कहां भेज देगी? एटलीस्ट 21 दिन के लिए, जब आपके पास आया उसी टाइम 21 दिन के लिए कहां डाल देगी sir? Hosting it on website. किसकी? सिर्फ अपनी SEBI की पे भी बोल देगी, स्टॉक एक्सचेंज को भी बोलेगी, लीड मर्चेंट बैंकर को भी बोलेगी, मैनेजर को भी बोलेगी, सर सारे के सारे लोग अपनी वेबसाइट पे डालो, नलायक सारे बच्चे सारे वहां डालो अपनी अपनी वेबसाइट में। मैं बोलता हूं ना, जैसे मेरे पोस्ट को वैसे तो मैं बोलता नहीं, बट बोलना चाहिए कि जो भी रिवीजन क्लास का मैं डालता हूं वो सारे बच्चे अपने अपने व्हाट्सएप स्टेटस लगाया करो। इसी तरीके से बोला गया है कि जो भी बच्चा देख रहे हैं ना एक बार, अब उसकी ड्यूटी बनती है औरों को बताना कि सर आज ये इस सब्जेक्ट की इस चीज की क्लास होनी है, आ जाओ फटाफट आ जाओ। तो वही चीज बोली जा रही है। SEBI को अगर मैं बोल रहा हूं सर मैं पैसे लेने वाला हूं, मैं इशू लाने वाला हूं, तो क्या करो, 21 दिन के लिए अपनी वेबसाइट पे लगाओ, लीड मैनेजर की वेबसाइट पे लगाओ, स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट पे लगाओ, और 21 दिन तक वेट करो क्या कोई कमेंट आ रहा है। कब से? From the date of filing. Sir जिस दिन से आपने फाइल किया है, जिस दिन से रिसीव हुआ एक तरह से SEBI को, उस दिन से 21 दिन। समझ में आ गई? फिर क्या बोल रहे हैं सर, ये आपको समझ में आया कि सर ये SEBI को डालना है। फिर बोल रहे हैं इशूअर को भी कुछ करना है sir, issuer shall within two days, दो, दो दिन, वर्किंग डेज नहीं है, two days also make, also, also मतलब ऊपर वाला तो होगा ही होगा, और क्या करेगा, पब्लिक अनाउंसमेंट करेगा सर। पीए, ये वो पब्लिक अनाउंसमेंट टेक ओवर वाले नहीं है, पीए करेगा सर किसको, वन इंग्लिश न्यूज़पेपर में, वन हिंदी लैंग्वेज न्यूज़पेपर में, वन रीजनल लैंग्वेज न्यूज़पेपर में, और कहां क्या करेगा सर, इसका न्यूज़पेपर में डाल देगा within two days, public announcement कर देगा सर हम ऐसा कुछ लेके आ रहे हैं। फिर क्या होगा जी, लीड मैनेजर जो होगा ना, लीड मैनेजर, मैनेजर्स होंगे एक से ज्यादा होगा तो, after the 21 days expired, sir जैसे 21 दिन एक्सपायर हो जाएंगे, सारे कमेंट आ गए, उसके पास भी आ गए, SEBI के पास भी आ गए, सबके पास आ गए, लीड मैनेजर अपने कमेंट को और file with the SEBI details of the comments, जो भी उसके पास आए हैं पब्लिक इंफॉर्मेशन, पब्लिक पीए की वजह से, जो भी लीड मैनेजर की वेबसाइट पे आए हैं, बुक में एग्जैक्ट ये लिखा होगा, देख लेना उठा के, क्योंकि मुझे है सारा याद, मैं आपको बता दूं मुझे है सारा रिटेन। देखो क्या करेगा ये, The lead manager manager shall after the expiry of the period stipulated above, above का मतलब 21 डेज, ये मैंने सिंप्लीफाइड करके notes में डाल दिया। File with the SEBI details of the comments received by them, मतलब उसको कैसे पॉकेट में आएंगे उसकी, नहीं वेबसाइट पे डाला था वहां से आएंगे ना पहले वाले पॉइंट में, जो लीड मैनेजर की वेबसाइट पे डाला था, और टू the issuer public, और जो भी हमने पब्लिक में इशू किया था issuer from the from the public, यानी पीए जो हमने पब्लिक में दी थी उससे आए हैं, तो ड्राफ्ट ऑफ डॉक्यूमेंट में डाल देंगे ड्यूरिंग that period जो भी आए हैं कॉन्सिक्वेंशियल चेंजेस और सरप्लस में उसकी वजह से जो भी मुझे चेंजेस करने हैं वो सारी चीज करके मैं SEBI को फाइल कर दूंगा। समझ में आ गई। फिर लीड मैनेजर मैनेजर्स क्या करते हैं sir, copy of the offer document. अब जो सब कुछ अपडेट कर लिया, SEBI ने अपने कमेंट दे दिए, जो फाइनल कॉपी बनी पब्लिक को देगी sir as and when required. जो भी पब्लिक चाहेगा इसकी कॉपी लेना, जो भी पब्लिक में आके बोलेगा सर हमें इसकी कॉपी चाहिए तो उसको रिक्वायरमेंट दे देगी, चाहे तो कुछ चार्जेस भी ले लेगी इस चीज के, जो भी चाहे तो चार्जेस भी इस चीज के ले लेगी। समझ में आ गया। चलो <clears throat> issue related advertisement, अगली बात क्या बोल रहे हैं, इशू रिलेटेड एडवर्टीजमेंट। मैं कह रहा हूं सर मेहनत वाला मोस्टली काम हो गया, अब इशू आपको जब करना है, इशू कब ओपन होगा कब क्लोज होगा उसकी एडवर्टीजमेंट करेंगे। कहां करेंगे सर, रेगुलेशन 43 के अंदर। बीच में गैप आया, 24 25 26 खत्म हो गई है, कभी बच्चा अभी भी उसी पे दिमाग लगा के बैठा हो, 24 25 26 खत्म हो गई है जी। Regulation number 43, the issuer shall after shall shall after filing prospectus, red herring prospectus sir final SEBI को, आरओसी को, स्टॉक एक्सचेंज को करने के बाद जो ऊपर करवाया था आपसे, फिर क्या करेगा, DISCLOSURE देगा सर। अब मैंने यहां से एरो लगाया है, DISCLOSURE देगा किसको सर, DISCLOSURE देगा किसको, shall make pre issue after filing इतना, shall make pre issue advertisement करेगा, तीन न्यूज़पेपर में सेम जो ऊपर पड़ा था, English Hindi regional language newspaper में एडवर्टीजमेंट करेगा, एंड शैल कंटेन, और सर उस एडवर्टीजमेंट के अंदर क्या कंटेन करेगा, शैल कंटेन DISCLOSURE, जो कहां बताए गए हैं, पार्ट ए ऑफ शेड्यूल 10 में। देखो अब इसके बारे में डिटेल ना तो बुक में है और ना ही मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। हाँ ऑल्दो रेगुलर लेक्चर्स में मैं बता देता हूं, बट कोई काम की चीज नहीं है अभी आपके लिए रिवीजन के लिए। तो पार्ट ए ऑफ शेड्यूल 10 के अंदर जो DISCLOSURE बताए गए हैं एडवर्टीजमेंट में DISCLOSURE डालेगा। प्लस में सर इशू ओपनिंग और क्लोजिंग डेट भी डाल सकता है। प्लस में सर एक बात ध्यान रखना, कभी भी इशूअर उसका लीड मैनेजर पब्लिक अनाउंस मतलब सॉरी एडवर्टीजमेंट नहीं करेगा जब तक इशू ओपन रहेगा और जब तक वो क्लोज नहीं हो जा रहा। सर जब तक उसके ऊपर सब्सक्रिप्शन ओपन है, जैसे अब जोमेटो कोई भी एडवर्टीजमेंट नहीं करना ना सर, कोई भी का मतलब ये नहीं कि आप ये बता रहे हो कि मेरा ओपन है, ये तो कर सकते हो। अभी आएगा 3 डेज होगा उसका मिनिमम 3 डेज और मैक्सिमम 12 महीने, अभी आएगा, अगला आएगा पॉइंट उसका, रुक जाओ बताता हूं, अभी 2 मिनट में क्लियर हो जाएगा। तो सर एडवर्टीजमेंट का इसका मतलब ये नहीं कि वो जैसे अब मैं हूं, अब मैं अपना स्टेटस लगा रहा हूं, मैं स्टेटस में बस ये तो लगाऊंगा ना मेरा ओपन खुला है, मेरा क्लोज, मेरा भी पब्लिक ऑफर, ये पब्लिक ऑफर खुला है मेरा, लेकिन उसके अंदर एडवर्टीजमेंट ऐसा कुछ नहीं डालेगा। इवन कंपनी लो तो ये भी बोलता है कुछ जो नीचे ये मेरी स्लाइडिंग चल रही है ना, मेरे कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह है, कोई भी न्यूज चैनल में नहीं डलवाएगा, खुद से ऐसे बैनर्स कुछ भी ऐसे ब्रोशर्स वगैरह नहीं बनवाएगा जिसमें ऐसा कुछ निकल के आए, ऐसा कुछ दर्शाए कि इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करे। क्या अट्रैक्ट करे सर? कि सर हमारा तो ओवर सब्सक्राइब हो चुका है। देखो ध्यान से, इलेक्शन में पिछले दो तीन साल पहले बैन हुई है ये चीज, न्यूज एडवर्टीजमेंट मीडिया को यह बोला गया है जब तक वोटिंग खत्म नहीं हो जाएगी ना, आप पहले से ये रुझान नहीं करोगे पोलिंग कि कौन जीतने वाला है। उससे क्या होगा, हमारा भारत ना, हमारा इंडिया स्पेसिफिकली या पूरा दुनिया में बोलूंगा, हम इंसान क्या है, इंसान क्या, पूरी सृष्टि ऐसे भेड़ चाल है। जानवर में जब एक आगे आगे चलेगा ना, सारे पीछे पीछे चलना स्टार्ट कर देते हैं, उसको फॉलो करना, चाहे वो कहीं भी जाएगा, कुएं में गिरेगा ना, सब वहीं जाके गिरेंगे। तो वही चीज बोली जा रही है सर, वो भेड़ चाल है। अगर आप दिखा दोगे ना कि अरे वाह सर ओवर सब्सक्राइब, अरे बहुत कुछ आने वाला है। अब ये नलायक जो बच्चे स्क्रीनशॉट लगाए जा रहे हैं, हमने वहां लगा दिया, पता है उनको देख देख के दिल जलता है उन बच्चों का जो नहीं भी चाह रहे होंगे ना, अरे यार उसने तो लगा, अब मैं, मैं, मैं क्यों बताऊं मैंने कितना पैसा लगाया, मैं भी लगा के बैठा हूं, क्या पता और लगाया भी होगा, मैं क्यों बताऊं मैं कितने किस किस शेयर में पैसा लगाया। अगर मैं बता दूंगा, आप बच्चे हो, आप उससे अट्रैक्ट होकर आप पैसा लगा दोगे, डूबे तो डूबे, अब मैं हम भी साथ लेके डूबेंगे, नहीं मैं ऐसा नहीं हूं। तो क्या बोला गया गवर्नमेंट ने समझा, सेबी ने समझा, सर आप ऐसी कोई भी एडवर्टीजमेंट नहीं करोगे जिससे ये दर्शाए कि सर हमारे शेयर ओवर सब्सक्राइब्ड हो गए हैं, हमारे शेयर फुली सब्सक्राइब्ड हो गए हैं, सर हमारे ऐसा इंडिकेट करें इन्वेस्टर को कि सर बेस्ट चल रहा है हमारी परफॉर्मेंस, ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे। इससे ये इंप्रेशन आएगा कि इन्वेस्टर वहां पैसा लगा रहे हैं, भाई बहुत बढ़िया चल रहा है। जैसे मैं बोल दूं नलायक टीचर है कुछ पांच सात, वो क्या करते हैं, एक टीचर डालता है थोड़े दिन पहले कि सर मेरे तो ऐप में इतने सब्सक्राइबर हो गए हैं, ऐप में पिछले एक साल में मैंने इतने हजार बच्चे, भाई पूरे सीएस में नहीं होंगे इतने बच्चे जितने तुमने ये डाल दिया कि इतने ऐप के, इतनी ऐप मेरी डाउनलोड हो गई है, इतने बच्चे मैंने पढ़ा दिए हैं, भाई पूरे सीएस फाइनल में नहीं होंगे दस हजार, दस हजार बीस हजार बच्चे सीएस फाइनल में नहीं होंगे जितने आप डाल रहे हो कि मैंने इतने हो गए हैं। तो क्या मैं बोल दूं वो बच्चा देख देख के अट्रैक्ट हो जाएगा, अरे वाह जब इतने सारे बच्चे पढ़ रहे हैं तो मैं क्यों नहीं पढ़ रहा हूं। अब इतना भाई स्ट्रेटेजी वो है, तो लो बोलता है वो गलत है। आप किसी को दिखाओ, जेन्युइन चीजें दिखाओ। अब मैं अपनी वेबसाइट पे बोल दूं, अब मैं कुछ ऐसा चला दूं, ऑर्डर तो दिन में एक आ रहा है और मैं ऐसा चला दूं, आप लोग ऑर्डर करो ना, आपको ऑर्डर आईडी में एक हजार दस, मान लो आप दस दिन बाद ऑर्डर करो, आपको ऑर्डर आईडी में दस हजार बीस, और उस सर के इतने दिन में दस हजार बुक सेल हो गई है। ये चीज ये गलत है। तो जो जेन्युइन है वो है, किसी दिन फंसेंगे तो वेबसाइट ब्लॉक हो जाती है। समझ में आ गई? यूट्यूब पे मैं सब्सक्राइबर ज्यादा दिखा दूं, मैं व्यूज, पेड व्यूज मिलते हैं सौ सौ डेढ़ सौ डेढ़ सौ रुपए में व्यूज मिल जाते हैं, मैं पेड व्यूज दिखा दूं, मेरी क्लास में इतने सारा बच्चा बैठा है व्यू, मैं सब्सक्राइबर पेड करवा के दिखा दूं, ब्लैक हेडिंग करवा के, तो ये चीजें गलत है। समझाने के लिए मैं आपको बता रहा हूं, ऐसी एडवर्टीजमेंट करना जो अट्रैक्ट करने के लिए, इंफ्लुएंस करने के लिए गलत बताइए सेबी ने। समझ में आई? चलो।
Sir regulation number 44, regulation number 44, opening of the issue. अब आया आपका क्वेश्चन का आंसर किशोर मोतवानी, अब आपके क्वेश्चन का आंसर आया जी। सर मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा मिनिमम कितने दिन में इशू ओपन करना है और मैक्सिमम कितने दिन में करना है। सारा बच्चा नलायक बैठा है यहां, सब बच्चे ने फटाफट से notes में नीचे देखा और आंसर दे दिया। मैं क्वेश्चन पूछ रहा था ये, आप आंसर दे रहे हो ऊपर वाले का। मैं फिर चुप रहा, मैंने कहा क्यों बच्चों को कंफ्यूज किया, पता लगा बच्चा आगे पीछे आगे पीछे पलटना स्टार्ट कर दे। हो सकता है मैंने एक, एक पल के लिए सोचा हो सकता है मैंने क्वेश्चन ही गलत पूछा हूं, बट मेरे को याद आ गया मैंने क्वेश्चन गलत नहीं पूछा था, मैंने क्वेश्चन गलत नहीं पूछा था और पूछा भी हो तो ठीक है। मतलब मैं अभी वहां मेरा इंटेंशन थी ये पूछने की कि मिनिमम कितने दिन में सर हम पब्लिक को बता दें, पब्लिक को ऑफर डॉक्यूमेंट दे दें, और मैक्सिमम कितने दिन में दे दें एज पर SEBI, कंपनीज एक्ट की बात नहीं हो रही। अब बताओ मुझे मिनिमम कितना और मैक्सिमम कितना। ऑल्दो मैंने आंसर दे दिया बट फटाफट कमेंट बॉक्स भरो, बताओ मुझे कितना। और जो बच्चा नालायक बैठा ना या जो लाइक नहीं करता वो लाइक करो, लाइक करो फटाफट। देखना लाइक करते जैसे लाइक बढ़ेंगे ना उसी टाइम मेरी आवाज बढ़नी शुरू हो जाएगी, उसी टाइम जोश बढ़ना शुरू हो जाएगा। मैं आपको ये नहीं बोल रहा हूं, मेरी बातें सुनो, आंसर दो मुझे। किशोर जी बोल रहे हैं सर थैंक यू। अरे करो भाई, आंसर दो मुझे। एक तो मैं बच्चों को बोलता हूं ना किसी को मैसेज नहीं करना, इतना खौफ है, इतना खौफ है, मतलब मैं सच बता रहा हूं, इतना खौफ है बच्चों के दिमाग में कि कहीं मैसेज कर दो और सर गुस्सा करे। <laughs> तो बच्चा लैपटॉप, मैंने को लगता है टीवी में खोल के देखते हैं बच्चे, एलईडी के अंदर देखते हैं अपना। रोहित चौहान आप जेन्युइन हो या, या भाई कोई मतलब वो मुझे नहीं पता, अगर आप जेन्युइन हो, जेन्युइन मतलब स्टूडेंट हो तो आई लव यू टू मेरे ब्रदर, और अगर आप फेक हो तो भी भाई आई लव यू यार, ठीक है। तो एटलीस्ट 3 वर्किंग डेज। किशोर मोतवानी 3 टू 12 वर्क, 3 डेज और 12 मंथ, बिल्कुल सही आंसर आया जी, बिल्कुल सही answer. Jyoti Srivastava you are great. अच्छा तो आप जेन्युइन हो जी, ठीक है। समटाइम पता है क्या होता है, मैं बच्चों को रिप्लाई कर दूं और बच्चा सामने जीआईजीएल के बैच में क्या हुआ पता नहीं, मेरे पास आज भी वो चैट मतलब बच्चों का मैंने स्क्रीनशॉट तो लिया था, मैंने डिलीट नहीं किया वो। एक लड़की, लड़की बोलती आई लव यू सर, मैंने कहा कि यार चलो भाई बीइंग अ स्टूडेंट भाई वो है। उसके बाद सर मैं आपसे शादी, मैंने कहा भाई मेरी तो ऑलरेडी शादी हो रखी है, मेरे सपनों पे पानी फिर गया, ये फिर गया, मैंने कहा तू फेक है, मैंने उसी टाइम हटाया उसको। <laughs> I am final, I am final student, ठीक है जी। फिर रोहित चौहान जन्म।
मिनिमम थ्री वर्किंग डे। चलो जी, चलो चलो। तो देखो the public issue may be open, may be open, चाहो तो बारह महीने में कर लो। सर बारह महीने में नहीं हो पाया तो दोबारा से करो, फिर दोबारा से ड्राफ्ट करो। Sir after at least after, देखो यहां वर्ड लिखेंगे, सॉरी एटलीस्ट नहीं, आफ्टर एटलीस्ट सही लिखा है, after at least three working days, working days लिखो भाई, मैंने स्टार भी लगाया, थ्री वर्किंग डेज, ठीक है जी, बच्चों ने सही लिखा थ्री वर्किंग डेज, और मैक्सिमम बारह महीने सेबी की वजह से। और ऑल्दो यहां लिखा है subject to the provision of companies act, जब बेयर एक्ट जाके पढ़ोगे ना इसका, ऑनेस्टली सब कुछ रटा हुआ है सर, ये मुझे सब कुछ क्रैम है ये, तो वहां लिखा होगा language subject to the provision of companies act. Regulation 25 में जो लास्ट पार्ट आपने पढ़ाया है वो मॉड्यूल में नहीं है, वो हम अपने वर्ड्स में एग्जाम में लिख सकते हैं। डेफिनेटली लिखोगे, जो मैंने बुक में डाला है मान के चलना सब कुछ मॉड्यूल में है, क्योंकि मॉड्यूल आईसीएसआई पूछता रहता है, मैं देख के ही बनाता हूं अपनी बुक, ठीक है। चलो, तो रूबी जी भी हैं आज क्लास में, वाओ ग्रेट। तो from the date of the, sir कब से बारह महीने? अब सवाल ये पैदा होता है सर ये ध्यान रखना बारह महीने कब से? From the date of issuance of observation. अरे अभी बताया था ना सेबी जब ऑब्जर्वेशन इशू करेगा तीस दिन के अंदर अंदर, वहां से नहीं, जब आप फाइनल फाइल कर दोगे सेबी को, स्टॉक एक्सचेंज को, वहां से नहीं, कहां से, कहां से, कहां से सर? बारह महीने यहां से। अ, पारुल मुझे नहीं पता कि आपके पास मॉड्यूल अपडेटेड है या नहीं है, आईसीएसआई अमेंडमेंट करता रहता, बट जो मैंने दिया वो करना जरूर। From the date of, from the date of filing, कब से सर? तीन दिन कहां से देखने हैं सर? जब से फाइनल ऑफर डॉक्यूमेंट आरओसी को फाइल किया, तो दोनों डेटों में डिफरेंस है सर। जब रेगुलेशन 25 में फाइनल फाइल किया था ना आरओसी को, वहां से तीन दिन। सर इस चैप्टर में, में अमेंडमेंट है क्या? बिकॉज मेरे मॉड्यूल में ये सारे रेगुलेशन नहीं है। हाँ अमेंडमेंट्स हैं, अमेंडमेंट्स हैं जी, अमेंडमेंट्स हैं, अमेंडमेंट्स आती हैं, और मैंने मॉड्यूल को प्रिस्क्राइब करके ही बनाया है। हाँ मॉड्यूल में गंदा लिखा हो सकता है, मैंने उसको अच्छे तरीके से फ्रेम करके बनाया। आपको करना है एग्जाम के लिए, जो मैंने notes दिए करना है, आए हुए हैं एग्जाम में क्वेश्चन पहले, ये मत मानना नहीं आए हैं। पहले मॉड्यूल में जो आपके पास होगा 2009 लिखा होगा, अब मॉड्यूल में ये 2018 वाला आ गया चेंज होके, 2018 वाला आ गया है, ठीक है। तो थ्री वर्किंग डेज कहां से लेने हैं जी? जब से फाइनल फाइल किया था आरओसी को, उस दिन से तीन दिन का गैप, उसके बाद खोल लो। और कितने दिन के लिए वो बात एक अलग है, और कितने दिन में मैक्सिमम बारह महीने के लिए। देखो ज्योति, अगर आप आंसर में लिखते हो तो बोलते हैं ना चार चांद लग जाना, खूबसूरती, तो क्वेश्चन में खूबसूरती आ जाती है। जैसे किसी भी सेंटेंस की खूबसूरती, उसके कोमा, उसके फुल स्टॉप लगाते हैं ना, एक, एक इन्वर्टेड कोमास, एक, एक सेंटेंस की खूबसूरती दिखाते हैं, ठीक है ना। तो एक, एक सेंटेंस की खूबसूरती ना ये है।
वो मत जाओ कि आपने रजिस्ट्रेशन रिसेंटली करवाया था तो आपके पास रिसेंटली आएगा पारुल, इस, इस चीज में मत रहो आप। जो आईसीएसआई ने डाला है और जो सप्लीमेंट डाला है ना सारा मॉड्यूल में कुछ समझ नहीं आ रहा है रेगुलेशन में, तभी मैंने अपने आप से रेगुलेशंस डाली हैं। मॉड्यूल की लैंग्वेज जो है ना वो बड़े क्लमजी दी गई है, सब ऊपर नीचे। तो जो मैं पढ़ा रहा हूं पढ़ लो, जो मैं पढ़ा रहा हूं पढ़ लो, एग्जाम में आएगा, आएगा एग्जाम में ये। Post issue advertisement, sir advertise issue हो गया उसके बाद एडवर्टीजमेंट दे रहे हैं रेगुलेशन 51 में, कितने में देंगे सर वो देख लेना आप, क्या क्या उसमें डालना है सर, बेसिस ऑफ अलॉटमेंट क्या किया है सर, रिफंड जा चुका है कि नहीं गया, वो देख लेना आप मॉड्यूल में से, ठीक है। मतलब मॉड्यूल क्या मेरी मतलब ई बुक में से देख लेना, जो भी मतलब इसके लिए बोला गया। देखो ये पोस्ट इशू एडवर्टीजमेंट में ये लिस्ट कितने बेस बेसिस ऑफ अलॉटमेंट है, क्या है क्या नहीं है, ये चीज देखते रहना। क्रेडिट रेटिंग कैसे आई, क्रेडिट कितने में करना है सर, ये सेम तीन न्यूज़पेपर में करेंगे, इंग्लिश, हिंदी और रीजनल लैंग्वेज डेली न्यूज़पेपर में करेंगे। न्यूज़पेपर मॉड्यूल में लैंग्वेज अच्छी नहीं है, मैं तभी अपनी लैंग्वेज में पढ़ा रहा हूं और तभी मैंने notes भी दिए हैं कि हो सकता है मेरी फैमिली का बहुत सारा बच्चा ना मॉड्यूल रेफर कर रहा हूं जिनके पास मेरी बुक ना हो, और बहुत सारा बच्चा एट ए टाइम उनको मेरे बारे में पता चला है। ऑल्दो मतलब मैं बोल रहा हूं बहुत सारा बच्चा GOVERNANCE की बुक परचेज कर चुका है और यूज करता है, बट हो सकता है कि आप लोग जैसे हो आप लोगों के पास ना हो। हाँ मेरे notes से पढ़ लो तो मोर देन एनफ है, बस जो मैंने पढ़ा दिया ना आईसीडीआर ये पढ़ लो, एग्जाम में इतना ही लिखाओ मार्क्स पूरे आ जाएंगे, एश्योरेंस है। सर पोस्ट इशू रिपोर्ट आ गई, ये एडवर्टीजमेंट नहीं है, रिपोर्ट कितने दिन में देनी होती है? सेवन वर्किंग डेज में। सर कब से? जब ये सारी फॉर्मेलिटीज मेनली, मेनली सर जब से finalisation of the issue of allotment या बेसिस ऑफ अलॉटमेंट ना हो जाए, finalisation of the basis of allotment ना हो जाए, rate of the refund of the money, या फिर अलॉटमेंट नहीं हुआ सर एक्सेस में आए थे, या फिर इशू फेल हो गया तो जब से रिफंड ना हो जाए, तो पोस्ट इशू रिपोर्ट आप प्लस ड्यू डिलीजेंस सर्टिफिकेट आप सात दिन के अंदर अंदर फाइनल पोस्ट इशू रिपोर्ट और ड्यू डिलीजेंस सर्टिफिकेट आप फाइल कर दोगे सर, किसको? लीड मर्चेंट बैंकर सेबी को फाइल कर देगा। ठीक है जी, समझ में आया? देखो नम्रता यार, मतलब जो भी है आप देखो ओल्ड सिलेबस में मुझे नहीं पता, देखो मैं ओल्ड सिलेबस का मॉड्यूल मैंने ना ऑनेस्टली बताऊं मैंने नहीं देखा है, तो मैं आपको बोल दूं कि वहां है और नहीं हो, देखो मुझे नहीं पता, आपको चेक करना होगा देखो मॉड्यूल में, ठीक है जी, तो आप चेक कर लेना। चलो जी, मेरे पार्ट पे मेरा पहला चरण हुआ पूरा, एक घंटे अप्रोक्सीमेटली मैंने आपका फर्स्ट पार्ट पूरा किया। और मैं इतना बोलूंगा अगर नहीं भी है या है भी, अब आपने इतना ज्वाइन कर ही लिया है तो अच्छी बात है, मतलब अच्छी चीज है, आप किसी और पेपर में काम आ जाएगा अगर नहीं भी है तो, मुझे नहीं पता है कि नहीं है। समझ में आया सब बच्चों को आईसीडीआर इजी लैंग्वेज में मैंने आप लोगों को सबको समझा दिया सारा का सारा, तो ठीक है, मतलब यही फायदा होता है notes का। अब देखो जी मेरा फेवरेट, और बहुत जल्दी मैं अपने सेकंड पार्ट की तरफ मूव कर रहा हूं, बहुत जल्दी सीआर में, मतलब within a one month, within one month में सीआर में एंटर कर जाऊंगा। जैसे एग्जाम कंप्लीट होंगे टेंथ ऑफ सितंबर तक मैं सीआर में भी एंटर कर दूंगा। तो मेरा फेवरेट है, मतलब जिसको बोलते हैं ना एक दिल, सीपीसी, सीआरपीसी, जनरल लॉ, और उधर से SEBI रेगुलेशन में एलओडीआर, आईसीडीआर और SAST regulation, take over code, merger amalgamation, भाई ये इनमें मेरी जान बसती है। तो ऑनेस्टली मैं बोल रहा हूं, जैसे रेगुलेशन नंबर DISCLOSURE की अगर मैं बात करूं, देखो इंटरप्रिटेशन करने को बहुत कुछ कर सकते हैं इसकी, बट यहां बस जो मैंने चार्ट में दे दिया ना, आप बुक से भी मत पढ़ो, ये मोर देन इनफ है। जो बुक से मत पढ़ो, मोर देन इनफ है ये, मोर देन इनफ। बस एक चार्ट है, सब आपको SEBI SAST regulation DISCLOSURE को लेके मैंने सारे बता दिए। अब इधर ध्यान देगा बच्चा, रेगुलेशन नंबर 29, रेगुलेशन नंबर 30, रेगुलेशन नंबर 31। सर किसको जाएंगे DISCLOSURE? बहुत ध्यान से, रेगुलेशन 44 नहीं है सर मॉड्यूल में। अरे भाई कर दिया तो क्या होगा, एक ही लाइन की तो थी। मैं बार बार बोले जा रहा हूं, मैं बार बार बोले जा रहा हूं भाई निकिता जी, अगर मैंने ये जो वहां एक लाइन में समअप कर दी होगी वो चीज और रेगुलेशन नंबर नहीं डाली होगी, रेगुलेशन नंबर नहीं डाली होंगी, अब वो चीज मैंने पढ़ते टाइम पे ये चीज ऑब्जर्व किया कि ये रेगुलेशन यहां होनी चाहिए, क्योंकि जब तक आपको ऊपर नीचे का समझ में नहीं आया होगा तो नहीं है या है, आपके मैंने कुछ ज्यादा टाइम नहीं लिया और ना ही आपको मतलब मैंने notes में परेशान किया है, सीधी सीधी एक दो लाइन लिखी है। आपको अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ गया तो आप क्या लिख के आओगे फिर? अगर आ गया, मैं कह रहा हूं नहीं है और आ गया तो एग्जाम में, क्योंकि आईसीएसआई, ये बात ध्यान से सुनना, ये प्रिज्यूम करता है कि आप तीनों ग्रुप, तीनों मॉड्यूल एक बार में दे रहे हो फाइनल के, और आप एग्जीक्यूटिव पढ़ के आए हो, प्लस आपने एग्जीक्यूटिव पढ़ा है, और आईसीएसआई ने एग्जाम में पूछ लिया, आप बताओ क्या करके आओगे? अगर मैं नहीं पढ़ाऊंगा, notes में नहीं होगा, क्या आपके पास आंसर होगा? फिर बोलोगे सर ऐसे तो हम सब कुछ पढ़ के जाएं। भाई जो रेलेवेंट है, एक वर्ड, एक, एक रूल पढ़ा जाता है, रूल ऑफ एजस्टम जनरिस, जो सिमिलर क्लास में है ना, वो सिमिलर है, जो स्पेसिफिक है उसके साथ जो जनरल चीजें हैं वो तो पढ़नी पड़ेंगी। एंसिलरी टॉपिक जो मेन टॉपिक के साथ है पढ़ना पड़ेगा। एल्स अगर एग्जाम में आ गया और एग्जामिनर ने ये प्रिज्यूम कर लिया कि आप फंडिंग में तो पढ़ के ही बैठे होगे, सब कुछ ऊपर से जाएगा, सारा कॉन्फिडेंस लेवल जीरो हो जाएगा एक क्वेश्चन में ही, कि सर क्या पता एक क्वेश्चन कर लेते तो और अच्छे मार्क्स आ जाते। अगले एग्जाम में यही सोचते रहोगे बैठे बैठे टैक्स में, ठीक है। तो पढ़ लो इसको जो इसमें डाला गया है, है या मॉड्यूल में नहीं है कोई बात नहीं, बट मैं बोल रहा हूं एग्जाम में आएगा तो बहुत कुछ सोच समझ के ही बोल रहा हूं। मैं कभी भी फालतू फंड की चीज अपनी बुक में नहीं डालता कि मैं बस बच्चों को वो डाल के पढ़ा दूंगा, वो चाहे आपके मॉड्यूल में हो या ना हो, वो इररेलेवेंट चीजें मैं अपनी बुक में नहीं डालता, पूरा मॉड्यूल को माइंड में रख के फ्रेम करता हूं। तो SEBI SAST regulation 2018 क्या बोलती है जी, किसको देते हैं ये DISCLOSURE हम? स्टॉक एक्सचेंज को। और किसको देंगे? टारगेट कंपनी को। देन देखो क्या होगा, हम ये DISCLOSURE किसको देंगे? स्टॉक एक्सचेंज को। हम ये DISCLOSURE किसको देंगे? टारगेट कंपनी को। सर कितने दिन में ये DISCLOSURE हम लोग देते हैं, ये सारी बातें करेंगे। हाँ बिल्कुल ठीक बोल सकते हो सोनम आप, ये मतलब आपने सौ बात की एक बात मतलब ये कर दी, बिल्कुल ठीक किया आपने। तो।
Within two working days, तो विद इन टू वर्किंग डेज आप जैसे ही ये आप ये इस मैं बोल सकता हूं जैसे ही आप इसके अंदर फॉल कर गए ना इस सिचुएशन के अंदर, तो दो दिन के अंदर अंदर टू वर्किंग डेज के अंदर अंदर स्टॉक एक्सचेंज को और टारगेट कंपनी को, then stock exchange target company क्या करेगी, इसको डिसेमिनेट कर देंगी। डिसेमिनेट का मतलब होता है स्प्रेड करना, फैलाना to the public. Sir public कैसे करेगी, अपनी वेबसाइट पे डाल के। कैसे करेंगे स्टॉक एक्सचेंज अपनी वेबसाइट पे डाल के पब्लिक डोमेन में, पब्लिक नॉलेज में ले आएंगे। कितने दिन में, टू वर्किंग डेज में। सर कब कब करना है, बहुत बहुत ध्यान से देखना। ये मैं सिर्फ रेगुलेशन 29 को लेके बोल रहा हूं, कभी बच्चा बोले सबको सर वहां तो सेवन लिखा आपने टू कैसे बोल दिया, मैं रेगुलेशन 29 को लेके बोल रहा हूं अभी आपको, बस इधर ध्यान दे बच्चा। सर यहां DISCLOSURE OF ACQUISITION AND DISPOSAL, DISCLOSURE OF ACQUISITION AND DISPOSAL, बच्चों को पता होगा ना एक्विजिशन का मतलब, एक और तो इतना तो पढ़ा ही होगा, नहीं भी पढ़ा हो तो एग्जीक्यूटिव में सुना होगा, नहीं भी सुना हो तो एक्विजिशन मतलब खरीदना, डिस्पोजल का मतलब बेचना, ठीक है, ठीक है जी, डन डन। इधर ध्यान दो, DISCLOSURE OF ACQUISITION AND DISPOSAL का क्या करना है जी, एनी एक्वायरर एंड पीएसी, देखो किसने खरीदा या किसने बेचा, कोई भी acquirer. Sir what is the meaning of acquirer, वो आप टेक ओवर में जाके डेफिनेशन देखना। एल्स मैं आपको बता दूं, यहां मेनली एक्वायरर का, मेनली एक्वायरर का मतलब क्या होगा, मेनली देखो जो भी पर्सन कंपनी के शेयर्स खरीदता है, अब वो खरीद रहा है खुद से, और यहां मैं बात करूं इनिशियली रेगुलेशन 29 सब रेगुलेशन 1 के पर्सपेक्टिव से, पहली बार भी खरीद रहा है, प्लस में सर अपने PAC person acting in concert जो उसके साथ मिलके खरीद रहा है, सर वो एक्वायर करता है, शेयर्स खरीद रहा है, वोटिंग राइट। देखो बेयर एक्ट में अगर मैं इंटरप्रिटेशन करूं तो अलग जाएगी, यहां करूं तो मैं अलग जाएगी। देखो यहां शेयर की डेफिनेशन ना टेक ओवर के पर्सपेक्टिव से बता रहा हूं, जो बच्चा सेकंड ग्रुप पढ़ रहा होगा वो समझ जाएगा, जिसने सीआर पढ़ लिया होगा, जिसने नहीं पढ़ा होगा ऊपर से जाएगा। But as per take over code share is not equal to voting right, मतलब बोल सकते हैं सारे शेयर्स के केस में वोटिंग राइट हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता, but as per DISCLOSURE requirement share is equal to voting right मान के चल रहे हैं लोग। DISCLOSURE रिक्वायरमेंट के टाइम पे शेयर और वोटिंग राइट एक ही बात है, बट पहले इन लोगों ने माना है कि सर वोटिंग राइट कोई जरूरी नहीं है कि शेयर्स जितने हैं उतने ही वोटिंग राइट हो। कहने का मतलब क्या है कि शेयर सर एक वाइडर टर्म है, हो सकता है ऐसे शेयर जिनमें वोटिंग राइट ना भी हो या कम वोटिंग राइट हो तो वो, लेकिन यहां DISCLOSURE के पर्सपेक्टिव से मान रहे हैं share is equal to voting right. ज्यादा मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा, टेक ओवर जब आएगा तो मैं पढ़ाऊं कभी या आप जहां से भी पढ़े हो, आपको शायद मुझे लगता है फैकल्टी ने पढ़ाया होगा। तो DISCLOSURE रेगुलेशन के पर्सपेक्टिव से अलग मतलब होता है शेयर का, और बिफोर DISCLOSURE अलग मतलब होता है शेयर्स का, ठीक है। अब इधर ध्यान दो, यहां मान के चल रहे हैं आपने या तो शेयर खरीदे या आपने वोटिंग राइट खरीदा है, आपने खुद या आपने अपने पीएसी के साथ मिलके कितना किया है जी आपने, प्रमोटर ने किया है या फिर वो एक्वायरर कौन है, प्रमोटर है या फिर कोई अदर पर्सन है, वो इंडिविजुअल भी हो सकता है और कंपनी भी। कितना किया है सर आपने? एग्रीगेटिंग टू रेगुलेशन 29 सब रेगुलेशन 1 बोलती है 5% और more shares of such target company. अरे वाह नालायक, इन्होंने बोल दिया शेयर्स। अब चाहे आपने वोटिंग राइट खरीदा है, चाहे आपने शेयर्स खरीदा है, बट बाद में बोल रहे हैं आपका उस खरीदने की वजह से या आपके पर्सन एक्टिंग इन कंसर्ट, बहुत बड़ी डेफिनेशन दी है, वो दोनों का मिला लो और आपके पास होल्डिंग 5% या उससे ज्यादा हो जाए। फिर दूसरी बात, अगर ऐसा हो गया तो सर आपको DISCLOSURE देना पड़ेगा, मैं दिखाऊंगा, या फिर और वर्ड है और, जब आप रेगुलेशन 29 सब रेगुलेशन 1 में फॉल कर रहे हो उसी के बाद आप 2 में फॉल करोगे। कैसे सर? होल्ड करता है सर 5% और मोर शेयर्स या वोटिंग राइट होल्ड करता है, एग्जिस्टिंग होल्ड कर रहे हो। देखो मैं क्या बोल दूं, इसके बाद जब रेगुलेशन 29 सब रेगुलेशन 1 के बाद ही आएगा, आप अभी भी होल्ड करते हो आज तभी आप इसके अंदर फॉल करोगे, ट्रिगर करोगे जब आप पहली रेगुलेशन में फॉल कर रहे हो अभी भी, यानी आज भी होल्ड है आपके हाथ में शेयर्स या वोटिंग राइट। नालायकों ने बोला 5% शेयर्स होंगे तभी DISCLOSURE दे दो, फिर बोल रहे खुद ही कि जब आपके पास होल्ड कर रहे हो शेयर और वोटिंग राइट, फिर या तो यहां वोटिंग राइट मत डालते या फिर यहां वोटिंग राइट भी डालते। नालायक है ना बिल्कुल Drafting इनकी मॉड्यूल वालों की। तो यहां बोल रहा है अब आप होल्ड करते हो 5% या उससे ज्यादा शेयर या voting right in the target company shall disclose such holding और वोटिंग राइट। पहली बात तो क्या है सर, आप अपनी एग्जिस्टिंग होल्डिंग को DISCLOSE करोगे, प्लस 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 एंड, मतलब प्लस का मतलब है एंड सब्सिक्वेंट चेंज। सर एक रुपए का भी शेयर खरीदा तो चेंज, आप जोमेटो में खरीद लिया उसके बाद एक रुपए का नहीं, कहां चेंज वो? इफ अगर वो चेंज एक्सीड 2% है, 2% से ज्यादा, एग्जैक्टली इक्वल नहीं, 2% से ज्यादा का चेंज, 2% से ज्यादा का चेंज। कोई भी बच्चा बताएगा कि ऐसी एक्विजिशन को क्या बोलते हैं? ये 2% से ज्यादा के चेंज वगैरह है या 5%। देखो यहां नहीं बोलते, जब रेगुलेशन 3 आप पढ़ोगे एक वर्ड आपने सुना होगा क्रीपिंग एक्विजिशन, एक टाइप से, मैं यहां नहीं बोलूंगा कभी बच्चा मेरी आ, बोल दे क्रीपिंग एक्विजिशन नहीं, जो चेंज आया, जो आपका जो चेंज, जो आप नया परचेज कर रहे हो, तो जो आपने नया परचेज किया ना, जो चेंज आया वो 2% से ज्यादा का है। बच्चा बोलेगा सर चेंज का मतलब तो खरीदना भी हो सकता है, बेचना भी हो सकता है। बिल्कुल सही बोला आपने। मान लो आज आपके पास 6% शेयर है सर, पहले वाले में 6% आप होल्ड कर रहे हो, 6% होल्ड करते हो, अब आपने उसमें से 2% बेच दिया तो भी आओगे सर, आपने उसमें 2% परचेज कर लिया तो भी आप होल्ड करोगे। समझ में आ गई बात? मुझे लगता है समझ में आ गई बच्चों को बात। तो सर अब वो चेंज आया है, चाहे भले ही उस चेंज की वजह से आपकी शेयर होल्डिंग 5% से कम चली जाए, फिर बोला even if such change result in share holding falling below 5%। फिर नालायक बोल रहे हैं, देखो मुझे ना इतनी गंदी क्रीपिंग एक्विजिशन मैंने वो एग्जांपल दिया जैसे वहां आप बोलते हो, मैंने एग्जैक्टली नहीं बोला, मैंने पहले डिस्क्लेमर लिया। देखो नलायकों ने कितनी गंदी Drafting की है। अब फिर यहां बोलते हैं चाहे भले आपकी शेयर होल्डिंग पांच परसेंट से नीचे चली जाए, भले भाई भगवान बचाए ऐसे लोगों से, कोई बात नहीं, जो इन्होंने किया है सर्वोपरि है, आपको फॉलो करना है। बहुत लॉजिक छुपा है इन बातों के बीच में, दो तीन घंटे लग जाएंगे सिर्फ ये वाली बातें समझाने में कि शेयर्स क्या है, वोटिंग राइट क्या है, कहां कहां और शेयर का मतलब है, कहां और वोटिंग राइट है, बहुत कुछ है। बट फिलहाल के लिए बस समझ जाओ, अगर आपका भले उस चेंज की वजह से, देखो ऊपर तो बोला था पांच परसेंट हो सकता वोटिंग राइट या शेयर होल्ड करते हो, फिर बोल रहे हैं जो बेचने की वजह से आपका शेयर पांच परसेंट से कम हो जाए, भाई या तो वोटिंग राइट यहां भी ऐड कर दो, मतलब क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं ये ये जानते हैं भाई, आईसीएसआई जानता है जो मॉड्यूल में, अब पुराने में भी यही था, चेंज सिलेबस में भी यही है और आगे भी यही होने वाला है, आगे भी यही होने वाला है। तो बोला गया भले इस चेंज की वजह से आपका पांच परसेंट से कम चला जाए या आप प्लस कर लो, कोई दिक्कत नहीं होता। अब आगे भी बहुत कुछ होती है इंटरप्रिटेशन, बट नहीं जाना मुझे उसमें, मेरा काम नहीं है। रेगुलेशन ट्वेंटी नाइन सब रेगुलेशन थ्री क्या बोलती है, विद इन टू वर्किंग डेज जो मैंने आपको ऊपर बताया sir, receipt of the intimation जैसे ही मिलेगी किसको, अलॉटमेंट की एक्विजिशन। सर जैसे आपको आ, हो सकता है ये आपको होल्डिंग आईपीओ आया उसकी वजह से अलॉटमेंट हुई है, भाई आईपीओ में एफपीओ में अलॉटमेंट की वजह से आपकी बड़ी, आईपीओ नहीं बोलेंगे सॉरी, एफपीओ की वजह से बढ़ी है, या फिर आपने किसी से प्राइवेटली शेयर खरीदे हैं, मतलब बोलते हैं ना एनएसडीएल सीडीएल, इस पे डीमेट फॉर्म में शेयर परचेज किए हैं, तो जब आपके पास एक्वायर आपने कर लिया, आपके अकाउंट में आ गए, तो जिस दिन अलॉटमेंट है ये है, तो जिस दिन से आपको हो गई उससे दो दिन के अंदर अंदर आप डिस्क्लोज कर दोगे, DISCLOSURE किसको सर, टारगेट कंपनी को और स्टॉक एक्सचेंज को। अब आगे सर टारगेट कंपनी और स्टॉक एक्सचेंज क्या करेगा, इसको फर्दर यहां मैंने डाल दिया सर, इधर ध्यान देगा सारा बच्चा, ऊपर डाला होगा रुको, डिसेमिनेट कर देगा stock exchange forthwith immediately information so received, फैला देगा सर पब्लिक डोमेन में। एक बात ध्यान रखना सर, यहां पूरे DISCLOSURE चैप्टर में, चैप्टर ही मैं वर्ड यूज करूंगा तो टेक और में चैप्टर है, पूरे DISCLOSURE चैप्टर में, पूरे के पूरे DISCLOSURE चैप्टर में सर इधर ध्यान देना बच्चों, अगर आप मान के चलो आप है ना लेंडर हो, आप बैंक हो, पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो, आप पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो, आप पीएफआई हो, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन मान लो, बैंक मान लो, अब बैंक भी कौन सा, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक हो आप, ऐसे वैसे बैंक नहीं हो, शेड्यूल्ड एससीबी बैंक हो, पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो, आपका काम है सर पैसा ब्याज पे देना और उसके अगेंस्ट सिक्योरिटी लेना। सर अगर प्लेज किया था, देखो शेयर्स होते हैं प्लेज, बात ध्यान रखना मेरी, shares is a movable property, share mortgage नहीं होगा, शेयर्स क्या होते हैं सर, प्लेज, क्योंकि सिक्योरिटी है सर, सब बच्चों को पता है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट भी पढ़ा होगा बच्चों ने, सर शेयर्स होते हैं प्लेज, बहुत ध्यान से पढ़ना मेरी बात। सर अगर बैंक को आप गिरवी रखोगे शेयर्स और उसके बदले में पैसा लेके आ रहे हो, अगर आप बैंक हो और आपके पास प्लेज आए हैं शेयर्स, तो मान लिया जाएगा एक्विजिशन है।
मान लिया जाएगा एक्विजिशन है, बट ध्यान से सुनना मेरी बात, आप कोई इंडिविजुअल पर्सन हो वो भी तो ले सकता है ना। मैं हूं, आप बोलते हो सर पैसों की जरूरत है, भाई जोमेटो में आपने भी लगाया था ना पैसा, वो शेयर्स गिरवी रख दो, पैसा ले जाओ। बात समझ में आ गई, बात समझ में आ गई। बट सर अगर आप बैंक हो या पीएफआई हो, आपने प्लेज में एनक्यूम्बर्ड कर लिया, आपने एनक्यूम्बरेंस का मतलब क्या होता है, प्लेज ले लिया और उसको प्लेज शेयर्स ले लिए और आपको पैसे दे दिए, आपके वो भी मान लिए जाएंगे जैसे कि आपने एक्वायर कर लिए। एक्विजिशन के अंदर काउंट आ जाएगा सर एनक्यूम्बरेंस भी। फिर दूसरी बात सर, अब उन्होंने मेरे, आपने मेरे पैसे दे दिए, अब हम अपने शेयर रिलीज करवा के, इन्वोक करवा के लेके जा रहे हैं, रिलीज करवा के लेके जा रहे हैं, इन्वोक कैंसिल खत्म करवा के, फॉरफिट करवा के लेके जा रहे हैं आपसे पैसे देने के बाद। अब मुझे एक बात का आंसर दे दो, क्या मैं उसको डिस्पोजल मान लूं? बिल्कुल मान लो सर। बट सर अगर वो बैंक कर रहा है या पीएफआई कर रहा है तो उसको छूट दी गई है। आप अगर ऐसा कर रहे हो ना, आप अगर ऐसा कर रहे हो जी, अगर आपने ऐसा कुछ भी काम किया है जी, तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आपको DISCLOSURE नहीं देना। आपकी जनरल प्रैक्टिस है सर, आप डेली बेसिस पे कहां DISCLOSURE देते हो घूमोगे, कोई बात नहीं। But other than this sir, या आपने कैसे लिख दिया, आपने कहां से बता दी ये बात? एक रेगुलेशन होती है, regulation number 10 of SEBI S A S T regulation, general, general exemption, special नहीं बोलूंगा, जनरल एग्जम्पशन, स्पेशल अलग होती है, जनरल एग्जम्पशन के अंदर आ जाएगा सर। अगर आपने, आपने ऐसा कर दिया, नहीं, ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस तो है ही, बट लॉजिक के साथ चलो। रेगुलेशन 10 एक जनरल एग्जम्पशन है और रेगुलेशन 10 ने आपको छूट दी है, पीएफआई बैंक आप बाहर हो सर। ठीक है जी, उम्मीद है सब बच्चों को बहुत ध्यान से और बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। Although this is not the part of mine, मैं आपको सीआर के लिए छोड़ सकता हूं, बट मैं मान के चलता हूं क्या पता सर बच्चों ने सीआर कहां से पढ़ा है। जैसे कल मेरे को निकिता बोल रही थी सर मैंने उस एक्स वाई जेड फैकल्टी से पढ़ा है, उन्होंने बहुत पुराने लेक्चर दे दिए, माइट भी आपने सीआर भी ऐसी जगह से ले लिया हो तो आपके कॉन्सेप्ट वीक हो, तो कुछ तो मैं अपने पार्ट पे कर पाऊं ना। फिर बोल रहा है sir continual DISCLOSURE. Sir regulation, मैंने सब रेगुलेशन साथ साथ लिखी है, सारा बच्चा इनको साथ साथ कॉपी फॉलो करता चलेगा। कॉन्टिन्यूअल DISCLOSURE का मतलब सर रेगुलर बेसिस पे, रेगुलर इंटरवल पे DISCLOSURE देना पड़ेगा। अब सर रेगुलर इंटरवल पे DISCLOSURE का मतलब क्या होगा जी? रेगुलर इंटरवल पे DISCLOSURE का मतलब क्या होगा बच्चों? कहने का मतलब चाहे आपने कुछ खरीदा या नहीं खरीदा है, बेचा या नहीं बेचा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। आप अगर अदर देन प्रोमोटर हो या आप प्रोमोटर हो, बात ध्यान से सुनना, अगर आप अदर देन प्रोमोटर हो तो हर वो पर्सन, हर वो पर्सन मतलब मैं एक्वायरर मान लो या PAC, sir person acting in concert, जिनके साथ मेरा शेयर कंबाइन होके आगे आता है। पीएसी की डेफिनेशन में पीएसी जो बताया गया उन सबके साथ मिला के कंबाइंड। अगर सर हम होल्ड करते हैं, होल्ड शेयर्स और वोटिंग राइट, देखो यहां वर्ड फिर बोल दिया शेयर्स और वोटिंग राइट अगर हम होल्ड करते हैं एंटाइटलिंग थ्रू, और वो उसकी वजह से होल्ड करने की वजह से हम एंटाइटल हैं 25% या उससे ज्यादा वोटिंग राइट का। खुद ही नालायक बोल रहे हैं, अब देख लो आप। पहली बात शेयर्स या वोटिंग राइट होल्ड करते हैं और जिसकी वजह से हमारा वोटिंग राइट 25% या उससे ज्यादा हो जाए। देख लो कंफ्यूजन, बट आप एग्जैक्ट लैंग्वेज रिटेन करना, तो आप भूल जाओ मैंने कुछ समझाया, वरना आप और कंफ्यूज हो जाओगे, क्योंकि आपने अगर अच्छी जगह से पढ़ा है तो आपको समझ में आएगा, एल्स आपको समझ में नहीं आएगा।
तो क्या बोल रहे हैं सर, अगर आप होल्ड करते हो 25% शेयर या वोटिंग राइट, बट उस होल्ड करने की वजह से आपके पास 25% या उससे ज्यादा वोटिंग राइट आ जाए, हजम कर जाओ, हजमोला पॉइंट है। फिर क्या बोला गया है, अगर कोई इंडिविजुअल पर्सन ऐसा करता है, कॉर्पोरेट बॉडी ऐसा करती है अदर देन प्रमोटर, तो ये रूल लगेगा। कितना सर, अगर आप 25% या उससे ज्यादा होल्ड करते हो वोटिंग राइट, तो हर साल 31 मार्च वाले दिन आपका चेक करेंगे, पूरे साल का एवरेज नहीं लेंगे, 31 मार्च वाले दिन आप कितना होल्ड करते हो, shall disclose his share holding and voting right. Word ध्यान से पढ़ना, अबे नलायक फिर तू बोल रहा है share holding and voting right, फिर यहां वर्ड आ गया एंड, मैंने बहुत फोकस किया है एक एक वर्ड पे। CR is a like interesting paper है वो, और मतलब जबरदस्त है। फिर यहां बोल दिया एंड, अब आपको DISCLOSURE देना कितने शेयर और कितनी वोटिंग राइट है। पहले तो आप बोल रहे हो खुद दोनों सेम है, और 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 शेयर और वोटिंग राइट, फिर नलायक बोल रहे हैं बाद में एंड दोनों का DISCLOSURE देना है, मतलब बेवकूफ बेवकूफ प्योरली बेवकूफ। देखो तो share and voting right within 7 working days every stock exchange को और टारगेट कंपनी को, and then stock exchange disseminate कर देगा। समझ में आ गया? अगर सर प्रमोटर है तो कोई दिक्कत नहीं है, यहां share holding is not the criteria, promoter है और उसके पीएसी हैं, सर आपको जितनी आपकी शेयर होल्डिंग है वोटिंग राइट है आपको डिस्क्लोज करनी पड़ेगी। वहां शेयर होल्डिंग चेक नहीं करने की 25% वोटिंग राइट है कि नहीं है, यहां voting right is not the criteria. Single share भी है प्रमोटर के पास, सर सिंगल कैसे हो जाएगा, हमने आईसीडीआर पढ़ा है, उसके रेगुलेशन में लिखा है मिनिमम 20% तो होल्ड करना पड़ेगा, 3 साल निकल गए फिर बताओ, मिनिमम शेयर होल्डिंग पीरियड निकल गया, लॉक इन पीरियड निकल गया, फिर बताओ, फिर तो हो सकता है। तो मैं आपके क्वेश्चंस का आंसर दे रहा हूं जो जेन्युइनली बच्चा क्लास में क्रॉस क्वेश्चनिंग करता है, फिर मैं आंसर देता हूं। मैं मान रहा हूं आप सामने ही बैठे हो, क्वेश्चन पूछा सर मिनिमम तो प्रमोटर के हो ही नहीं सकते इतना, भाई रेगुलर वो जो मिनिमम 20% वाला पोस्ट इशू और प्री इशू का वाला क्राइटेरिया है वो मीट आउट हो गया, 3 साल तक ही तो था लॉक इन, हो गया पूरा। चलो इधर ध्यान दो सर, लास्ट रेगुलेशन है, रेगुलेशन नंबर 31 बोलती है sir DISCLOSURE of encumbrance of shares. अभी तो मैं आपको पहले बता दिया, अगर कोई भी शेयर आपके पास एनक्यूम्बर्ड होके आए है ना, उनको DISCLOSURE देना है। द बैंक पीएफआई बाहर है। फिर बोला गया सर शेयर्स एनक्यूम्बर्ड मतलब सर आपके पास आए हैं शेयर, आपके पास बढ़ गई ना, एक्विजिशन मान लेंगे। प्रोमोटर्स की बात करी जा रही है, प्रोमोटर्स किसकी बात की जा रही है, प्रोमोटर्स। शेयर्स रिलीज कर दिए, इन्वोक कर दिए, रिलीज कर दिया आपने, जो आपके पास आए थे छोड़ दिए, स्किप कर दिए, खत्म, मतलब पैसे आ गए उनका। विद इन 7 वर्किंग डेज, जब भी आपने यहां 31 मार्च का वेट नहीं करना, कभी बच्चा बोले सर 31 मार्च का नहीं, जिस दिन भी प्रमोटर ने शेयर एनक्यूम्बर्ड कर लिए या जिस दिन भी प्रमोटर ने एक से शेयर भी कर दिया ना, सिंगल शेयर, क्या करेंगे सर, सिंगल शेयर भी कर दिया प्रमोटर ने एनक्यूम्बर्ड या रिलीज, तो within 7 working days from the date of the creation और इन्वोकेशन और रिलीज, बनाना, इन्वोक करना, रिलीज करना, ऑफ एनक्यूम्ब्रेंस। देखो इन्वोक का मतलब वैसे तो अलग होता है, मैं बस सेट कर रहा हूं यहां क्योंकि मेरे पास अभी पढ़ाने का पूरा टाइम नहीं है। अभी बस मैं बोलता ना जैसे और फालतू फंड के लाके लॉजिक जोड़ रहा हूं, बस मैं वो जोड़ रहा हूं आपके लिए। कहने का मतलब क्या है, एनक्यूम्बर्ड कर दिया या फिर रिलीज कर दिया, व्हाटएवर। तो सात दिन के अंदर अंदर जब आप ऐसा एक्टिविटी करोगे, आपको स्टॉक एक्सचेंज को, टारगेट कंपनी को बताना होगा, सर मैंने ऐसा कर दिया, ऐसा कर दिया। अच्छा बच्चा सोने जाना स्टार्ट हो गया, कोई बात नहीं, एक काम करूंगा, बच्चे को ये लगता है कि कोई बात नहीं कल ये क्लास देख लेंगे, ये क्लास मैं प्राइवेट करूंगा और वही बच्चा देख पाएगा जिसके पास लिंक होगा, वही बच्चा देख पाएगा जिसके पास लिंक होगा, और लिंक भी कौन सा जिसको मैं अप्रूवल करूंगा पीछे से, तो वही बच्चा जिसको जरूरत होगी वो आएगा। क्योंकि जब मैं आप लोगों के लिए बैठ के बोल रहा हूं, वो नलायक बच्चे क्यों भाग भाग के जा रहे हैं? इस टाइम तो किसी फैकल्टी क्लास भी नहीं चल रही है कि सर चलो वहां जाके देख रहे हैं हम। चलो जी, ये आपके लिए सेल्फ छोड़ता हूं मैं, ये सेल्फ के लिए छोड़ रहा हूं जी, ये सेल्फ, ये चार्ट मैंने डाल दिया, मतलब मेरे को अच्छा लगा कि क्या पता आपके फंडिंग में काम आ जाए। रेगुलेशन फोर, ये चार्ट सेल्फ के लिए छोड़ता हूं, बहुत प्यारे notes बनाए हैं, जिस बच्चे से रेगुलेशन फोर नहीं भी हो रही है ना, वो हो जाएगी, हो जाएगी उससे। मतलब रेगुलेशन फोर एक बहुत लंबी रेगुलेशन है जिसमें प्रिंसिपल्स भी हैं, कॉर्पोरेट GOVERNANCE प्रिंसिपल, सबका क्रक्स लिख दिया मैंने, किन किन के ऊपर बेस पे प्रिंसिपल, और बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं बोल रहा हूं सर एग्जाम में फाइव मार्क्स की आ जाएगी, और ये चीज आप प्रिज्यूम करके चल सकते हो फंडिंग के पेपर से कि GOVERNANCE में भी आ जाए, बोल सकते हैं कि GOVERNANCE में भी आ जाए, तो ध्यान रखना मेरी बात, सारा बच्चा मेरी फैमिली का, सर ये आपको करना है सेल्फ, क्योंकि इसमें बहुत टाइम लग जाएगा और अभी वो टाइम है नहीं, और मैं नहीं यहां फंडिंग पढ़ा रहा हूं, मैं GOVERNANCE पढ़ा रहा हूं, GOVERNANCE पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है सेल्फ करना। मैंने notes बहुत प्यारे बना के दिए हैं, notes पढ़ लेना, मात्र पांच से सात मिनट में आप लोगों को समझ में आ जाएगा अगर पहले पढ़ा होगा तो, ठीक है जी। चलो जी, ये notes हो गए मेरे पार्ट पे पूरे। अब मैं फटाफट से देखो, अब टाइम नहीं लगने वाला हमारा, क्योंकि ये आप फंडिंग में पढ़े हो, एग्जीक्यूटिव में पढ़े हो, तो मैं प्रिज्यूम करके चलूंगा कि आप लोगों को आते हैं, ठीक है जी। एलओडीआर हम स्टार्ट कर रहे हैं। सोनम, ये खतरनाक रावण वाली हंसी क्यों <laughs> ये इतनी खतरनाक हंसी क्यों हंस रहे हो? चलो जी, थर्ड पार्ट की तरफ हम मूव कर रहे हैं इस चैप्टर के, पार्ट नंबर थर्ड। देखो यार, ये टाइम तो मुझे ना बहुत अच्छा लगा, इवन आठ बजे से भी अच्छे वाला टाइम लगा मुझे, ऑनेस्टली मुझे नहीं पता आप लोगों को लगा नहीं लगा। और इस टाइम मेरे को फोन कर रहा है बच्चे, यार क्या कौन हो यार इस टाइम। कैलाश भंडारी, कैलाश भंडारी, भाई मत करो ऐसा यार, मेरी भी अपनी पर्सनल लाइफ है। एक दिन तो बच्चा रात को दो बजे, पता नहीं ढाई बजे थे, ओ भाई उस टाइम वीडियो कॉल करके बैठ गई एक लड़की, मैं नाम तो क्या ही DISCLOSE करूंगा, ऑल्दो है नहीं इस टाइम क्लास में, और वीडियो कॉल करके बैठ गई, दो बजे होंगे हाँ ऑलमोस्ट, और बोल रहे हैं सर GOVERNANCE का पता नहीं क्या चीज डाउट था, ना जाने कुछ खरीदना था। जबरदस्त भाई, क्या कौन बच्चा है यार, कैलाश भंडारी, इस टाइम फोन कर रहे हो भाई, बढ़िया बात है जी। Just give me single minute, एक बार देखो ये ब्लॉक ही कर दो। चलो चलो अच्छा चलो पार्ट थ्री आफ्टर एलओडीआर। <laughs> सीधे हिमालय से कॉल आया आपको, हर हर महादेव, हर हर महादेव। सच में यार इस टाइम माइट भी हो सकता है बच्चा ना जेन्युइन भी हो, नंबर सेव करता है ना समटाइम बच्चा, तो गलती से कॉल हो जाती है और काट देता है बच्चा, फिर कॉल मतलब हमें लगता है कॉल नहीं हुई होगी और हो जाता है, और ट्रू कॉलर तो उठा ही रहता है उसी टाइम पे नाम। चलो sir, SEBI LODR regulation part third क्या बोलता है, थोड़ा सा मैं स्पीड से चलूंगा इस वाले पार्ट में, ठीक है। देखो बहुत ध्यान से सर, यहां ना इंटीमेशन भी है, SEBI LODR में इंटीमेशन भी बताया गया है एंड DISCLOSURE भी बताया गया है। बहुत ध्यान से सुनना सर, इंटीमेशन किया जाता है कोई भी काम करने से पहले, प्रायर, या मैं बोल दूं एडवांस, और DISCLOSURE किया जाता है कोई भी इवेंट, कोई भी एक्ट हो चुका है, अक्कर हो चुका है। समझ में आए? राजीव वर्मा सर, Drafting में PLEADING की Marathon नहीं करवाई आपने?
कूदने वाला हूं मैं अब, मतलब मैं सच बता रहा हूं, मैं अब कूद जाऊंगा हिमालय पे, हिमालय पे चढ़ के आज तक कोई जा नहीं पाया ना, मैं जाऊंगा और मैं कूदूंगा भाई, मैं मर जाऊंगा भाई। ओ Drafting क्या चाहते हो मेरे से? रिवीजन रिवीजन Drafting की रिवीजन रिवीजन 11 क्लास हैं और कोई भी क्लास डेढ़ पौने दो घंटे, दो घंटे से कम की नहीं है। 24-25 घंटे, 25 से 24 घंटे की रिवीजन सिर्फ प्लीडिंग प्लीडिंग की करवाई है। 12-13 घंटे, 13-14 घंटे सिर्फ Drafting की Marathon डाली है। तो भाई अब इसके बाद भी Marathon की कमी रह गई प्लीडिंग की। हैट्स ऑफ, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, मजा आ गया भाई। अब तो बस एक ही कसर है, बस अपना दिल चीर चूर के मैं बस दे दूं भाई, तुम ही ले जाओ, मेरे को ले जाओ अपने घर में, एग्जाम मैं ही लिखाऊंगा, एग्जाम मैं ही लिखाऊंगा। आप क्यों पढ़ रहे हो यार, क्या क्यों परेशान हो मेरे बच्चे, जा सो जा, जा मैं ही लिखाऊंगा एग्जाम। गजब। <laughs> पूजा गोयल बोल रही है प्लीडिंग की ही क्लास दिखेगी Drafting में, तो मैं वही बोल रहा हूं यार, पूरा चैनल एक बार, एक बार एक काम करो, यूट्यूब पे ना Drafting Marathon डालो, सबसे पहला नाम मेरा ही आ जाएगा। चलो, तो इंटीमेशन होता है प्रायर, सर रेगुलेशन नंबर 29 बोलती है। सर ये क्यों देते हैं इंटीमेशन या DISCLOSURE? बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से। ये इंटीमेशन या DISCLOSURE क्यों देते हैं? सो that कि सर स्टॉक एक्सचेंज टाइमली और एक्यूरेटली डिसेमिनेट कर दे, फैला दे इस इंफॉर्मेशन को सारे स्टेक होल्डर्स में। क्यों दी जाती है ये इंफॉर्मेशन, इंटीमेशन, ये DISCLOSURE क्यों दिए जाते हैं सर किसको? स्टॉक एक्सचेंज को। सो that stock exchange इन सारे इंफॉर्मेशन को टाइमली और एक्यूरेटली डिसेमिनेट कर दे सारे स्टेक होल्डर्स को। सर लिस्टेड कंपनी का मतलब कौन सी कंपनीज यहां? ऐसी कंपनी जो मेन बोर्ड पे, जो एसएमई पे, जो आईजीपी पे, इंस्टीट्यूशनल ग्रोथ प्लेटफॉर्म पे लिस्टेड हो, सारी कंपनीज कवर हो गई, सारी कंपनीज कवर हो गई। Drafting शील्ड मेरी कंप्लीट आ चुकी है सोनम, मतलब उसमें ना अब प्लीडिंग के भी सारे notes आ चुके हैं, ये भी आ चुके हैं, दो मॉक टेस्ट पेपर भी हैं, कंप्लीट है वो। हो सकता है राजीव आपका पूछने का पर्सपेक्टिव ये हो कि आपने रिवीजन तो ले ली है 11 क्लासेस, अब एक प्लीडिंग के Marathon भी ले आओ। मुझे लगता है आपने ना सारी क्लासेस अभी तक नहीं ली होंगी, उसके बाद मुझे नहीं लगता कि अगर आप सारी ले लोगे तो आप ये वर्ड सोचोगे भी, सोचना भी पाप होगा। मतलब लिटरली मुझे लग रहा है आज क्लास में पाप हो गया। <laughs> मेरे को कैलाश से एकदम से जमीन पे लाके फेंक दिया। मतलब मैं अपने आप में बहुत हवा में था, पूरा इंडिया का बच्चा, पूरा इंडिया तो नहीं बोलूंगा, बहुत बड़ा इंडिया है, मतलब जेन्युइन जेन्युइन बहुत सारा बच्चे ने मेरी Drafting की बहुत पसंद किया, प्लीडिंग Marathon, प्लीडिंग की रिवीजन सीरीज, Drafting बहुत कुछ देखी, और एकदम से मेरा सारे सपनों पे सारे सपनों में पानी फेर दिया। <laughs> कोई बात नहीं। इंटीमेशन सर, प्रायर इंटीमेशन होता है रेगुलेशन 29 में। DISCLOSURE सर हमारे सिलेबस में चार तरीके के, चार डेफिनेशन में DISCLOSURE दिए गए हैं रेगुलेशन में। रेगुलेशन नंबर 30, 33, 34, 46, 30, 33, 34, 46। सर इंटीमेशन तो करेंगे 29 में, DISCLOSURE किस चीज का? इवेंट का और इंफॉर्मेशन का। सर कैसे इवेंट, कैसे इंफॉर्मेशन और इंटीमेशन भी करना है सर कितने दिन पहले? सर 2 डेज पहले, 5 डेज, 2 वर्किंग डेज, 5 डेज, ये भी ध्यान से मैंने लिखा और काटा है, और 11 डेज पहले, क्या बोल रहा हूं मैं, 11 वर्किंग डेज पहले, 5 डेज पहले, यहां वर्किंग वर्ड नहीं है। अब दिखाता हूं मैं फटाफट से, इधर देखना सारा बच्चा, देखो यहां फटाफट से पहले prior intimation sir at least 2 working days in advance, 2 दिन पहले कम से कम सर हम किसको दे देंगे, किस चीज से 2 दिन पहले सर? वो सारी चीजें जो हमारी बोर्ड मीटिंग में होने वाली है। Prior intimation to the stock exchange about the meetings of the board of director, जो होने वाले अभी मीटिंग पहले से ही दे देंगे। क्या दे देंगे फटाफट से देख लो सर। अगर उस मीटिंग का जो एजेंडा है वो बायबैक हो, मीटिंग का एजेंडा में बायबैक लिखा हो कि सर बायबैक के ऊपर डिस्कशन होगा, वॉलंटरली डीलिस्टिंग के ऊपर होगा। सर मैंने यहां एक काम करूंगा, कुछ स्टार बनाता हुआ चलूंगा। ऐसा क्यों? रिटेन करवाने की टेक्निक कि कुछ ऐसी चीजें जो इंटीमेशन में भी आएंगी, कुछ ऐसी चीजें जो इवेंट में भी आएंगी, तो वहां स्टार 1 2 लगाते चलेंगे। देखो इधर वॉलंटरी डीलिस्टिंग, सर अगर कंपनी फर्दर इशू ऑफ कैपिटल करना चाहते हैं raise by way of FPO, ADR, GDR, FFC, FCCB, QIP, debt issue करके, प्रेफरेंशियल इशू करके, और and for determination of issue price, और जिस मीटिंग में कंपनी इशू प्राइस डिटरमाइन करना चाहती है या फर्दर इशू करना चाहते हैं किसी भी तरीके से, फर्दर आईसीडीआर के अंदर पैसा, एक तरह से कोई भी पैसा इशू करना चाहती है, कोई भी फंड रेज करना चाहते हैं किसी भी वे में, तो राइट इशू नहीं है यहाँ, राइट इशू भी है यहाँ, कभी आप स्किप कर दो, मैं कह रहा हूं राइट इशू भी है, तो अगर करना चाहते हैं तो उसकी प्रायर इंटीमेशन देनी पड़ेगी। सर डिक्लेरेशन या रिकमेंडेशन ऑफ डिविडेंड, डिक्लेयर कर रहे हैं, रिकमेंड कर रहे हैं डिविडेंड, कन्वर्टेबल सिक्योरिटी इशू कर रहे हैं, सर बोनस इशू लाना चाहते हैं तो प्रेफरेंस शेयर होल्डर को डिविडेंड दे रहे हैं, इक्विटी को डिविडेंड दे रहे हैं, बोनस इशू इशू करना चाह रहे हैं, तो ऐसा कोई भी डिस्कशन होगा ना इन सारे मैटर्स में, 2 दिन पहले, 2 वर्किंग डेज पहले एटलीस्ट हमें देना होगा। सर इन 2 दिन में कौन से कौन सी चीज एक्सक्लूड करेंगे? डेट ऑफ द इंटीमेशन, जिस दिन दे रहे हैं वो नहीं आएगा काउंट, और डेट ऑफ द मीटिंग, और जिस दिन मीटिंग हो रही है वो डे नहीं आएगा। तो at least to, to working days, तो एटलीस्ट का मतलब क्या है सर? एटलीस्ट में कम से कम 2 दिन पहले का मतलब जिस दिन मीटिंग है वो दिन छोड़ दो, जिस दिन इंटीमेट कर रहे हैं वो दिन छोड़ दो, तो अप्रोक्सीमेटली 4 दिन पहले, अप्रोक्सीमेटली 4 दिन पहले। डन ना? आगे बढ़ते हैं जी।
और बोला जा रहा है सर अगर आपने बोनस इशू करना है, लेकिन वो बोनस इशू बोर्ड मीटिंग का एजेंडा नहीं है, एजेंडा नहीं है, बस वहीं जाके आप लोगों ने डिस्कस कर दिया कोई भी नया मैटर। सर ऐसा कर सकते हैं? जिस बच्चे को इस चीज का आंसर नहीं पता, एक काम करना, वो एस एस वन की चैप्टर 4 में एस एस वन की मैंने वीडियो डाली है, वो देख लेना। I have wasted my money and time, काश आपके बारे में पहले पता होता, कॉन्फिडेंट लेवल अलग होता। कोई बात नहीं, कुछ, कुछ नहीं, अभी भी एक महीना है, बहुत कुछ है मेरे पास। देखो आप टेंशन ना लो, अब अफसोस मत करो, अब जो टाइम है ना उसको यूटिलाइज करो। अफसोस तो जिंदगी में कभी भी कर लोगे, लेकिन इस टाइम को दोबारा नहीं लेके आ पाएंगे, ठीक है। चलो अब यहां बोला गया सर 5 दिन पहले, लेकिन 5 वर्किंग डेज काट दिया। लॉ मेकर बोलता है यहां वर्किंग डेज नहीं है, यहां सिर्फ 5 है इन एडवांस। सर यहां दो मैटर होंगे, अब क्या क्या चीजें इसमें एक्सक्लूड करेंगे, सेम है, डेट ऑफ द मीटिंग और date of the intimation. Sir यहां बस एक ही मैटर होगा, फाइनेंशियल रिजल्ट। ध्यान से देखना, फाइनेंशियल रिजल्ट जो quarterly, half yearly, annually as the case may be, जो भी आपने फाइनेंशियल रिजल्ट लिए थे क्वार्टरली, एनुअली, हाफ ईयरली, वो सारी जिन भी मीटिंग में आपके ये रिजल्ट, हम बोलते हैं ना मीटिंग में रखे जाएंगे, बोर्ड मीटिंग में डिस्कस करेंगे, तो ये सारे रिजल्ट जिस भी मीटिंग में होंगे उससे 5 दिन पहले कम से कम, वर्किंग डेज नहीं है 5 दिन। तो क्या मैं बोल दूं प्रैक्टिकली बस एक ही दिन बढ़ता है, प्रैक्टिकली बस एक ही दिन बढ़ता है क्योंकि यहां वर्किंग डेज नहीं है। डेट ऑफ द मीटिंग भी हटेगा, प्रैक्टिकली एक नहीं 2 दिन बढ़ेंगे, 2-3 दिन, क्योंकि सर डेट ऑफ मीटिंग भी नहीं है, डेट ऑफ, uh, इंटीमेशन भी नहीं है। 5 दिन, चाहे संडे है चाहे सैटरडे है, क्योंकि सेबी में सैटरडे संडे ऑफ रहता है ना लिस्टेड कंपनीज का, तो इन 2 दिन को भी काउंट कर लेंगे। 2 वर्किंग डेज में एटलीस्ट 2 वर्किंग डेज का मतलब सैटरडे संडे नहीं आएगा उसमें, तो फ्राइडे और मंडे तब मानेंगे 2 दिन। अगर आपने कोई भी चीज फ्राइडे फाइल की, फ्राइडे अगर आपने की तो फ्राइडे भी, सैटरडे भी, संडे भी, 3 दिन हो गए, मंडे भी 4 दिन और ट्यूसडे भी। अगर आपकी मीटिंग होनी है, अ, वेडनेसडे को, तो आपको इस तरीके से भेजना है। फ्राइडे वाले दिन भी नहीं भेजोगे आप, थर्सडे वाले दिन भेजोगे, क्योंकि जिस दिन भेजा है वो काउंट नहीं होगा, जिस दिन मीटिंग है वो काउंट नहीं होगा, तो थर्सडे वाले दिन आपको भेजना होगा। फ्राइडे काउंट नहीं, फ्राइडे एक दिन, सैटरडे एक दिन, संडे एक दिन, मंडे एक दिन, ट्यूसडे एक दिन, और मीटिंग वाले दिन को हमने लेना नहीं है। तो बोला 5 दिन, तो 5 दिन गैप, जिस दिन भेजा वो नहीं, जिस दिन मीटिंग है वो नहीं, तो बीच में से 5 दिन बचे। अगर 5 वर्किंग डे बोलते तो सर हमारी मीटिंग कब करनी होती है हमें, 2 दिन और बढ़ा लो, वेडनेसडे, थर्सडे, फिर फ्राइडे वाले दिन मीटिंग होती। उम्मीद है सबको समझ में आ गया होगा। तो फिर हमारी फ्राइडे वाले दिन मीटिंग होती। वर्किंग डे का मतलब sir Saturday Sunday public holiday को हटा देंगे, ठीक है, एटलीस्ट 11 वर्किंग डेज। सर यहां दो बातें होंगी। अब 11 वर्किंग डेज के केस में अब यहां एक्सक्लूड नहीं करेंगे, बच्चा बोलेगा सर यहां एक्सक्लूड करेंगे, लॉ मेकर ने लिखा नहीं एक्सक्लूड करने के लिए। Any alteration in the form या नेचर, सर फॉर्म या नेचर में अल्टरेशन कर रहे हैं किस चीज के, जो भी हमने सिक्योरिटीज लिस्ट की थी ना स्टॉक एक्सचेंज पे, वो लिस्टेड सिक्योरिटीज का नेचर या फॉर्म में चेंज कर रहे हैं। या फिर सर जो भी राइट या प्रिविलेजेस थे होल्डर्स के पास उन सिक्योरिटी से related variation of share holder rights, section 48, वही वाली बात हो रही है। Any alteration in the date, sir date के अंदर चेंज कर रहा है किस चीज की, या तो आपको डिबेंचर्स का इंटरेस्ट देना था, या आपको बॉन्ड का इंटरेस्ट देना था, या आपको रिडीम करने थे, या तो इंटरेस्ट पे करना था, या सर आपको रिडीम करने थे रिडीमेबल शेयर्स, डिबेंचर्स, बॉन्ड्स, तो उस वाले केस में बात समझ में आ गई, उस वाले केस में। अनुष्का आप क्लास ले रहे हो मेरी इस टाइम पे, आप क्लास ले रहे हो मेरी, अगर आप मेरे को सुन पा रहे हो तो अनुष्का। चलो जी, तो अब सर इंटीमेशन हमारा खत्म हुआ तीन कैटेगरी में। सर कोशिश करूंगा उसके भी notes बना दूं, कोशिश करूंगा, अभी नहीं तो जैसे मैं फ्री होता हूं जब बना दूं, और फिर भी शेयर कर दूंगा, आपको प्रैक्टिकल लाइफ में काम आ जाएगा। अब इधर ध्यान दो सर, बोला गया अब इंटीमेशन नहीं DISCLOSURE। अब किस चीज का देंगे सर DISCLOSURE? इवेंट का या इंफॉर्मेशन का? कैसे इवेंट कैसे इंफॉर्मेशन, फटाफट देख लो सर। मटीरियल इवेंट, अभी मैं प्लीज यार ये शेयर नहीं करूंगा मटीरियल का मतलब क्या है, ये क्या है, मैं बस अंदर का कंटेंट पढ़ा रहा हूं। सर अगर कोई भी मटीरियल इवेंट हुआ है ना तो रेगुलेशन 30 रेगुलेशन 1 और 2 बोलती है, हमें मान लिया जाएगा डीम्ड मटीरियल है। कहां अगर आप फॉल करते हो उसके अंदर, कब sir? Part A of schedule 3, अगर वो सारी ट्रांजैक्शन जो पार्ट ए शेड्यूल 3 के अंदर है मान लिया जाएगा डीम्ड मटीरियल। और कुछ ऐसी जगह आएंगे जहां माना नहीं जाएगा, बताता हूं, देख लो सर। सर अगर कोई भी मटीरियल इवेंट है ना तो आपको उसका DISCLOSURE देना है। अब मैंने पहले बोला था इंटीमेशन करते हैं पहले, DISCLOSURE करते हैं बाद में। सर कितने दिन बाद में? एक महीना बाद ना लायक, 24 घंटे के अंदर अंदर। जनरली हम लोग क्या करते हैं, बोर्ड मीटिंग पूरी हुई, साथ साथ DISCLOSURE दे देते हैं। सर साथ साथ का मतलब क्या, क्या सारा का सारा टाइप सीएस का काम क्या होता है, और सीएस बैठा बैठा ये तो सारी चीज करता रहता है, ये डिस्कशन हुआ, ये इंफॉर्मेशन हुई और ये डिसीजन आया, लो भाई। तो साथ साथ का मतलब है आधा घंटे 15-20 मिनट के अंदर अंदर, एक घंटे के अंदर अंदर प्रैक्टिकली हम लोग उसका डिस्क्लेमर दे देते हैं। तो सर 24 घंटे के अंदर अंदर जो भी ये इवेंट अक्कर हो जाएंगे, अकरेंस मतलब हो चुका अक्कर, अपॉन अकरेंस मैंने बताया था ना हो चुका है अकर, तो होते ही 24 घंटे के अंदर अंदर ये मटेरियल इवेंट अगर आपके हो गए जो डीम्ड मटेरियल है, तो 24 घंटे के अंदर अंदर आप क्या कर दोगे, स्टॉक एक्सचेंज को फाइल कर दोगे। अगर आप लेट हो गए 24 घंटे में, आफत नहीं आएगी, आपको वजह बतानी होगी क्यों लेट हो गए। जनरली लेट नहीं होना है आपको। इधर बढ़ो आगे सर, जनरली क्या होंगे, एक्विजिशन के, मर्जर टेक ओवर के और सेल या डिस्पोजल करने के। तो स्लम सेल बोल लो एक तरह से, डी मर्जर बोल लो, स्कीम ऑफ अरेंजमेंट बोलो sir, amalgamation, merger, demerger, reconstruction, take over बोलो जी एक्विजिशन वाला, या फिर एक तरह से आप अपनी यूनिट सेल कर रहे हो 181 ए, कोई भी अंडरटेकिंग सेल कर रहे हो तो वहां सर रेटिंग्स के अंदर रिवीजन हो रही है, ध्यान रख लेना, अभी तक कोई भी सेम नहीं आया, रिवीजन में रेटिंग हो गई है, डायरेक्टर चेंज हो रहा है, केएमपी चेंज हो रहा है, ऑडिटर चेंज हो रहा है, कंप्लायंस ऑफिसर सीएस चेंज हो रहा है सर, रेगुलेशन 13 है, 12 है, 13 है, 14 है एलओडीआर की।
अपॉइंटमेंट या डिसकंटिन्यूएशन हो रहा है सर किसका, शेयर ट्रांसफर एजेंट का अपॉइंट हो रहा है या फिर हटा रहे हैं उसको, पढ़ते जाओ। एग्रीमेंट हो रहा है सर किस किसके बीच में, share holder agreement, section 2 clause 27 जाके पढ़ना। जब कभी कंपनी लॉ पढ़ा हो तो सेक्शन 2 क्लॉज 27 में जाके पढ़ना शेयर होल्डर एग्रीमेंट क्या होता है, जिससे कंट्रोल भी चेंज हो सकता है। Voting right agreement, joint venture agreement, family settlement agreement, कुछ भी अगर हो रहा है सर, ऐसा एग्रीमेंट अगर हुआ है तो उस केस में भाई बोर्ड जो भी बना रहा है तो उनकी एग्रीमेंट हुआ है। हाँ, ये सारे मटेरियल इवेंट है। तो टू द एक्सटेंट इसका कितना इंपैक्ट होगा मैनेजमेंट पर, उसके कंट्रोल में, वो सारी चीजें आपको बतानी है किसको, डिस्क्लोजर में। इश्यूएंस या फॉरफिट कर रहे हैं शेयर्स को, स्प्लिट कर रहे हैं, कंसोलिडेट कर रहे हैं, बायबैक कर रहे हैं, फॉरफीचर कर रहे हैं, पढ़ते रहना, ऑल्ट्रेशन कर रहे हैं कॉल्स रिडम्पशन में, फ्रॉड या डिफॉल्ट कर दिया किसने, प्रमोटर ने, केएमपी ने, या फिर लिस्टेड एंटिटी ने, और या फिर अरेस्ट हुए हैं, फ्रॉड कर दिया, डिफॉल्ट कर दिया, या फिर अरेस्ट हुए हैं सर केएमपी और प्रमोटर। आगे बढ़ते हैं जी। सीडीआर, देखो सीआर में आप पढ़ोगे कॉर्पोरेट डेट रीस्ट्रक्चरिंग, कॉर्पोरेट ने खुद से ही रीस्ट्रक्चरिंग स्कीम एक बना दी कि सर हम अपने डेट्स जो है ना वो इस तरीके से रीस्ट्रक्चर करेंगे, इस तरीके से रीपेमेंट करेंगे, अप्रूवल लेते हैं इसमें, ऐसा नहीं सबसे अप्रूवल लेके, पर बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है, ऐसा नहीं होता। वाइंडिंग अप पिटीशन लग, लग गए सर, अगर कंपनी ने लगाई है, किसी क्रेडिटर ने लगाई है, किसी भी पार्टी ने लगाई है कंपनी के अगेंस्ट। एजीएम ईजीएम के प्रोसीडिंग्स क्या होने वाले, अगर करवाने वाले हो एजीएम ईजीएम, उससे पहले वाली बोर्ड मीटिंग का भी आपको मटेरियल इवेंट आपको डिस्क्लेमर देना होगा, डिस्क्लोजर। अमेंडमेंट कर रहे हैं एओए एमओए के अंदर तो उसका भी आपको देना होगा। तो कोई भी ट्रांजैक्शन अब तक ऐसी नहीं थी ना सर जो डबलिंग हुई है, मतलब जो वहां प्रायर इंटीमेशन भी देना है और 24 आवर में भी, अब तक तो कोई है नहीं। अब बोला गया सर, अब ये और भी ज्यादा क्रूशियल आ गई, ऐसी ऐसे listed entity shall disclose to the exchange outcomes of the meeting of the board of directors within 30 minute. Sir वो तो 24 घंटे पे थे, ज्यादा क्रूशियल नहीं थे, ये बिल्कुल ज्यादा क्रूशियल मैटर है, ये 30 मिनट के अंदर अंदर देने जैसे मीटिंग खत्म हो जाएगी। अरे वाह, बहुत ध्यान से एग्जाम में आता ही आता है आज की क्लास में से। जो बच्चा इस टाइम कंसंट्रेशन कर जाएगा 5 नंबर मान के चलना पक्के हैं आज आपके। डिविडेंड अभी तो पढ़ा था सर डिविडेंड, वहां आ गया ना रिपीटेशन, तो स्टार 2 कर लेना, पहले ऑलरेडी कवर हो चुका है। और एंड और, और कैश बोनसेस रिकमेंडेड और डिक्लेयर्ड, यार बोनस सर वहां भी था, करना चाहो तो कर लेना, बट वहां एक्चुअली में कैश नहीं था, मैं मान रहा हूं, याद करने के लिए कर लो। Any cancellation of dividend declare करके कैंसिल कर दिया। बायबैक, अरे वाह सर वहां भी तो था बायबैक सेक्शन 68 वाला, तो 2 कर लेना। Decision with respect to fund raising, sir वहां भी तो था, 2 कर लेना। सर ये 2 क्यों करवा रहे हो, इसका मतलब इंटीमेशन में भी था और यहां भी है, 2 दोनों जगह है तो दोनों जगह है। अगर एग्जाम में आकर तो याद रहेगा सर ये चीजें कॉमन है, एक जगह पढ़ लो, बार बार नहीं पढ़नी पड़ेंगी। ये टैक्टिक होती है स्मार्ट स्टडी रिटेन करने की GOVERNANCE जैसे पेपर को, निमोनिक्स बना लो, ऐसी स्टडीज कर लो, शॉर्ट नोट बना लो, चार्ट बना लो। इंक्रीज इन द कैपिटल कर रहे हैं sir by way of bonus shares through capitalisation, sir वहां भी तो था बोनस शेयर, यहां भी कर लो।
अल्ट्रेशन ऑफ कैपिटल कर रहे हैं sir, including calls, capital change कर रहे हैं सर, ये नहीं था वहां। फोर फीचर ऑफ शेयर कर रहे हैं, था वहां भी सर फोर फीचर, देख लेना अपना। Financial result, decision of voluntary delisting, जिस मीटिंग में सर वॉलंटरी डीलिस्टिंग का डिसीजन आ गया, तो क्या मैं बोल दूं वॉलंटरी डीलिस्टिंग भी वहां था, तो स्टार टू लगा लो। उम्मीद है सब बच्चों को समझ में आया, फटाफट से आगे बढ़ते सर। DISCLOSURE और event upon applicant application of material guideline, materiality guideline. Sir वो तो डीम्ड था मान लेंगे, ये बोल रहे हैं एप्लीकेशन आई सर, ये एक तरह से एप्लीकेबल हो रही है मटेरियलिटी गाइडलाइंस को अप्लाई करके हम लोग इसको फॉलो करेंगे। शायद देखो मैं ये समझा नहीं पाऊंगा मटेरियलिटी इमेटेरियलिटी वगैरह, वो आप पढ़ते रहना। सर जीरो अनलाइक, कोई बात नहीं, वो बच्चे ने शायद किया नहीं अनलाइक, वो जेन्युइन स्टूडेंट ही होगा। I am extremely sorry, हो सकता है आपका वे ही इस तरीके से बोलना हो, हो सकता है। रेगुलेशन थर्टी सब रेगुलेशन थ्री क्या बोलता है सर, जो ऐसे मटेरियलिटी गाइडलाइंस को फॉलो करना है पार्ट बी वाले होंगे, डीम्ड नहीं है सर, यह मान लेंगे। सर ये वाला मैं स्किप कर रहा हूं क्योंकि बहुत देर लग जाएगी मुझे समझाने में, मटेरियलिटी वगैरह क्या होती है चीजें, पर एग्जाम में आ सकता है। लेटेस्ट अमेंडमेंट है जून ट्वेंटी वन के लिए, पढ़ लेना ये वाला। If required listed company to disclose certain event और information upon occurrence without any application of the guidelines of materiality, अगर लगता है बिना कोई मटेरियलिटी गाइडलाइंस को अप्लाई करे भी सब मटेरियलिटी क्या होती है ये देख लेना आप। As per the amendment, companies will now be required to disclose stock exchange about the forensic audit initiated. Sir भले ही वो मटेरियल गाइडलाइन नहीं भी है, एप्लीकेबल नहीं भी हो रही है वहां, फिर भी अगर फोरेंसिक ऑडिट हुआ है तो आपको देना पड़ेगा इसका intimation. Sir what is the meaning of materiality guideline, पढ़ते रहना, सब रेगुलेशन फोर में लिखा है। ओमिट करने से ये हो जाएगा, वो इन्फॉर्मेशन अगर आपने ओमिट कर दी तो उससे ये इंपैक्ट आएगा, उससे ये इंपैक्ट आएगा, ये इंपैक्ट आएगा। सर इस वाले में कितनी देर में, चौबीस घंटे के अंदर अंदर। अगर आप चौबीस घंटे में नहीं कर पाए तो आपको एक्सप्लेनेशन देनी पड़ेगी। फॉलोइंग इवेंट, अब बोल देंगे सर मान लिया जाएगा कि यहां गाइडलाइंस ऑफ मटेरियलिटी लगेगी। सर कौन से इवेंट, कमेंसमेंट और एनी पोस्टपोनमेंट। सर स्टार्ट करना या पोस्टपोन करना किस चीज को, date of the commencement of commercial production. Sir आपने बोला था कोई भी नया प्रोजेक्ट स्टार्ट कर रहे हैं, नई यूनिट बनाई है, नया डिवीजन किया है और कब से उसका कमर्शियल प्रोडक्शन शुरू होगा उसकी डेट आपने पहले से बतानी होती है। सर जिस दिन करना था या तो आप बता दो हम कमेंस कर रहे हैं, या फिर बताई थी उस डेट को चेंज कर रहे हो सर, फ्यूचर में पोस्टपोन कर रहे हो। तो अगर ऐसा कुछ भी आपने किया तो उसके ऊपर मटेरियलिटी गाइडलाइंस, मतलब मान लेंगे वो मटेरियल है, मानेंगे नहीं, मटेरियल गाइडलाइंस लगाएंगे और सर क्या करेंगे इस वाले केस को चौबीस घंटे के अंदर अंदर करेंगे। Change in the general character और the nature of the business. Sir आप बिजनेस नेचर का चेंज कर रहे हो, पहले मैन्युफैक्चरिंग था, आप सर्विस सेक्टर में भी एंटर कर रहे हो। एग्रीमेंट, सर वहां कौन सा एग्रीमेंट था, शेयर होल्डर के साथ, joint venture agreement, family agreement. यहां क्या है sir, loan agreement as borrower और any other agreement. Loan agreement कर दिया एज अ बोरोवर हो आप, एनी अदर एग्रीमेंट कर दिया which are binding and not in the normal course of business, जो generally company normal course of business में नहीं करती, एंड रिवीजन या अमेंडमेंट या टर्मिनेशन, या फिर पहले किया हुआ है उसमें आप चेंजेस कर रहे हो, मॉडिफिकेशन कर रहे हो। तो अगर कोई भी ऐसा एग्रीमेंट किया, ध्यान से कंफ्यूज मत होना। सर आपने तो ऊपर भी एग्रीमेंट बोला था, नालायक बच्चा बोल रहा है कि सर ऊपर भी बोला था, मैं बोल रहा हूं उस बच्चे को आंसर दे रहा हूं सर ये एग्रीमेंट किसके साथ था, शेयर होल्डर्स के साथ, जॉइंट वेंचर, फैमिली सेटलमेंट। लेकिन सर ये अदर एग्रीमेंट है, बोरोवर्स वाला एग्रीमेंट है, तो कंफ्यूज नहीं होना बच्चे को, एनी अदर एग्रीमेंट है। ऑप्शन टू परचेज सिक्योरिटी, अगर ई सॉप दे रहे हैं, ई स्पस दे रहे हैं, तो उस वाले केस में सेम नहीं है सर, स्टार मत लगाना है। फिर क्या बोल रहे हैं सर, गारंटी और इंडेमनिटी श्योरिटी, सर किसी भी थर्ड पर्सन की आपने गारंटी इंडेमनिटी श्योरिटी दी है, surety for any third party हमने दी है कि सर इसको पैसा दे दो, हम पैसे दे देंगे, कंपनी ने दी है, नहीं देंगे, तो उस केस में क्या करेंगे sir, within 24 hour DISCLOSURE. DISCLOSURE of other event आपको करने हैं, तो पढ़ते रहना पार्ट सी में, पार्ट ए में। इसके अलग जो इन दोनों के अलग हैं, कोई भी नई टेक्नोलॉजी, पेटेंट एक्सपायर हो रहा है, अकाउंटिंग पॉलिसी चेंज कर रहे हो, नहीं बना रहे हो, ऐसे ऐसे इवेंट है तो इनका भी आपको DISCLOSURE देना होगा। ठीक है जी, चलो जी, ये सेल्फ करना जी, रेगुलेशन 33 आप लोगों को करनी पड़ेगी सेल्फ, ठीक है, क्योंकि ज्यादा बड़ी है, मैं यहां पूरी नहीं करवा पाऊंगा। बच्चा बोलेगा सर करवा दो प्लीज, देखो कुछ कुछ आप लोग सेल्फ के लिए छोड़ लो, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है ना वो मैं करवा रहा हूं आपको, जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एनुअल रिपोर्ट DISCLOSURE, अच्छा बच्चा बोलेगा सर इनके notes नहीं है, अभी नहीं बने हैं, जो बने थे मैंने डाल दिए, और अभी मैंने अभी इंटरनल कंट्रोल के notes भी नहीं डाले हैं, ऑल्दो बन गए, मैं थोड़ा सा उनमें एडिट करके बच्चे ने बनाए थे, जय ने, जय दवे ने, तो वो वाले मैं डाल दूंगा आपको, ठीक है। मतलब उसने बनाए हैं, कुछ गलतियां भी हो सकती है, मेरे पास टाइम नहीं है चेक करने का, बट मैं चेक करके ही डालूंगा, तभी मैं बोल रहा हूं अभी मैं डाल दूंगा। Annual report DISCLOSURE regulation 34, annual report DISCLOSURE बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट लिख लेना। और मॉड्यूल में लैंग्वेज बहुत बकवास है उस वाले के ऊपर वाले की, रेगुलेशन 33 की। कभी बच्चा बोले सर मॉड्यूल में तो कुछ और है, आपने कुछ और डाला है, कुछ something is better than nothing, समझाने के लिए मैंने लैंग्वेज चेंज कर दी। ऐसे ही इस वाले भी मॉड्यूल में बहुत कुछ अलग है, यहां अलग है, बट एग्जाम में मार्क्स आ जाएंगे, टेंशन ना लो, बेयर एक्ट की लैंग्वेज है। लिस्टेड कंपनी के लिए लगेगा, पहली बात तो सर हमें सबको पता है एलओडीआर लिस्टेड पे लगेगा। शैल सबमिट द एनुअल, क्या चीज, एनुअल रिपोर्ट आएगी यहां कुछ टाइप, वो ये ना, ये स्टार यहां इसके ऊपर ओवरलैप कर गया होगा। द एनुअल रिपोर्ट कितने दिन में, विद इन 21 वर्किंग डेज। कब से सर, विद इन 21 दिन ऑफ द एजीएम। सर 21 दिन के अंदर अंदर जब से एजीएम, मैं कंपनीज एक्ट पे नहीं लेके जा रहा हूं प्लीज, मैं वहां से अब इंटरप्रिटेशन करूंगा ना, टाइम लगेगा। तो बोल रहे हैं सर 21 दिन के अंदर अंदर जब से एजीएम हुई है, हमें क्या करना पड़ेगा, अपनी एनुअल रिपोर्ट फाइल करनी है। किसको करनी है सर, स्टॉक एक्सचेंज को करनी है। अप्रूव्ड एंड अडॉप्टेड। सर वो एनुअल रिपोर्ट जो हमने अपनी मीटिंग में अप्रूव कर ली थी और अडॉप्ट कर ली थी, तो हमें 21 दिन के 21 वर्किंग डेज के अंदर अंदर स्टॉक एक्सचेंज को भेजनी है। उसके अंदर क्या क्या चीज डालेंगे जी, audited financial statement, statement of on impact of audit qualification, वो चीज डाल देंगे जो ऊपर हमने पढ़ी है। Consolidated financial statement, ITS statutory audit, बस होने वाली है, कंप्लीट होने वाली है। Cash flow statements only under the indirect method, ये पढ़ते रहना सर, रिटेन करनी पड़ेगी। कैश फ्लो स्टेटमेंट आपने बचपन में किया होगा ना कॉस्ट वगैरह में, इनडायरेक्ट मेथड और डायरेक्ट मेथड वाली, as prescribed A S thirteen, Ind AS seven वगैरह में। डायरेक्टर्स रिपोर्ट, अरे वाह सर ये इसमें तो चार चाँद लग गए थे लास्ट क्लास में, देख लेना क्लास नंबर टू और क्लास नहीं, class number one, class number two आ जाए। मेडार समझाया था वहां बहुत ध्यान से, अच्छे से काम आएगा। सर यहां अमेंडमेंट आई थी, पहले टॉप 500 कंपनीज थी, अब टॉप 1000 कंपनी हो चुकी है। सर और ज्यादा स्ट्रिक्ट किया है लोगों को, पहले बस पहली 500 लिस्टेड कंपनीज को करनी थी। Sir business responsibility state report BRR exam में आया था जब मैं बच्चा था, जब एग्जाम में पूछा गया था क्या बीआरआर डालना जरूरी है? बिल्कुल जरूरी है। कौन सी कंपनीज को अपनी एनुअल रिपोर्ट का पार्ट बनाओगे बीआरआर को? कौन सी कंपनीज? टॉप थाउजेंड। सर पहले टॉप 500 का मतलब था लो कम स्ट्रिक्ट था, हजार का मतलब लो और स्ट्रिक्ट हो गया, तो पहली हजार कंपनी पकड़ ली अब तो, तो सबको बीआरआर बनानी है और फाइल करनी है। सर कब अमेंडमेंट आई है? 2019 में अमेंडमेंट आई है, 500 कट के हजार हो गया, तो लो और स्ट्रिक्ट हो गया। उम्मीद है सबको समझ में आ गया। एडिशनल DISCLOSURE और क्या करेंगे सर एनुअल रिपोर्ट में? Sir as per schedule five annual DISCLOSURE कर देंगे। अब एनुअल एडिशनल DISCLOSURE क्या होंगे सर? रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शंस वाले मैटर को डिस्क्लोज कर देंगे, मेडार वाले मैटर को जो ऊपर बता दिया, कॉर्पोरेट GOVERNANCE, ये ना अलग से जो बच्चा प्रैक्टिकल एक्सपोजर लेके बैठा होगा उसको तो पढ़ने की भी जरूरत नहीं है सोनम, पर फिर भी आप पढ़ना। क्या मेरा मतलब कहने का है सर, ये ना एक फॉर्मेट है, उस, उसके अंदर ना सारी चीजें आपको दी जाएंगी और बस फिल करनी है। Corporate GOVERNANCE report, Medar report, related party transactions, declaration signed by the CEO, compliance certificate अगर कोई कंपनी का, DISCLOSURE with respect to demat और अनक्लेम्ड सस्पेंडेड अकाउंट्स, उन सारी चीजों के DISCLOSURE रिटेन करना पड़ेगा जी, निमोनिक्स बनाना, कुछ भी बनाना पड़ना। अब सर रिलेटेड पार्टी ट्रांजैक्शन क्या DISCLOSURE है, बस मैं इतना ही बता के छोड़ रहा हूं, आप लोगों को करना पड़ेगा, अंदर पढ़ना पड़ेगा। होल्डिंग कंपनी के, सब्सिडरी कंपनी के, ये DISCLOSURE देने पड़ेंगे। बट ऑल्दो मुझे पर्सनली लगता है एग्जाम में कोई आज तक तो पूछा नहीं है कि सर एनुअल रिपोर्ट में जो रिलेटेड पार्टी के DISCLOSURE देने हैं वो बता दो। देखो अगर आपके बिल्कुल ही किस्मत ऐसी हुई तो पूछ लेंगे, एल्स मुझे नहीं लगता। बट ये म-, मेरी बात सुन के ऐसे मत करना कि आप पढ़ो नहीं, एक बार इसको सेल्फ रीड जरूर कर लेना। मैं बस आपको बता दिया एनुअल रिपोर्ट में बीआरआर और वो सारे फाइनेंशियल ऑडिट वाले, रेगुलेशन 33 सब रेगुलेशन 3 वाले, अ, कैश फ्लो स्टेटमेंट अगर हमने इनडायरेक्ट मेथड से ए एस थ्री से और इंड एस सेवन से की है, बीआरआर वाला पॉइंट हो गया, तो वो सारे पॉइंट तो डालेंगे। प्लस में सर एडिशनल शेड्यूल 5 के अंदर जो बताएं, जैसे रिलेटेड पार्टी वाला, मेडार वाला, मेडार में सारा लास्ट क्लास में बता चुका हूं अच्छे से। कॉर्पोरेट GOVERNANCE रिपोर्ट सर कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने कितनी अटेंडेंस ली थी, ये सारी कंपोजिशन क्या है, नंबर ऑफ कितनी कमेटीज हैं, कितनी मीटिंग हुई है, क्या क्या रिलेशनशिप है डायरेक्टर्स का आपस में, वाइफ है, हस्बैंड है, क्या है एक दूसरे के, और सर ये सारी चीज फैमिलाइजेशन प्रोग्राम वगैरह है, ये सारी चीजें बताएंगे। ऑडिट कमेटीज की मीटिंग कितनी हुई है, क्या डिस्क्रिप्शन है, स्टेक होल्डर ग्रीवेंसेस कमेटीज के बारे में, यानी मेनली आप बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन दे देंगे। तो सबको पता है रेमुनरेशन ऑफ द डायरेक्टर्स कितनी है, क्या उनका को रिलेशन है और अदर एम्प्लॉइज के साथ। General body of meeting, sir कितनी मीटिंग बॉडी हुई है, कहां हुई है, लास्ट 3 एजीएम की डिटेल दे देंगे। एसआर जो भी 3 एजीएम में पास हुए हैं वो दे देंगे। लास्ट ईयर पोस्टल बैलेट से कुछ पास हुआ था वो दे देंगे। आपने क्या प्रोसीजर फॉलो किया था, पोस्ट क्रैम करना पड़ेगा। मैं क्लास में रीड भी मरवाऊंगा ना तो भी क्रैम करना पड़ेगा। आप अभा बोल रहे हैं love you sir, love you too guys, अगर आप जेन्युइन स्टूडेंट हो तो। <laughs> मेरे को ये बात ऐड करनी पड़ती है, पता लगे अगला कमेंट बहुत गंदा आएगा तो बोलते ना एक वो दूध वो जला हुआ इंसान सोच सोच के फूक फूक मार के पिएगा। एक बार दूध से जला हुआ इंसान ना बहुत फूक फूक मार के पिएगा, उसके बाद जिसके एक बार जीभ जल जाएगी। This chapter mostly come as straight forward question और एज अ केस में एनालिसिस। GOVERNANCE का पेपर ही स्ट्रेट फॉरवर्ड आता है, सच्चाई बता रहा हूं, बस आपको रिटेन कर लो, स्ट्रेट फॉरवर्ड आता है। बहुत कम ही क्वेश्चन आएंगे, एक दो जो घूम के आएंगे, एल्स स्ट्रेट फॉरवर्ड आता है, टेंशन ना लो। कम्युनिकेशन वगैरह तो ये सेल्फ पढ़ना जी, क्रैम करने वाली चीजें आपको पढ़नी पड़ेंगी। रेगुलर क्लास में तो मैं रिटेन करवाता हूं, लगा रहता हूं एक डेढ़ घंटा दो घंटा इस प्रोविजन पे, बट यहां आपको करना पड़ेगा। अब ये आपको सेल्फ कंप्लायंस सर्टिफिकेट कोई लिया आपने ऑडिटर से, पीसीएस से कंप्लायंस सर्टिफिकेट लेते हैं ना कॉर्पोरेट GOVERNANCE के बेसिस पे एनुअल रिपोर्ट में, अरे भाई बहुत मोटा पैसा होता है इसमें तो। <laughs> मैं मतलब कुछ नहीं बोलूंगा अभी यहाँ। सर गिफ्ट में लिंक मिलने वाला था हमें, गिफ्ट में लिंक मिलने वाला था, कैसा लिंक सोनम मैं समझ नहीं पाया हूं। गिफ्ट में लिंक मिलने वाला था, शायद मैं रिलेट नहीं कर पा रहा हूं। गिफ्ट में link, website DISCLOSURE, website DISCLOSURE, it's website DISCLOSURE. So the listed entity shall maintain a functional website. भाई फंक्शनल वेबसाइट का मतलब ये नहीं कि इसकी प्रॉपरली फंक्शन हो, इसका मतलब एक्टिव वेबसाइट रखनी है उसको। ये नहीं कि एक चीज डाल, यूट्यूब चैनल बना तो लिया बट उसको एक्टिव नहीं कर रहे हो, क्या फायदा हुआ बनाने का भाई, क्या फायदा हुआ उस पर अपनी पर्सनल, अ, पार्कों में चलती हुई पिक डालने का क्या फायदा हुआ, ऐसा कुछ नहीं करना। तो उसको फंक्शनल मतलब उसको ऑब्जेक्टिव टाइप की सारी इंफॉर्मेशन, सारे DISCLOSURE हो। तो काम की चीजें दो जो वेब कंपनी में रिलेटेड इंफॉर्मेशन है सारी डालो, फंक्शनल मतलब एक्टिव हो, ऐसा नहीं बना के डाल दी। The listed entity shall ensure that the content of the website are correct. और क्या जो भी वेबसाइट पे डाला सब कुछ सही है, अपडेटेड है, सर लिस्टेड एंटिटी बताएगी। और जो भी कंटेंट चेंज हुआ है ना उसके ऊपर अपडेट हुआ है, वो with in 2 working days sir change के अंदर अंदर आप उसको अपडेट कर दोगे, वेबसाइट पे डाल दोगे। सर क्या क्या डालना है, देखो क्रैम कर लेना। सर जो लास्ट तक रुकेगा उसको इस क्लास का लिंक मिलेगा और किसी को नहीं मिलेगा। डेफिनेटली ये करूंगा, अभी प्राइवेट कर रहा हूं, बस सच बता रहा हूं, और बस उसी बच्चे को दूंगा जो बच्चा मेहनत करता है। मैं मेहनत करने वालों को ही मतलब मिलेगा ना। तो डिटेल्स ऑफ इट्स बिजनेस, अपने बिजनेस की डिटेल्स, वेबसाइट पे डाल देंगे ना terms and conditions appointment of independent. देखो यार क्रैम करना, देखो प्लीज भाई प्लीज, ये जो अमेंडमेंट आई है देख लो बस, उसके अलावा सारा क्रैम करना है, कर लो, बट क्रैम नहीं बोलूंगा, हर चीज ना लॉजिक है। जब मैं पढ़ाता हूं ना फंडिंग, पढ़ाता था एक्चुअली सॉरी, जब मैं पढ़ाता था तो मैं क्या करता था, मैंने इन सारे पॉइंट को जब मैं रेलेवेंट प्लेस पढ़ाता हूं वहां पे लिखवा देता हूं, देखो जब रेगुलेशन 46 आएगी तो वहां डालना है वेबसाइट DISCLOSURE। आप भी ना ये सारी चीजें जब आप पढ़ो ना कभी भी फ्यूचर में, तो वहां स्टार लगा के कॉपी के पीछे लिखते रहना कि सर ये वेबसाइट DISCLOSURE, ये वेबसाइट DISCLOSURE, ये वेबसाइट DISCLOSURE, ये वेबसाइट DISCLOSURE, तकरीबन सारी चीजें जो DISCLOSURE थे ना उन्हीं को वेबसाइट पे भी डाल देते हैं बाद में। सर मैं भी हूं, अरे सबको दे दूंगा मैं यार, क्यों टेंशन ले रहे हो आप, इतना, इतना छोटा दिल मान रहे हो क्या आप अपने सर का? दिल खोल के पढ़ाता हूं मैं, दिल खोल के जीता हूं मैं अपनी जिंदगी में। इतना पढ़ा दिया, इतना पढ़ा दिया जितना आपने फीस देने से भी नहीं पढ़ा होगा। ऑनेस्टली बोल रहा हूं, सच्चाई आपके सामने, बहुत सारे बच्चे तो बोल भी रहे हैं सर पढ़, पढ़ा लो फंडिंग। <laughs> बार्ड हूं मैं यार, संजीव सप्रा सर पढ़ाते हैं, मैं नहीं पढ़ाऊंगा। बुक लेनी हो तो ले सकते हो आप, मेरी बुक आती है फंडिंग की, बहुत जबरदस्त बुक है, ई बुक देख लेना, ई बुक VGSTUDYHUB ऐप पे नहीं मिलेगी, मैं पर्सनली दे दूंगा। सर मुझे बाय करनी है, मैं नहीं पढ़ाता हूँ भाई फंडिंग। नेहा आप मुझे बुक चाहिए तो मैं आपको दे दूंगा, बुक VGSTUDYHUB ऐप पे नहीं मिलेगी, हार्ड कॉपी बुक या फिर उसकी सॉफ्ट कॉपी, वो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, टेंशन ना लो अगर आपको चाहिए तो, जब कभी अगर एग्जाम देना है या फिर कुछ भी हो। आइटम्स इन सब रेगुलेशन 1, तो रेगुलेशन 47 की देखो पढ़ते रहना। ये अमेंडमेंट आई थी 2018 में। क्रेडिट रेटिंग जो भी आपने ऑब्टेन किया ना तो वो अपडेट करते रहोगे। जो आउटस्टैंडिंग इंस्ट्रूमेंट वो भी है, मतलब यार अब जो अमेंडमेंट अब है ना, मेरे को इनके लिए आपको सारा पढ़ाना पड़ेगा, तो मैं मान के चलूंगा या तो आपने फंडिंग पढ़ लिया है, अगर फंडिंग नहीं पढ़ा है क्योंकि रिवीजन चल रही है, मैं क्लास में तो नहीं बोल सकता हूं ना ये बात, रिवीजन चल रही है तो फिर क्या करेंगे सर इस केस में, फिर आपको क्रैम करना पड़ेगा। देखो ये मैं प्रिज्यूम करके चलूंगा सर, डेफिनेटली डेफिनेटली। ये यार आप सेल्फ करना, मतलब आई साइड आई सी डी ये है ना इनसाइडर ट्रेडिंग, देखो पर्सनली बहुत देर हो चुकी है, किसी को कोई दिक्कत आए तो पूछ लेना, बस 2 घंटे के राउंड में क्लास मेरी हो चुकी है, मतलब सेल्फ के लिए लिख लो इस वाले को थोड़ा सा, क्योंकि जो मेन था ना क्रीम थी मैंने आपको दे दी, सारी क्रीम मैंने आपको दे दी, मतलब अपनी तरफ से जो मेरा दिल था ना मैंने निकाल कर दे दिया। अब ये पढ़ते रहना यार, कब इनसाइडर ट्रेडिंग एग्जीक्यूटिव प्रोग्राम में पढ़ा होगा, बट एक बार रीड जरूर कर लेना, एक बार रीड जरूर कर लेना। ये 2 अमेंडमेंट आई थी अभी दिसंबर के लिए नहीं है एक्चुअली में, जून के लिए है ये, तो रीड जरूर कर लेना, क्योंकि मतलब इसके लिए ना मैं आपको पूरा प्रोविजन बताना पड़ेगा, और मैं पर्सनली ना ये 10-15 मिनट में खत्म नहीं कर पाऊंगा, मुझे 1 घंटा और लगेगा। तो ये आप सेल्फ कर लेना, कोई दिक्कत आए तो पूछ लेना, मेरे हिसाब से सेल्फ ठीक है, ठीक है। एक बार आप रीड जरूर कर लेना इस चीज को sir. UPC, unpublished price sensitive information, ऐसी इंफॉर्मेशन जिससे मार्केट प्राइस मैनिपुलेट हो रहा है, मार्केट प्राइस पे अफेक्ट आ रहा है, तो ये सारी चीजें जो कंपनी कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन है जो बाहर नहीं आ सकती है और फिर भी आप करोगे, ठीक है ना जी, ठीक है। तो ये आप कर लेना जी। मेरे पार्ट पे आज प्लीज 2 मिनट और मुझे दे दो, बस 2 मिनट मुझे दे दो, मुझे एक इंफॉर्मेशन और आप लोगों को देनी थी। अच्छा ये नहीं चल रहा, कोई दिक्कत नहीं है, मुझे एक इंफॉर्मेशन और दे दी है, अभी ध्यान से।
तो कोई बच्चा चूक ना जाए बस मेरी बात से यार। कहाँ है पेज खाली? कोई कोई पेज खाली नहीं मिल रहा मुझे यार। भाई मेरी बुक में ना एक पेज नहीं मिल रहा मुझे, थोड़ा सा वो खाली मिल जाएगा कहीं पे। हाँ यह मिल गया थोड़ा सा। फटाफट से दो मिनट और दे दो मुझे सर। इधर ध्यान दे दो सारा बच्चा, बहुत काम की बात, फिर बाद में कंफ्यूज रहते हो आप कि सर ये क्या हो गया है। सर chapter नंबर ट्वेल्व अपडेट है, जो बच्चा नया है वो भी देख लो, प्लेलिस्ट नहीं मिलेगी मैं दे दूंगा, सारे लेक्चर्स की लिस्ट बना रखी है वो दे दूंगा। Chapter नंबर ट्वेल्व ट्वेंटी मार्क्स का सर आपका अपडेट हो चुका है पूरा का पूरा। प्रेरणा जैन बोल रही है हेलो सर। हेलो प्रेरणा, कैसे हो? Good morning. इधर देखो, आ, बहुत जल्दी आ गए यार आप <laughs> अगली क्लास के लिए बहुत जल्दी आ गए। इधर देखो chapter number thirteen, sir chapter number thirteen मैंने इंटरनल कंट्रोल बहुत अच्छे तरीके से थ्री आवर्स की एक क्लास लगाई है, टेन प्लस मार्क्स का मान के चलना। सर chapter नंबर फोर्टीन बहुत ध्यान से, फिर बच्चा परेशान रहता है, अभी बच्चा जल्दी जल्दी में चला जाएगा, मैं समझा रहा हूं कि मैं अगला क्या ले, लेके आने वाला हूं, सो that आप थोड़ा बहुत पढ़ लो पहले से। Chapter नंबर फोर्टीन रिपोर्टिंग अभी मैं होल्ड कर रहा हूं सर, बीच में ना फ्लो खराब हो रहा है मेरे बच्चों का, पार्ट ए जो चल रहा है ना अभी मैं इसको होल्ड कर रहा हूं, होल्ड। कभी बच्चा बोले सर आपने कभी प्राइवेट तो नहीं कर रही, आज बच्चा मैसेज कर रहा है सर आपने प्राइवेट कर दी क्लास, आप अच्छा नहीं कर रहे हो रिपोर्टिंग। भाई मैंने ली नहीं है रिपोर्टिंग की, अभी फ्रॉड की क्लास आपने प्राइवेट कर दी कल, भाई मेरे सिस्टम में दिक्कत आ गई थी, मैंने प्राइवेट नहीं की है। इधर ध्यान दो, chapter नंबर फिफ्थ करवाया सर मैंने, तीन क्लासेज हैं, कभी बच्चा एक दो क्लास से मैं यहाँ इसलिए बता रहा हूं कि आपको सारी इंफॉर्मेशन रहे। थ्री क्लासेस इसमें ली हैं, वन क्लास इसमें लेके कंप्लीट करवाया है, दो क्लास हमने यहां लिए सर, टू क्लास। इसको चाहे स्क्रीनशॉट ले लेना चाहे शेयर कर देना। Sir GOVERNANCE, audit and funding are too direct and dry sir, lot of things to remember, हमारा तो टर्न ही इनटू मशीन। <laughs> इधर देखो थ्री क्लासेस इसमें लिए मैंने, पूरा कंप्लीट हो चुका है सर, ये कंप्लीट अपलोड है, कोई भी मैंने डिलीट नहीं किया अभी इसमें से। ध्यान दो इधर फटाफट से। Chapter नंबर सिक्स सर, दो क्लासेस हैं सर, क्लास नंबर वन अपलोडेड है, प्रीमियर किया था मैंने, इन तीनों का प्रीमियर किया था सर मैंने। क्लास नंबर टू सर आज मैंने आप लोगों को लाइव करवा दिए सर, चैप्टर हो चुका है कंप्लीट मेरा। Chapter number seven sir, chapter number seven sir दो क्लास मैंने इसमें मेन मेन टॉपिक और रिलेटेड पार्टी आप सब बच्चा पढ़ सकते हो, विजिल मैकेनिज्म सब बच्चा पढ़ सकते हो सर। इसकी मैंने आपको इंडेज वाली क्लासेस, नकास एनएफआरए वाली क्लासेस, दो class, class number one, class number two मैंने अपडेट कर रखे सर, कंप्लीट मैंने इसको आपको दे दिया। उधर ध्यान दो आप सर, Chapter नंबर 11 फोरम वाला चैप्टर, दुखती रग सब बच्चों की, क्योंकि बच्चा पंचुअल नहीं है, उसको लगता है हम अपने अपने अकॉर्डिंग चलेंगे, और मैंने इस वाले चैप्टर में मजबूर था, मैंने कुछ किया। इस संडे, इस संडे में टाइमिंग आपको बता दूंगा कि कब मैं उसको डालूंगा, सो that मैं अपने घर पे आ जाऊं तो मैं उसके बाद उसके ऊपर डील कर लूं, डिलीट करने का, प्राइवेट करने का। फोरम वाला chapter sir already 2 our की एक वीडियो, सिंगल वीडियो 2 आवर की मैंने प्रीमियर कर दिया था, कंप्लीट हो चुका है सर। अब मैं जो नेक्स्ट चैप्टर उठाऊंगा, चैप्टर नंबर 10 लेने वाला हूं मैं। अब नेक्स्ट चैप्टर जो हमारी नेक्स्ट क्लास होगी ना परसों, सैटरडे होगी ना परसों, नहीं परसों M W F Friday, next class Friday मेरी सर कंप्लायंसेस वाला चैप्टर आएगा। फिर उसके बाद सर चैप्टर नंबर 3 लूंगा मैं, बोर्ड इफेक्टिवनेस, बोर्ड इफेक्टिवनेस। अगर मेरे को लगा कि चैप्टर 3 बच्चा कर लेगा सेल्फ, क्योंकि चैप्टर 3 बच्चे को इजी लगता है, मैं ये क्यों करवा रहा हूं, बस ओल्ड में और न्यू में दोनों है तो वो बच्चा भी खुश हो जाएगा। एल्स उसके बाद सर मैं चैप्टर नंबर 17 करवाऊंगा। सर रिपोर्टिंग नहीं करवाओगे, मैं लास्ट में करवाऊंगा रिपोर्टिंग, थोड़ा शांति से करवाऊंगा, उस पर मेहनत करके करवाऊंगा बढ़िया वाली। सर अब वो ना एंटी ब्राइबरी वाला, अब बच्चा मुझे बोल रहा है सर हमारा तो चैप्टर नंबर 1 भी रह गया, चैप्टर नंबर 2 भी रह गया सर, चैप्टर नंबर 8 भी रह गया और चैप्टर नंबर 9 भी रह गया, चैप्टर नंबर 15 भी रह गया, चैप्टर नंबर 16 भी रह गया। सर 15 16 चैप्टर तो मैं बिल्कुल भी नहीं करवाने वाला हूं, क्योंकि उसका एंटी ब्राइबरी करवा रहा हूं, अपने आप में 10 मार्क्स का है, पार्ट डी 10 मार्क्स का है, अप्रोक्सीमेटली 2-3 नंबर अगर आ भी गया ना तो सेल्फ के लिए आप लोग कर लो भाई। मेरे पास वो अब 2-3 मार्क्स के लिए 70-80 पेज पढ़ाने के लिए टाइम नहीं है, क्योंकि इससे बेटर मैं नया सब्जेक्ट पकड़ लूंगा डीडी, कि सो that वो जो मैं उस पर टाइम लगाऊं 5-6 क्लास, वो मैं उस टाइम पे लगाऊं ना जो और बच्चों का भी भला हो। ये 2-3 नंबर के लिए मैं क्यों करवाऊं। फिर उधर ध्यान दो सर, बच्चा हो गया पार्ट डी कंप्लीट, फिर सर उसके बाद मैं यहां करवा दूंगा आपको, यहां फिर मैं आपको लेके आऊंगा चैप्टर नंबर 14 रिपोर्टिंग, फिर लेके आऊंगा मैं लास्ट में रिपोर्टिंग, सो that कि सर 10 मार्क्स का चैप्टर हो अप्रोक्सीमेटली 7-8 मार्क्स का, 10 मार्क्स का चैप्टर, 7 टू 10 मार्क्स का चैप्टर आप शांति से पढ़ो बाद में। अब कितनी कितनी क्लासेस और सर मैक्सिमम अब इसके ऊपर हमारी एक क्लास लगेगी, मैक्सिमम एक क्लास अगर मैं ये पढ़ाता हूं तो 2 क्लास लगेंगी, और मैक्सिमम सर एक क्लास इसमें लगाऊंगा 3 क्लास लगेंगी, और सर इसमें मैं एक क्लास लगाऊंगा, 4 क्लास का और मेरा GOVERNANCE रह गया सर लाइव आके। चैप्टर नंबर 1 मैं नहीं करवाने वाला हूं, चैप्टर नंबर 2 मैं नहीं करवाने वाला हूं, अभी से अपनी प्रिपरेशन कर लेना, कभी बाद में बोलो सर आपने धोखा दे दिया, मैंने कई बार बोल चुका हूं मैं नहीं करवाने वाला हूं। चैप्टर नंबर 8 मैं नहीं करवाने वाला हूं, चैप्टर नंबर 9 मैं नहीं करवाने वाला हूं। चैप्टर नंबर 9 और 8 के एक क्लास मैं बाद में अगर टाइम लगता है तो मैं डेफिनेटली लूंगा, और कुछ जो मुझे इंपॉर्टेंट लगता है प्लस जो अमेंडमेंट है वो मैं कवर कर दूंगा। 8 की और 9 की कोई इंपॉर्टेंट आई है या इंपॉर्टेंट है या कुछ अमेंडमेंट है मैं कवर कर दूंगा।
तो अब मेरे एंड पे सर 100 नंबर का पेपर, 100 मार्क्स का पेपर, प्लस जो 140 नंबर तक का एग्जाम में और वगैरह करके आता है, 135 का, 40 का, 30 का, 25 का जो भी आता है, मेरे वर्ड्स को मत पकड़ना, सारा का सारा, सारा का सारा सर मैंने करवा दिया आपका। बट ये नहीं करवाऊंगा सर मैं, क्योंकि सर ये थ्योरी है, चैप्टर नंबर 2 थ्योरी नहीं है, चैप्टर नंबर 1 थ्योरी है, और मैं एक क्लास दो क्लास में पूरा नहीं करवा पाऊंगा और आपका एग्जाम के दिन टच कर जाएंगे, मुझे नया सब्जेक्ट पकड़ना है। तो अगर मैं आपका सर ऑलरेडी 100 मार्क्स का करवा चुका हूं और में भी तो क्वेश्चन निकलेंगे सर, हमारा कंपलसरी में आ गया तो सर सारा साल बैठ के जक मारी है, सारा साल बैठ के भी तो पढ़े होगे ना कुछ, तो खुद से पढ़ो chapter number 1, chapter number 2, chapter number 8, chapter number 9। समझ में आ गई मेरी बात? तो प्लीज बच्चा बार बार ना मुझे अब किसी वीडियो में नहीं पूछेगा, पर्सनली मैसेज नहीं करेगा सर ये कब करवाओगे, सर ये कब करवाओगे। ये 4-5 चैप्टर ये सारे भी मिला लूं ना तो भी 15 से 20 नंबर का नहीं होगा। और सर मैं ऑलरेडी आपको 100 प्लस नंबर का करवा ही दिया मैंने आपको। इधर देखो 20 नंबर, 10 नंबर, 30 नंबर, सर यहां मैं बोल रहा हूं आपको 10 नंबर, 40 नंबर, सर यहां देख लो आप 7-8 नंबर का, सर ये वाला चैप्टर 15 नंबर का, सर ये वाला चैप्टर 20 नंबर का मान लो, 20, 35 और 5 ही मान लो इसको, तो 40 और 40 80 नंबर का सर मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं। और फिर इधर देखो सर ये मान लो 10 नंबर का चैप्टर आ गया, ये मान लो 10 नंबर का आ गया, और सर फोरम वाला चैप्टर 5-7 नंबर का मान लो, बस सर और क्या करवाऊं मैं, और जान लोगे मेरी सर ऑलरेडी 100 नंबर का करवा दिया, 15 20 25 नंबर का छोड़ भी दिया और मैं करके तो पढ़ लेना, कोई बात नहीं। और यहां भी मैं बोल रहा हूं फिर भी आपको इंपॉर्टेंट और अमेंडमेंट, क्या पता आपको उस इंपॉर्टेंट प्लस अमेंडमेंट में से आ जाए paper. Although being a professional student मुझे ये बात बोलनी नहीं चाहिए कि इंपॉर्टेंट करवा दूंगा, कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं है, सारी बुक इंपॉर्टेंट है। हर एक वो क्वेश्चन जो दिल को ये लगे कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये तो एग्जाम में नहीं आएगा, वो इंपॉर्टेंट आएगा। अरे हाँ हाँ बच्चा बोला है, रिमझिम बोल रही है, यूनिक स्टूडेंट मेरी, कि सर चैप्टर 4 भी तो लिखो, चैप्टर 4 भी करवा दिया जी, एस एस और क्या, अब जान दे तू निकाल के, अब Marathon मत बोलना भाई राजीव, मैं मर जाऊंगा अगर अब आपने Marathon बोल दिया, मैं मर जाऊंगा, लिटरली बोल रहा हूं। मेरे को रात को नींद नहीं आएगी कि मेरे को Marathon लेनी है, क्योंकि Drafting को लेकर तो मेरा ना पागल पागल हूं मैं Drafting को लेकर, मतलब Marathon लेनी है मेरे को, बच्चे ने बोल दिया Marathon लेनी है, बच्चों को सेटिस्फाई करना है, नेगेटिव नहीं करना है बस। तो ये जो मेरा स्ट्रक्चर था मैंने आपको समझा दिया। बस आने वाले 4 या पांच, पांच क्लास बस मैक्सिमम मान लो GOVERNANCE पे लगने वाली है, एंजॉय करो, मजे लो सारा बच्चा, ठीक है। बट वीडियोस डिलीट होनी स्टार्ट हो, होने वाली है, मैं बता रहा हूं। एक मैंने कर दी फोरम वाली, और भी मैं जो मैंने ये लगाई थी ना रेगुलर क्लासेस वाली, ये सारी chapter 5, chapter 6, chapter 7 सब डिलीट होना स्टार्ट हो रहा है। तो प्लीज फटाफट से उनको पढ़ लो जिस बच्चे को पढ़नी है, फटाफट से। मैं अभी मैं मान के चलो मैक्सिमम 10 दिन का टाइम दे रहा हूं, पढ़ लो, क्योंकि सब में मेरा ब्रांड लगा है एलजी, और वो मैं उस चैनल पे कंटिन्यू नहीं कर सकता अपने एलजी ब्रांड को। समझ में आया हर बच्चे को? जिस बच्चे ने लाइक नहीं किया, नालायक बच्चा लाइक करेगा। निकिता बोल रही है आज वाली क्लास यूट्यूब पे रहेगी ना? निकिता एक काम करता हूं, मैं ये आज वाली क्लास यूट्यूब पे रख देता हूं, ठीक है जी, 24 घंटे के लिए रख देता हूं मैं, ठीक है। सर बार बार गलत बातें नहीं बोलते अपने मुंह से, चलो ठीक है, गलत नहीं होता। एग्जाम्पल हाइपोथेटिकल सिचुएशन, कहीं नहीं जाऊंगा मैं इस, मतलब जब तक मैं बच्चे को पास नहीं करवा दूं ना, कहीं नहीं जाने वाला मैं, टेंशन ना लो। चलो।
सब बच्चे ठीक हैं अब? खुश हो? खाना पीना खा लिया साथ में बैठ के? मूवी देख ली पूरी दो तीन घंटे की? पूरी मूवी एक पीवीआर में बैठे हो आप, पीवीआर वाली क्वालिटी दे रहा हूं, इतना अच्छा सॉफ्टवेयर लिया है, इतना अच्छा माइक लिया है, मूवी देख ली पूरी की पूरी, समझ में आ गया सारा? सारे बच्चे टेंशन में हैं। <laughs> चलो खुश रहो, मैं नहीं कर रहा हूं इसको प्राइवेट, मजे लो, ठीक है। चलो ठीक है जी, बाय बाय, टेक केयर। सारा बच्चा मुझे लव यू बोल रहा था, लव यू ऑल। सारे बच्चे जेन्युइन निकले आज, कोई भी बदतमीज बच्चा नहीं मिला। एक बच्चा था वो भी जेन्युइन था, कोई बात नहीं भाई, सॉरी जी अगर मेरी बात आपको बुरी लगी हो, बट प्लीज यार आते ही ऐसे वर्ड मत बोलो, मूड ऑफ हो जाता है। देखो दो घंटे का टारगेट था, दो घंटे अपने लेके मैंने पूरा करवा दिया अपना चैप्टर यार, ठीक है। चलो जी, bye bye, good night all, love you, take care, जय हिंद। अब कमेंट कर देना नलायक बच्चे, प्लीज वीडियो के नीचे कमेंट नहीं करते, पैसे लगते हैं, मैसेज कर देते हो मेरे को, सर ये लो मैसेज कर रहे हैं, शर्म आ रही है सर कमेंट करने में। कमेंट करो, रिकमेंड करो, जो भी आपके आसपास बच्चा दिखे ना, जो भी दिख रहा है रोड पे चलता हुआ, देखो देखो तो अंकुश सर वीडियो पढ़ा, GOVERNANCE को ईजी बना दिया, एक टाइटल बनाओ, मीम बनाओ, अंकुश सर है ना, GOVERNANCE ईजी है, ईजी है, बनाओ नलायक बच्चे। चलो good night, bye bye, take care. कल मिलेंगे सुबह ग्यारह बजे डिस्प्यूट को लेके, special case law class three, last class है स्पेशल केस लॉ की, सारा मैं ऑलरेडी कवर करवा चुका हूं, लास्ट नहीं तो लास्ट सेकंड मान लो, फिर लूंगा एक और। Bye bye, good night, take care. Dispute में आना मत भूलना, मैं क्लास प्राइवेट कर दूंगा। <laughs> चलो बाय बाय।